तुम ये कर सकते हो टिटीपो चुचु शेहर में एक नई सुनेहरी सुभार तुम जा सकते हो ठीक है बाद ने मिलता हूँ सर वो देर क्यों कर रहा है मैं आ गया मिस्टर हब टिटीपो तुम देर से आये हो मैं देर से उठा माफी चाहता हूँ ठीक है अब जल्दी से जाओ ठीक है टिटीपो जल्दबाजी मत करना जी मिस्टर हब देर से आने के लिए माफी चाहता हूँ आज बहुत देर कर दी तुम इतनी देर कैसे लगा सकते हो माफी चाहता हूँ अब मैं चल रहा हूँ आज मैं पक कलेट हो जाओंगा माफ कीजिएगा सर ट्रेन आज लेट आई मुझे तेज दोड़ना चाहिए जल्दबाजी में ठीटी पो तेज दोड़ने लगा कि या हां हां अरे मोड आ गया अरे नहीं मैं पट्री से किर आओं हां हां सब ठीक तो है ना हो क्या हुआ था यह था यह था हम पट्री से उतरने वाले थे हां हम सब ठीक है चलो शुक्र है आप बिल्कुल मट डरिये अब मैं चल रहा हूँ अरे यह क्या हो गया मैं चल क्यों नहीं पा रहा ना चल पाने की वजह से टीटी पो को टेयों के पास ठीक होने के लिए जाना पड़ा मैं आ गया टीटी पो तुमने फिर से गलती की यात्रियों को बैठा कर तुम मोड पर इस तरह इतना तेज क्यों दोड़े माफी चाहता हूँ देर हो गई थी इसलिए लेकिन तुमारे साथ कोई बड़ी दुरखट नहों सकती थी दोबारा कभी नहीं करूँंगा मिस्टर हब। देर हो गई है जाओ आराम करो थीग है आ मेरे वी इजनाता पहरा टिटी पो आ गया व्म हेलो मैं आ गया हमने सुना तुम घिली घिली बची तुम ठीक तो हो ना है इतना अरां करने जा रहा हूं ठीक है ठीटीपो बहुत उदास लग रहा है मैंने उसे इतना उदास कभी नहीं देखा मैंने भी अगले दिन ठीटीपो अपने उसी रोट पर चल पड़ा सभी को हेलो तुम तो आज टाइम पे हो तुम्हारा शुक्रिया तो ठीक है अब मैं चल रहा हूँ अब मैं ध्यान से जाओंगा यही वो मोड है जहां मैं पट्री से गिर्टे गिर्टे पचा था अचानक से क्यों रुग गए माफी चाहता हूँ बस थोड़ा सा डर गया था यह यह क्या मुझे चक्कर आ रही है अरे नहीं जिस जगह पर टीटी पो पट्री से गिर्टे गिर्टे बचा था उस जगह पर पहुंचते ही उसका डर बढ़ गया माफी चाहता हूँ लेकिन आगे नहीं जा सकता अरे यह क्या रही हो टीटी पो अभी तो मैं बिल्कुल नहीं चल पा रहा टीटी पो फिर से टेयो के पास पहुंच गया यह तो अजीब बात है तुम्हें कोई खराबी नहीं है फिर भी तुम चल क्यों नहीं पा रहे मुझे बिल्कुल नहीं पता टीओ लेकिन जैसे ही मैं मोड के नस्दीक पहुंचा मुझे डर लगने लगा और मेरे पहिये वहीं पर रुख गए ओ अच्छा सच कह रही हो तुम्हें वो अपने डर की वज़ास उस मोड को पार नहीं कर पा रहा है मैंने मिस्टर हब और टीओ को बात करते हुए सुना था हो सकता है जब वो दिखा था ना तो वो बहुत ज़्यादा परिशान लग रहा था मुझे कितना परिशान है बिचार टीटीपो क्या हम किसी भी तरह से टीटीपो की मदद नहीं कर सकते हैं मदद करने में टीटीपो सबसे अच्छा है क्या कहना चाती हो जीनी एक पर जब मुझ पर धूल लग गए थी और मैं उदास थी कितनी गंदे हो गई मैं जीनी मेरी तरफ देखो टीटीपो बस करो मज़ाग की बात नहीं है टीटीपो मुझे हसा कर ही माना उसने मेरा मूँ ठीक कर दिया बहुत हसमुक है वो एक बात बताओ मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था मुझे एक नई रूट पर किसी अंजान जगा जाना था उससे पहली की रात में डर रही थी तुम सबसे अच्छी हो सिंग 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 तुम कर सकती हो सिंग सिंग जाओ जाओ सिंग सिंग टीटीपो ने उस दिन मेरा होसला पढ़ाया और मैं अपना काम अच्छे से कर पाई मैं भी कुछ बताता हूं बताओ ना एक बार मैंने अपना सामान घलत जगह पर पुछा दिया था यह सामान बंदर गाह जाना चाहिए था यह सामान यहां का नहीं है हाँ ठीका माफ़ी चाहता हूं पूरा दिन मेहनत करने के बार मैं बहुत उधास था डीजल चलो घूमने चलते हैं जब मन उधास हो तो घूमने चाहिए घूमने के लिए इस बार घूमने के लिए क्योंना हम दूर जाए प्लीज देर से लोटने पर मिस्टर हर्ब ने डाट लगाई थी हमें लेकिन बहुत मजा आया था तो क्योंना हम सब भी मिलकर टीटीपो के लिए कुछ ऐसा ही करें हाँ यह ठीक रहेगा और कल तो हमारी चुट्टी भी है बढ़िया सुनो मुझे एक बहुत बढ़ी आईटी आया ह चुट्टी पो चुट्टी पो अगला दिन शुरू हो चुका है कल भी मुझे उसी मोड से होकर जाना है ओ डर लग रहा है चुट्टी पो क्या हो रहा है अरे दोस्तों तुम अपने चहरे पर क्या किया है अच्छा लगा मज़ेदार है ना तुम बहुत सादा उदास लग रहे थे टीटी पो इसलिए हम तुमें हसाना चाहते थे सच में शुक्रिया दोस्तों अजीब लग रहे हो अरे बस इतना ही नहीं हम सारे के सारे घूमने जा रहे हैं घूमने हाँ दूर किसी जगह पर जाएंगे चलो ना चलते हैं तुम्हें अच्छा लगेगा दूर जाएंगे लेकिन वापस आने में देर हो गई तो मिस्टर हब से डान खानी पड़ेगी चिंता मत करो मैं तुम्हारे साथ हूँ ना सिंग सिंग की बज़े से इतनी तेज जा रहे हैं पूलों को देखा और खेत भी मैं सिंदकी में इतना तेज का भी नहीं तोड़ा सुरंग आ गई समूत्र को देखो सुंदर लग रहा है चलो थोड़ी देल यहां रुकते हैं बहुत मसा आ रहा है मुझे मुझे भी यहां की हवा कितनी ताजी है दूर घूमने का तो मजा ही अलग है सच में फिर से शुक्रिया दोस्तों तीटी पो तुम भी हमें उदासी में ऐसे हे खुश करते हो इतना तो हम अपने दोस्त के करी सकते हैं अभी हमें एक आर जगे जाना है एक और जगा बस पहुंचने ही वाले हैं ओ कि मेरे खयाल से यह मेरे काम रास्ता है यही तो है हम यहां क्यों आए है तुम इस मोड़ को पार नहीं कर पाते ना तो हमने सौचा कर साथ में जाएंगे तो तुम पार कर पाऊगे अभी मैं नहीं कर पाऊंगा तुम कर सकते हो टीटीपो पहले मैं जाती हूँ देखो कुछ भी नहीं हुआ हाँ टीटीपो तुम कोशिश तो करो मान लो के हम तुम्हारे डिब में हैं और हमें अपने साथ खीचो लेकिन दोस्तो अगर मेरी वज़े से तुम्हें चोट लग गई तो हमें तुम पर विश्वास है बेट पर ठीक कर सकते हो टीटीपो जाओ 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 टीटीपो सबसे अच्छे हो टीटीपो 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 तुम भी ना ठीक है मैं कोशिश करता हूँ टीटी पो ने जीनी, डीजल और सिंग सिंग को डबो की तरह जोड लिया हिमध दिखाओ टीटी पो दिखाता हूँ चक्कर आ रहे है मैं यह कर सकता हूँ मैंने कर दिखाया, मैंने संच में कर दिखाया बढ़ाई हो टीटी हो कहा था न, हम जानते थे तुम कर सकते हो मुझ पर विश्वास करने के लिए शुकरिया अगली दिन टीटी पो उसी रास्ते पर काम कर रहा है अब मैं चल रहा हूँ आ गया वो वही मोड डर लग रहा है मैं इसे पार कर सकता हूँ कर सकते हो टिटीपो जाओ जाओ टिटीपो तुम सबसे अच्छे टिटीपो टिटीपो तुम ये कर सकते हो मैंने कर दिखाया क्या कर लिया तुमने आज काफी खुश लग रहे हो टिटीपो हाँ आज सबसे ज्यादा खुश हूँ अपने दोस्तों की मदद से टिटीपो ने अपना खोया आत्मा विश्वास वापस पा लिया शुक्रिया दोस्तों बीते समय में जाने वाला टिटीपो सुभा देर से जागने की वजह से टिटीपो हरबड़ी में स्टेशन जा रहा है बहुत बेर हो गई सभी को हेलो ओ चलो आये तो सही इतना लेक कैसे हो सकते हो तुम हो सबसे इंतजार कर रहा हम तुम्हारा ओ माफी चाहता हूँ ठीक है हम चल रही है अगर मुझे समय पर पहुंचना है तो दोड़ना पड़ेगा जल्दबाजी में टीटीपो ना परवाही कर गया हम स्टेशन पहुंच गए यह कौन सा स्टेशन है अरे हम यहां क्या कर रहे है क्या अरे नहीं मैं गलत स्टेशन पर आगया क्या कहा गलत स्टेशन अब तुम्हें रेट हो ही जाए आधै मैं माफी चाहता हूं मैं गलत पटरी पर चलाया अब आपको अचलिक स्टेशन पर ले जाता हूं काम के बाद टीटीपो चुचु शहर वापस आ गया टीटीपो, सुभह तुम घलत स्टेशन पर क्यों चले गए थे? वो जल्दबाजी में दूसरी पट्री पर चला गया, माफी चाहता हूँ ध्यान रहे, ऐसा दुबारा ना हो ठीक है, शायद मुझे यात्री लाने ले जाने के लिए बनाया ही नहीं गया ये तुम्हारे दिमाग में कैसे आया? मैं गलतियां करता रहता हूँ टीटीपो, गलतियां सबसे होती हैं बेटा आपको छोड़ कर आपका भी गलती नहीं करते मैं भी करता था जब मैं तुम्हारी उबर का था हो ही नहीं सकता मैं सच कह रहा हूँ मुझसे इतनी गलतियां होती थी कि एक बार परिशान होकर मैं नौकरी छोड़े लगा था लेकिन तब एक रेल गाड़ी में हौसला बढ़ा कर मेरी मदद की वो कौन से रेल गाड़ी थी? अगर मुझे ठीक से याद है फोन बज रहा है सॉरी टिटी पो बाद में बात करेंगे ओ जरूर अपना मन शांत करने के लिए टीटी पो ताजा हवा खाने निकल पड़ा मिस्टर हब गलतियां किया करते थे मुझे खुश करने के लिए उन्होंने ऐसा कहा होगा हाँ? ओ? क्या इस रास्ते पर पहले सुरंग थी? मुझे तो याद नहीं यहां सुरंग थी क्या है? अभी अभी क्या हुआ था? बहुत अजीब सुरंग थी ओ? ये स्टेशन अलग सा क्यों लग रहा है? अरे ये तो मिस्टर स्टीम है मिस्टर स्टीम कैसे हैं आप? कौन हो तुम? मैं तुम्हें नहीं जानता मिस्टर स्टीम मैं टिटी पो हूँ याद आया? टिटी पो? मुझे नहीं लगता कि हम कभी मिले हैं क्या ओ ये तो बहुत जवान लग रहे हैं मिस्टर स्टीम आप इतने अलग क्यों लग रहे हो क्या मतलब है तुम्हारा खेर देर हो रही है मुझे अभी काम पर जाना है काम पर हो बहुत अजीब बात है वाउ देखो मॉम कितनी कुछ रिल गाड़ी है यहां पर एक हूँ है तुम्हे रिल गाड़िया पसंद है बहुत पसंद है जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं एक रेल मेक्यानिक बनुगा बहुत बढ़िया तुम्हारा सपना जरूर पू क्या सक्क्राइब किया तुम्हारा नाम है टीयो हाँ टीटी पूँ तैया, तुम मुझे जानती हो आप को अह Schnee के लिए चिंहीन थेत्जान ड counting A供ह rule दीन की तरह अब शेहर के लिए चूचू शहर देखकर आता हूँ पो तरफ कला जहान शहर हो ना चाहिए अ हुआ कि जुचु शहर भी बदला हुआ है कि अब या अब या हरबी कहां चला गए एडरी शुरू होने वाली है किया ये सच में मिस्टर हर्ब है सॉरी मुझे थोड़ी देर हो गए मिस्टर हर्ब भी जवान लग रहे हैं स्टीम टीयो और अब मिस्टर हर्ब सबकी उम्र कम हो गई है अब समझा मैं पिछली समय में पहुंच गया हमेशा क्यों देर से आते हो तुम सॉरी में देर से खुली है आज अब जल्दी बताओ मुझे जाना कहा है ठीक है देखता हूं तुम्हें आज जाना है ओ गिर गए तुम फिर से देर करवाओगे तुम्हें जाना है मेरे ख्याल से बंदर का जाना है ओ हर्बी मिस्टर हब सच में गलतियां करते थे चिटीपो चिटीपो मैं जा रहा हूं आचा ठीक है मिस्टर हर्ब मेरा मतलब हर्बी गुड मॉनिंग हलो मुझे नहीं लगता हम कभी मिले हैं लेकिन तुम मेरा नाम कैसे जानते हो नाम मैं मैं दूसरे शहर से हूं मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना है हर्बी अच्छा ये बात है हर्बी हां बोलो बताओ क्या बात है तुमने मुझे गलत जगा भेज दिया अरे बंदर गाह नहीं इंडस्ट्रेल एरिया जाना था मुझे तुम्हें पक्का पता है ठीक कह रहे हो अब तुम्हारी वज़ा से फेरतेर होगी मैं माफी चाहता हूं आज फिर गलतियां हो रह होगे इससे तुम्हारा मन बहल जाएगा तुम्हें लगता ऐसा होगा हां सोच मता जाओ टिटी पो हर्भी को पास की एक जील के किनारे ले गया यहां लाने के लिए शुक्रिया क्या तुम किसी बात से परिशान हो हां मैं सोच रहा हूं नौकरी छोड़ दूं छोड़ जानता हूं लेकिन उतनी नहीं जितनी मुझ से मेरे शहर के ट्रेन मास्टर भी बहुत गलतियां किया करते थे लेकिन अब वो सब को चिट्कियों में संभाल लेते हैं अच्छा तुम्हें लगता है मैं भी उनके जैसा काम करने लगूंगा मुझे पूरा विश्वास है शुक्रिया ठीक है मैं और मेहनत करूँगा अरभी अरभी स्टीम बोल रहा हूं स्टीम कहो क्या बात है मैं स्टेशन की तरफ जा रहा था तब ही अचानक पता नहीं क्यों मेरे पहिये जाम हो गए अब मैं क्या करूँ क्या तुम जहां हो वहीं रुके रहो मैं अभी पहुचता हूं स्टीम खराब हो गया है ऐसा पहले कभी नहीं हुआ तुम लगता है मैं उसे समाल लूँगा क्यों नहीं तुम संभाल लोगी अपने पर विश्वास रखो हर्भी तुम ठीक कहते हो जल्दी स्टीम के पास चलो ठीक है स्टीम तुम ठीक हो न बिल्कुल नहीं मैं जरा भी नहीं चल सकता यात्री इंतजार कर रहे हैं बहुत बुरा लग रहा है कोई बात नहीं तुम निश्चिंत रहो मैं सर्विस ट्रेन बुलाता हूं अच्छा ठीक है स्टीम खराब हो गया है क्या तुम अभी आ सकते हो हां ऐसे मिस्टर हब को ही मैं जानता हूं सर्विस ट्रेन अभी आ रही है चिंता मत करो स्टीम ठीक है हर्भी लेकिन मेरी शिफ्ट का क्या होगा मुझे तुम्हारी जगे किसी और को भेजना होगा समझ गया सुनो क्या तुम स्टीम की जगे जाओगे मैं तुम्हें बता द का काम सभाल रहे हैं चालो पहुंच गये सभी को बाइबाइब आपका दिन अच्छा हो आपका भी तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया मैं गलतियां करता रहता हूँ लेकिन तुम्हारी शिफ्ट में कोई परेशानी नहीं हुई कोई बात नहीं मुझे खुशी है सब कुछ ठीक हो गया शुक्रिया अब से मैं बहुत महिनत करूँगा ताके एक दिन मैं एक बड़े शहर का स्टेशन मस्टर बन सकूँ वाँ हाँ मुझे तुम पर पूरा विश्वास है हाँ अब रेल गाड़ियां वापस आने वाली होंगी समय कितना जल्दी बीट गया मुझे वापस चलना चाहिए हरबी ओ जा रहे हो क्या हम दोबारा कभी मिल पाएंगे क्यों नहीं जरूर मिलेंगे मुझे विश्वास है हम बहुत जल्दी मिलेंगे हरबी अच्छा ध्यान से जाना मदद के लिए शुक्रिया बाई बाई हरबी गुडबाई ओ मैं भूल गया एक मिलेट रुको तुभरा नाम क्या है मुझे तो उसका नाम भी नहीं पता है मैं आज के समय में लौट आया चूचू शहर जाकर देखता हूँ अरे वा यह है चूचू शहर मैं वापस आ गया मिस्टर हर्ब ओ टीटीपो आज तो बहुत जोश में लग रहे हो हाँ आगे से मैं बहुत ज्यादा मेहनत करूँगा और एक शानदा रेल गाड़ी बनूँगा बहुत बढ़िया यह बताओ तुम्हें अचानक यह बदलाओ क्यों आया है मैंने देखा एक आदमी जो हमेशा गलतियां किया करता था अपनी मेहनत से कैसे काम्याब हुआ अच्छा कौन है वो कोई ऐसा है जिसे मैं भी जानता हूँ मैं नहीं बता सकता यह एक राज है शैतान कहीं का अपनी मेहनत से ठीटी पो एक शानदार रेल गाड़ी बन सकता है बिल्कुल वैसे ही जैसे मिस्टर हर्ब एक अच्छे ट्रेन मास्टर बने चोटी रेल गाड़ियां गाडियन एक्स देखने के लिए कठा हुई बहुत बढ़िया, मुझसे इंतजार नहीं हो रहा टाडा, सुप्राइज दोस्तों ओ, टियो, आखिर तुम यहां क्या कर रहे हो टियो क्या कोई रेल खराब हो गई नहीं जीनी, तुम्हारी तरह मैं भी यहां पर गाडियन एक्स का शो देखने आया हूँ टियो, क्या तुम भी गाडियन एक्स देखते हो हाँ, खास्तोर पर तब, जब उसमें सूपजी भी आये सूपजी? ओ, तुम लोग अभी यह नहीं जानते होगे, मैं देखाता हूँ वाँ यह है सूपजी, बढ़िया है ना यह गाडियन एक्स के शोव पर एक सूपर रेल गाड़ी हुआ करते थी, जब मैं छोटा था सूपर जी, वाँ और सूपर जी मैं दुबारा देखूंगा, इस पर यकीन नहीं होता अरे वाँ, मैंने टीयो को अतना खुश कभी नहीं देखा मैंने भी सूपर जी, तो ये ट्रेन सूपर जी है सूपर जी, बूस्टर, रफ्टार बढ़ाओ टीसल, तुमने वो देखा सूपर जी, कमाल का है सूपर जी, सूपर जी, से मिलने के लिए जा रहा हूँ लेकिन कैसे टीयो, मैंने फैन मीटिंग के लिए अपना नाम डाला था और देखो, मैं जीत गया वाँ, कितना मसा आएगा तुम किस्मत वाले हो टीयो हाँ, यह तो सपना सच होने जैसा है देखो, सूपर जी फिर से आ गया कुछ दिनों बाद, टीटी पो और डीजल अपने काम के बाद घर लोट रहे थे क्या तुम्हें नहीं लगता कि सूपर जी बहुत शांदार रेल है? बिलकुल, उसमें सबसे ज्यादा हिम्मत है उसकी रफतार भी बहुत तेज है सूपर जी, बूस्टर, रफतार बढ़ाओ मुझे नहीं हराप आओगे, चलो बूस्टर, रफतार बढ़ाओ सूप सूपर जी, तेज चलो इत्मोर आगया, रहे, जीजल अरे नहीं अरे नहीं अरे यह क्या हुआ, टिटीपो और डीजल तो गिर गए उसी समय, टेओ, सूपर जी से मिलने के लिए निकल रहा था हाँ हाँ आखिरकार ठीयो फिक्स, बताओ क्या हुआ है एक तुर खड़ना हो गई है क्या है ठीयो है ठीयो है फिक्स लो समहलो इनको ठीक है, शुक्रिया ठीटीपो, डीजल, तुम कैसे परट गए था हम दोनों दोड़ लगा रहे थे इसलिए गिर गए माफी चाहते हैं सूपर जी ठीयो क्या तुम सूपर जी से मिलने जा रहे थे हमारी वज़े से जा नहीं पाए मुझे पुरा लग रहा है कोई बात नहीं, मैं अगली बार चला जाऊँगा बस एक मिनिट के लिए रोको मैं कपड़े बदल कर आता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि टीयो बहुत निराश होगा हाँ जानता हूँ उसका मुह एकदम से उतर ही गया था काश हम किसी तरह से उसे खुश कर पाएं मुझे एक बहुत अच्छा आइडिया आया है बताओ मुझे हम एक नाटक करते हैं सूपर जी का नाटक सिर्फ टीयो के लिए नाटक मुझे लगता है यह तो हम ऐसी रेल ढूंडेंगे जो सूपर जी चैसे दिखती हो और कपड़े एंडी तयार कर देगा तुम्हारा आइडिया तो बहुत अच्छा है तो बताओ सूपर जी कौन बनेगा अगर मुझसे पूछते हो तो तोनी को बनना चाहिए और थंडर बोल्ट का रोल कर सकता है स्पीड और गार्डियन एक्स के लिए हैना कैसी रहेगी बिल्कुल ठीक रहेगी वो तो ठीक है कल से तयारी शुरू करते हैं मसा आएगा टीयों को ये बहुत पसंद आएगा चुजू शेहर में अगला दिन तो एंडी कॉस्ट्यूम ऐसे होने चाहिए कि सब गार्डियन एक्स के क्यरक्टर जैसे नजर आए गार्डियन एक्स के क्यरक्टर जैसे कॉस्ट्यूम बनाने हैं हां हम तुम्हारे शुक्र गुजार रहेंगे अरे यसी बात नहीं है लेकिन वो सब है कहां बस आता ही होंगे डीजल हां टीटीपो हेलो एंडी तुमसे मिलकर अच्छा लगा हेलो लेकिन तुम यहां पर अकेले क्यों आए टोनी कहां आए टोनी को अचानक से काम पर जाना पड़ा इसलिए मैं दूसरी रेल लेकर आया अच्छा की से साथ लेकर आए हो बहुत दिनों बात दिख रहें डीजल मिस्टर स्टीम हेलो सर अरे यह क्या है मिस्टर स्टीम तो बिलकुल भी सुपरजी जैसे नहीं थी माफ करना ट्राफिक की वज़े से मैं लेट हो गई मैं भी आ गई हूँ स्पीड कहा है हैना स्पीड उसको कहीं जाना था इसलिए वो नहीं आ पाया क्या इसलिए मैंने इसको कहा आने के लिए क्या काम चल पाएगा हमारे पास कोई रास्ता भी नहीं है ठीटी बो और डीजल ठेहो को लेकर आडिटोरियम में आए हैं ठीक है अब मैं आ गया दिखाओ क्या दिखाना चाहते हो हमें बहुत बुरा लगा कि हमारी वज़े से तुम सूपर जी से नहीं मिल पाए इसलिए तुम्हारे लिए हमने कुछ खास तैयार किया है खास? क्या है वो? अभी पता चल जाएगा अब तुम शुरू कर सकते हो शुरू? सूपर जी आ गया हाई सूपर जी हेलो हाट ओ नहीं मेरा मतलब थंडर बोल्ट सूपर जी प्रित्वी का दुश्मन भाग गया है वो बचकर निकल जाएगा जल्दी करो, हमें उसका पीछा करना होगा जल्दी आओ, हम पीछा करते हैं हाँ, उप्स, मेरा मास्क कार्टिन, एप्स हाना, जल्दी करो हमने ऐसा तो नहीं सोचा था अरे, सब गड़बढ हो गई सुपर्जी जल्दी चलो अगले दिन टिटीपो काम के बाद चुचु शहर वापस आ रहा था हेलो दोस्तो, मैं आ गया हाँ, टिटीपो, क्या हुआ तुम्हें तुम बहुत उदास लग रहे हैं टियो के लिए जो नाटक तयार किया था वो बेकार गया अच्छा यह तो बहुत बुरा हुआ टिटीपो, हेलो डीजल एक बढ़िया ख़बर लाया हूँ अच्छा, बताओ क्या है उस तरफ गार्डियन एक्स की शूटिंग चल रही है और वहार सूपर जी भी है क्या, सच में? हाँ, अगर हम अभी वहाँ जाए तो हो सकता है टियो सूपर जी से मिल पाए वाँ कितना अच्छा होगा ना चलो, टियो को लेने चलते हैं हम क्या, सूपर जी यहाँ पर शूटिंग के लिए आया हुआ है हाँ, अगर जल्दी जाए तो मुझे विश्वास है तो मुझे मिल पाओगे टियो और वो तुम हम पर छोड़ दो ठीक है, तुम्हारा शुक्रिया टीटी पो और डीजल टेयो को सूपर जी से मिलवाने ले जा रहे हैं हम है नावादने वाले गारियन एक्स उन्हें यहीं कहीं होना चाहिए रुक जाएए प्लीज, यह रास्ता क्यों बंद है रुक जाएए माफी चाहता हूं दोस्तों, आप आगे नहीं जा सकते वापस जाना होगा लेकिन क्यों? हम खतरनाक सीन शूट कर रहे हैं किसी को चोटना लग जाए तो कोई और रास्ता ले लीजे कुस्मत ही खराब है हमने कोशिश तो की न, चलो अब घर वापस चलते हैं ठीक है रुकिये सॉरी, एक सवाल था यहां असपास कोई जगा है जहां ट्रेन ठीक होती है बताईए, मैं एक मेकानिक हूँ, किसी तरह की परिशानी है क्या वाहा, शूक्र है, हमारे शो की एक ट्रेन अचानक खराब हो गई है आपके शो में काम करने वाली रेल आपका मत्याप सूपर जी वो अचानक से रुख गया और तब से चली नहीं रहा है और किसी को नहीं पता कि क्या खराबी है क्या आप बता सकते हैं सूपर जी कहां पर है यहीं से उपर जाकर ठीक है, धीरे धीरे जाएए प्लीज टीटी पो, चलो जल्दी चलते हैं ठीक है सूपर जी जल्दी ठीक हो जाए तेयो सूपस जी की जांच कर रहा है शुक्र है कुछ ज्यादा बड़ी खराबी नहीं है बस कुछी चीज़ें ठीक करनी होंगी जो शुक्र है मुझे लगा था मैं शूटिंग पूरी ना कर पाऊं चिंता मत करिये जी मैं आपको चुटकियों में ठीक कर दूंगा बढ़िया मैं सब तुम पर चोड़ता हूँ वाँ टीयो कमाल का है है ना अब आप ठीक है चलने की कोशिश करिये मुझे पंक जैसा हलका लग रहा है बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारी वजह से मैं शूटिंग पूरी कर पाऊंगा ऐसा मत कहिए आपकी मदद करना सम्मान की बात है मैं आपको बहुत बड़ा फैन हूँ देखिए यह रहा सबूत यह तो बहुत पुराना है मैं अब मान तो मुझे मिला है तुमसे ही तीटी पो डीजल तुम दोनों का बहुत शुक्रिया आखिरकार में सूपर जी से मिल ही गया और उनकी मदद करने का मौगा भी मिला आदेखो ठीक है लेकि शुक्रिया सिर्क मुझे कहो तुमें हम दोनों ने यह सब मिल कर किया था अपने बच्पन के हीरो सूपर जी से मिलना ठेयो के लिए सपना सच होने जैसा था जैनी का स्वागत है काम के बाद टीटी पो वापस चूचू शेहर पहुंचा मैं आ गया बहुत अच्छे टीटी पो हेलो चीची कल बड़ी दूर से एक रेल गाड़ी को यहां आना है क्या तुम जाकर उसे ले आओगे नहीं रेल गाड़ी बिल्कुल ठीक वो दूर दूर तक सामान पहुंचा आती है शायद उसका नाम जैनी है क्या जैनी हाई दोस्ट मेरा नाम है जैनी क्योंकि जैनी वही रेल है जिसने मुझे रेगिस्तान में बचाया था ओ अच्छा ये तो बहुत ही अच्छी बात है अगर वो जैनी है तो उसे लाने में मज़ा आएगा हेलो दोस्तों हाई चिची पो काम खत्म हो गया हाँ क्या तुम लोगोंने सुना करल एक नई रेल गाडी आ रही है हाँ सुना तो है हमने वू जैनी है वही रेल गाडी जो मुझे रेगिस्तान में मिली थी वाँ सचमे उसने तुम्हे बचाया था वाव कितनी अच्छी बात है वो माल गाड़ी है ना फिर तो वो बहुत सामान खीच चुकी होगी लेकिन उतना नहीं जितना मैंने खीचा है वो जो दूर से आ रही है वो है जैनी खुशी खुशी चूचू शेहर की तरफ बढ़ती हुई कल तक वो अपने नए घर पहुँच जाएगी और अपने नए दोस्तों से मिलेगी चूचू शेहर में अगला दिन हैलो मिस्टर हब हाई टीटी पो बहुत जल्दी आ गए मुझे जैनी को लेने जाना है ना बिल्कुल ठीट जैनी पहली बार आ रही है देखना कहीं रास्ता ना बटक जाए ठीक है वापस आकर मिलता हूं मिस्टर हब ध्यान से जाना मैं पहुच गया लगता है मैं वहाँ पहुचने ही वाली हूँ वहाँ मिलना है अब तक जैनी को आ जाना चाहिए था वो आ रही है मैं पहुच गए हेलो जैनी ती ती पो फिर से मिल गए लेकिन तुम यहां क्या कर रहे हो मैं तुम्हें ले जाने के लिए आया हूँ एक मिनट यहीं रुको क्या चूचू टाउन जाने के लिए तयार हो क्यों नहीं वाँ वहाँ पर क्या है कहा वो डिस्टिब्यूशन सेंटर है क्या तुम देखना चाहती हो जरूर वाँ यहां तो सामान की पहाड है यहां से माल गाडिया सामान को दूसरे देशों में ले जाएंगी मतलब मुझे भी यह सामान ले जाने का मौका मिलेगा हो सकता है यहां फिर किसी और दिन दोबारा आएंगे अभी चलना चाहिए ठीक है चूचू शहर जाने के रास्ते में जैनी को कई हैरान करने वाले और सुंदर नजारे दिखे कितनी उची उची मारते हैं हां अच्छी है ना इधर उधर ज्यादा मत देखो ध्यान से चलो ठीक है थोड़ी देर यहां रुकते हैं वाव यह जगा कितनी सुंदर है अच्छी है ना हां यहां तो चारों तरफ लोग ही लोग है और रेल गाडिया में नहीं तरह की है जल्दी तुम्हें इनकी आदत हो जाएगी पता है टाउन जाते हुए रास्ते में समुद्र भी दिखाई देता है तुम वहां रुखना चाहोगी वाव मज़ा आएगा मेरे पीछे आओ ठीक है वाव बस थोड़ी ही दूर है साथ चलती रहो अरे जनी तो अलग रास्ते पर चल पड़ी कितनी बड़ी फाक्टरी है क्यों है ना टीटी पो कहां चला गया वो जा रहा है शुक्र है टीटी पो मिल गया जल्दी से उसके पास जाती हूँ टीटी पो मैं आ रही हूँ तदा हम पहांच गए जैनी ओ जैनी जैनी अरे नहीं वो खो गई मुझे उसे डूटना होगा टीटी पो टीटी पो टीटीपो टीटीपो हम तो समुद्र के तरफ जा रहे हैं ना हो मुझे से बात कर रही हो क्या तुम तो टीटी-पो नहीं हो समुद्र में कौन जा रहा है और य Pence ऑन है मुझसे गलती हो गई मैं माफी चाहती हूँ गलती कोशिश करना दोबारा ना हो ठीक है स्टेशन आ गया माफ करना है मुझे चूचू टाउन जाना है क्या तो मुझे रास्ता बताओगे जैनी को ढूंदता हुआ ठीटी पो उसी रास्ते पर गया जहां से वो आया था जैनी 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 टीटी पो क्या कोई परिशानी है थोड़ी देर पहले जो रेल गाड़ी मेरे साथ थी क्या आपने उसे देखा है इतना याद है कि हहां से तुम दोनों साथ गए थे और उसके बाद से मैंने उसे नहीं देखा शायद वो यहां पर वापस नहीं आई कि जरा सुनिये मेरी बात सुनिये क्या मुझसे कुछ कहा जी सर क्या आपने जैनी नाम की मालगारी को देखा है मैंने तो नहीं देखा ठीक है टीटी पो इतनी आसानी से हार नहीं मानता वो अब भी हर जगह जैनी को ढूंड रहा है लेकिन किसमत उसका साथ नहीं वे रही नहीं वो यहां तो बिल्कुल नहीं आई टीटी पो लानी हेलो हेलो परिशान लग रहे हूं सब ठीक तो है मुझे एक रेल गाड़ी को टाउन लाने का काम सौपा कया था लेकिन वो बिछड गए अच्छा बहुत बुरा हुआ सफेद रंग की माल गाड़ी है क्या तुमने उसे देखा है नहीं मैंने नहीं देखा अफसोस ठीटी पो को जैनी के बिना ही चूचू शहर लोटना पड़ा मैं आ कया मिस्टर हाभ ओ और नहुने तुमा है तुम बहुत ठक गये हो गये लेकिन जैनी दिखाई नहीं देबहीरी माफ करना वो कहीं खो गई मिस्टर हब क्या वो कहीं खो गई लेकिन ये हुआ कैसे वो हम मिले थे लेकिन वापस आते हुए जैनी हाई चीटी पो जैनी तुम कहा चली गई थी जैनी मैं पूरा दिन तुमें ढूनता रहा मैं आ गया मिस्टर हब किसमत से मुझे एरिक मिल गया और अपने साथ ले आया जैनी भटक गई थी और मुझे स्टेशन पर मिली अगर मैं उससे नहीं मिलता तो पता नहीं कहां से कहां चली जाती मुझे ध्यान रखना चाहिए था माफी चाहता हूँ कोई बात नहीं पूरे रास्ते मेरा ही ध्यान बार बार इधर उदर भटक रहा था गलती दोनों की है दोनों को सतर कहना था कभी भी अपना ध्यान मत भटकने दो क्योंके दुरगटना कभी भी वो सकती है समझ गए ना समझ गए जी चलो जो हुआ सो हुआ चू-चू सेहर में तुम्हारा स्वागत है जैनी शुक्रिया मैं शेहर का स्टेशन मास्टर हूँ तुम मुझे मिस्टर हब क्या सकती हो ठीक है मिस्टर हभ ही कहोंगी साबस जल्दी ही मैं तुम्हारे बारे में जान जाऊँगा देर हो तुम्हें अब सोजाना चाहिए तुम जैनी को उसका कमरा दिखा दोगे टिटी पो जी बिल्कुल गुड़नाइट मिस्टर हर गुड़नाइट तु तु भी मालगाडी हूँ हम दोनों की दोस्ती खूब जमेगी क्यों नहीं एक la धेलो दोस्तों यह है मेरी नहीं दोस्त इसका नाम है चयर्मीः हूं तुमसे मिलकर अच्छा मैं हूँ Genie मैं हो Sing Sing एकप्रण रेल काड़ी तुमसे मिलकर अच्छा लगा Jelly मैं हूँ Settier मैं रेल biscuit के डिप लगाता हू。 और मैं हूँ Loko तुम्हारे आये तरह साहे уд入ग मौन हमँ है मालोगाड़ini मैं हूँ Manny मैं मैं Bu N 포 Manny और मैं मौनी दौनी झब हैं सभसे मartetree हैं और जब लगा हम से भी मिलो ऑफिक्स मेरा नाम है ठस सो唱 मेरा नाम है लिफ रनरें अनों मेरी कशला ज्यूचा जूचू cow अच हुचू Iron सब्से हुच आज को मैं थोचूच चूच चूचूच चूच चूच तो यह गाना कैसे आता है? आमें यह तिल्टिकों निस हाने जेनी सुरक्षत वापस चूचू शहर पहुँच गई और छोटी रेल गाड़ियों ने उसका दिल से स्वागत किया इतने अच्छे दोस्तों से मिलकर जेनी को बहुत अच्छा लगा नई पट्रियों को चेक करने के लिए टीटी पोल लंबी यातरा पर निकल गया नदी के पार उंचे पहाड़ों को पार करने के बाद जब टीटी पोग घने रेगिस्तान से होकर अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था वो रेट के एक जबरदस्त तूफान में भज गया लंबा सफर भाग दो चूचू शहर में छोटी रेल गाड़ियां कठा हुई हैं टीटीपो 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 से कोई बात हुई नहीं जीनी अभी तक तो बात नहीं हुई क्या टीटीपो को कुछ हो गया है क्या कोई बुरी खाबर है अरे नहीं नहीं चिंता की कोई बात नहीं है रात ज्यादा हो चुकी है तुम अपने अपने कमरे में जाओ और थोड़ी दिर सो जाओ जाओ क्या कहती हो टीटी पो ठीक तो होगा ना उमीद तो यही है सभी को गुड़ नाइट ठीक है बाइए गुड़ नाइट एरिक गुड़ नाइट जीनी अभी करता हूं के टीटी पो ठीक होगा टीजल होश आ गया तुम्हें तुम तुम कौन हो हाई दोस्त मेरा नाम है जैनी जैनी हाई मैं हूँ टीटी पो लेकिन मैं यहां कैसे पहुंचा तुम्हें सच में कुछ याद नहीं है पता है तुम मुझे बेहोश मिले इस इलाके में रेट के तूफान आते रहते हैं और आज का तूफान तो बहुत ही जबरदस था मैं उसमें से निकल रही थी तभी मैंने तुम्हें देखा तो मैं तुम्हें अपने साथ खीच कर ले आई तो यह हुआ था मुझे बचाने के लिए शुक्रिया बिल्कुल चलो अच्छा है कम से कम तुम्हें होश तो आया इससे पहले मैंने रेद का तूफान नहीं देखा डरावना था इतना भी डर नहीं लगता मैं दूर दूर पहले देशों में सामान लेकर जाती हूं आम तोर पर मुझे पहुँचने में कई-कई दिन लग जाते हैं इसलिए मुझे रेत के तुफान की और बर्फ के तुफान की भी आदत है ये बताओ तुम कहां जा रहे हो मैं? मैं पट्रियां टेस्ट करने निकला हूँ यहां बहली बार आया हूँ मिस्टर हब से बात करने की फिर से कोशिश करनी चाहिए जरूर मिस्टर हब मिस्टर हब कोई जवाब नहीं मिला रेत के तुफान की वज़ा से रेडियो खराब हो गया होगा चलो मेरे साथ आओ ठीक है ओ, टीटी पो, क्या बात है? मुझे अपने चूचू टाउन के दोस्तों की बहुत याद आ रही है तो तुम उदास हो है ना? अगर ऐसा है तो मेरे साथ गाओ चक चक चूचू फिर से चक चक चूचू चक चूचू चोटी रेल चक चूचू चलो मिलके चक चूचू पट्री पर चक चक चूचू गाए हम चक चूचू मस्ती करें चक चूचू सोर से गाएं चक चूचू चक चक चूचू चक चक चूचू चक चक चूचू चक चक चूचू वाँ! मज़ा आ गया जैनी टिटीपो जब परिशान हो जाओ तो इसे गाना हाँ, ऐसा ही करूँगा टिटीपो, अब इस तरफ की पट्री पर चलते जाओ हाँ, मुझे इस तरफ से जाना है यहां से हमालग हो जाएंगे ओ, बहुत बुरा लग रहा है सुनो, जैनी, किसी दिन चूचू टाउन आओगी ना ठीक है, जरूर आओँगी जल्दी मिलेंगे हाँ, जरूर मिलेंगे जैनी से अलग होने के बाद टिटीपो अपने रास्ते पर चल पड़ा सफर बहुत लंबा था लेकिन शुक्र है, वो ज्यादा परेशानी के बिना अपनी मंजिल पर पहांच गया उधर चूचू टाउन में सभी दोस्त अब भी टीटीपो के लिए परेशान थे हेलो दोस्तों हाई जीनी टीटीपो का पता चला नहीं, आज भी कोई खबर नहीं मिली चलो, अब सोने का समय हो गया है, ठीक है, गुट नाइट, गुट नाइट, गुट नाइट थोड़ा रुक जाओ, ओ छोटी रिलगाडी, ये इलाका ड्रागन दादा का है, बिना मेरी इजाजत यहाने के हिम्मत कैसे होई, माफ करना, मैं तू सिर्फ टेस्ट के लिए निकला हूँ, टेस्ट के लिए, किसी और काम के लिए, मुझे उससे क्या, मैं तुम्हें यहां स सब्सक्राइब काहूंगा, समझ गए ना, क्या, ठीक है, तो हमारी बात तेह हो गई है, ठीक है, तो मैं पहला सवाल पुचता हूँ, बताओ, दुनिया की सभी चीजों में से कमाल की कॉन सी है, पता है, सबसे कमाल की चीज, ये तो मुझे नहीं पता, तुम्हें नहीं पता प्यान से सोचो तुम्हारे सामने भी हो सकती है वो इसका जवाब है डीजल वो बहुत ही दमदार माल गाड़ी है मजाख सर रहे हो मेरे साथ एक चोटी सी चगाचा का माल गाड़ी कमाल की कैसे हो सकती है लेकिन टीसल बहुत कमाल का है गलत इसका जवाब है मैं एक ड्राइगन क्योंकि मैं बहुत ताकत्वर हो और उपरोड सकता हूँ मैं सबसे कमाल का हूँ और जा सत्य हुआ था अब तुम्हे निकलने का वक्त आगया है आहा यह तो बैयानक सपना है अगला दिन शुरू हो चुका है मैं काम पर जा रहा हूँ ठीक है वाय अरिक अपनी यात्रा अच्छे से पूरी करना मिस्टर हो गुद मॉर्निंग डीजल क्या आपको लगता है कि बैयानक ड्राइगन ने टीटी पो को निकल लिया होगा अरे डीजल ड्राइगन नहीं हुआ करते हैं नहीं होते सच में अगर वो होते तो भी टीटी पो को नहीं खाते हैं ना मुझे तो यहीं लगता है मैं पता लगाता हूँ टीटी पो के बारे में चिंता मत करो काम पर जाओ ठीक है आपसे बाद में मिलता हूँ सर ध्यान से जाना सब ही को टीटी पो की चिंता है उम्मीद करता हूँ कि वो जल्दी और सुरक्षत वापस आ जाएगा सूरज धीरे धीरे डूब रहा है शुक्र है टीटी पो चूचू टाउन वापस आ रहा है मैं अब तक घर नहीं पहुंचा हूँ मुझे दोस्तों की बहुत याद आ रही है हाँ? अगर ऐसा है तो मेरे साथ गाओ आहाँ ठीक है का ना गाता हूँ चक चक चूचू चक चूचू चोटी बेल चक चूचूचू चले मिलकर चक चूचूचू तोड़े पच्ची पे चक चूचूचू गाए हम चक चक चूचूचू मस्ती करें चक चूचूचू सोर सकाएं चक चूचूचू चक चक चूचूचू चक चक चूचूचू चक चक चूचूचू चक चक चूचूचू अब रात हो चुकी है इस हिसाब से तो टिटी पो को आज शाम तक वापस आजाना चाहिए था कहीं कहीं ये टिटी पो हेलो मिस्टर हर्प मैंने कर दिखाया स्वागत तुम्हारा तुमसे बात नहीं हो पा रहे थी मुझे चिंता हो गई कुछ गरबड़ी हो गई थी शायद रेट के तूफान में मेरा रेडियो खराब हो गया था ओ टिटी पो ये मुसीबत बन सकता था तुम बहुत ठक गये हो गये जा थोड़ी देर आराम कर लो ठीक है गुड़नाइट मिस्टर हर्प गुड़नाइट टीटीपो तुम सुरक्षित वापस आ गया है वापस आ गया है किया कहा उसने शायद उसने कहा कि टीटीपो आ गया टीटीपो वापस आ गया है सच में हाँ वो देखो है टीटीपो ही है टीटीपो ही है हेलो दोस्तों तुम अब तक जाग क्यों रहे हो क्योंकि हम सब को तुम्हारी चिंता हो रही थी हम बहुत खुश है कि तुम वापस आ मुझे माफ कर दो नहाने जाते समय मैं तुम्हारा रास्ता रोकता था चीजे यह झूँ कि तुम सही सलामत वापस आ गए मुझे लगा कि मैं तुमसे दुबारा मिलने ही पाऊँ गा क्योंकि तुम्हें ड्रैगन ने खा लिया था यह बहुत परेशान था ब्रैगन डीजल ड्रैगन सच में नहीं होते हैं कितने बुद्धू हो तुम दीजल तुम भी क्या-क्या सोच कर बैठ जाते हो तुम्हें पक्ता पता है भी ड्रैगन में होते हैं मैं ठक गया हूँ सुने जा रहा हूँ टीटीपो क्या मैं भी तुम्हारे साथ चलूँ कमरे इतने बड़ी नहीं है कि दो रेल गाड़िया सो सके मुझे पता है लेकि शाद मैं अंदर चला जाओं मैं सिकुड कर अंदर चला जाओंगा चुचु शेहर के दोस्तों ने टीटी हाई लोको हेलो गुड मॉर्निंग तुम भी काम पर जाने की त्यारी कर रहे हो हाँ क्या बात है बहुत ही खुश नजर आ रहे हो तुम मैं हूँ असल में लोको मैं तुम्हारी माल बोगियां ले आया वाँ नहीं चमकती माल बोगी अच्छी लगी ना ओ अ इसलिए तुम इतने खुश हो तो कहां से मिली तुम्हें ये माल बोगी असल में मेरे पास जो पहले बोगियां थी वो तूट रही थी तो मुझे नए वाली मिल गई मिस्टर हर्ब ने दिलवाई है मुझे ये अब मैं काम पर निकलता हूँ बाइ फिर मिलेंगे रीजल बो अलो आज के लिए तुम्हारी माल बोगियां तैयार हैं शुक्रिया सेटर हां मेरी कितनी पुरानी है तुम्हारा दिन अच्छा बीते डीजल ठीक है लोको कितना किसमत वाला है मुझे भी नई माल बोगी की ज़रूरत है हाई मिस्टर हब ओ डीजल ठीक समय पर पहुँच गए मिस्टर हब आपको नहीं लगता कि मेरी माल बोगी टूट पूट गई है टूट पूट लोको कुन नहीं माल बोगियां मिल गई है अब मुझे भी चाहिए सर डीजल पिछली बार तुम्हारी बोगियों की जांच करने पर हमें उनमें कोई कमी नहीं लगी मुझे नहीं लगता फिलहाल उन्हें बदलने की जरूरत है नहीं, जरूरत तो है, आप ज़र ध्यान से देखिए न देखता हूँ, इन्हें बदलने के बजाए इन्हें सफाई की जरूरत है नहीं बोगियां लेने के बजाए तूम्हें इन्हीं का अच्छे से ध्यान लखना चाहिए कितनी बार मैंने तुम से कहा कि इन्हें साफ रखो, सोने जाने से पहले तुम्हें इन्हें धोना चाहिए, लेकिन तुम भूर जाते हो नई माल बोग्यों के लिए कहा, तो इतना सारा भाशन सुना त्या उस रात नई माल बोगियों के बारे में सोचकर डीजल को नीद ही नहीं आई मुझे भी नई माल बोगियां चाहिए कोई ना कोई तरीका तो होगा ही असल में मेरे पास जो पहले बोगियां थी वो तूट रही थी तो मुझे नई वाली मिल गई मिस्टर हर्ब ने दिलवाई है मुझे यह अगर मेरे माल बोगी टूट जाए तो मुझे नई मिल जाएगी डीजल मैंने देखा तो मैरे बोगियां खराब हो गई है तंटड़ान तुम्हें नई बोगियां दे रहा हूँ अरि वा बहुत बढ़िया हां चमक रही है ऐसा ही करूंगा मेरी अकल का जवाब नहीं है अगले दिन डीजल अपनी माल बोगियों को लेकर निकल पड़ा ठीक है अब मैं प्लान शुरू करता हूँ मोडा गया तेस तोड़ी देर और अब छूडता हूँ हो गया इस तरह से इन्हें तोड़ना असान नहीं होगा अगर मैं कहूं कि मेरी माल बोगी खो गई तो कोई बात नहीं डीजल मेरे पास बहुत बढ़िया माल बोगी है जो तुम्हारे साथ बहुत अच्छी लगेंगी वाह कितना बढ़ी आइडिया है है टीटीपो खड़ा है आई टीटीपो ओ डीजल हाँ यह डीजल है हलो हलो कैसे हो तुम पढ़िया तुम बहुत याद किया डीजल ओ एक दूसरे को कैसे जानते हो हाँ बहुत समय पहले डीजल ने मेरी मदद की थी डीजल ने हाँ मेरी मम्मी और मैं ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन गये थे क्या हुआ रो क्यों रहे हो मेरी मम्मी खो गई चिंता मत करो मैं तुम्हारी मम्मी को ढूंद दूंगा आप ढूंदोगे हाँ आओ बैठ जाओ ठीक है तुब मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया डीजल कोई नहीं वाँ सुनकर अच्छा लगा डीजल अरे हो डीजल मैंने तुम्हारी बोगी पर जो स्टिकर लगाया था वो अब भी है स्टिकर ओ क्या ये है अरे वाँ बहुत प्यारा है तुमने अब तक लगाया है क्योंकि ये तुम्हारी तरफसे एक तोफ़ा था ओ दोस्ती का स्टिकर किस्मत वाले हो तो तुम्हें जलन हो रही है ये स्टिकर बहुत प्यारा है और मेरे पास है मैं अब चलता हूँ मैं तुम्हें जल्दी मिलूंगा डीजल आओ चले बाई फिर मिलेंगे हमें भी चलना चाहिए ठीक है मुझे अभी आदाया एक बर तुमने भी मुझे बचाया था वो निशान क्या भी तुम पर है निशान कौन सा निशान मैं देखता हूँ ये रहा मिल गया मुझे क्या मिल गया तुम्हें जिस जगे तुम पर चटान गिरी थी वो निशान ला-ला-ला-ला-ला-ला वो जान से तुम ठीक तो हो टीटी पो उस दिन तुम मुझे नहीं बचाते तो मुझे कुछ भी हो सकता था अरे हाँ, याद आया शायद मैंने तुम्हारी जान बचाई थी टीटी पो तुमने नहीं डीजल, तुम्हारी मालगाडी ने बचाई थी शुक्रिया मालगाडी ये क्या कह रहे हो, ये तो कोई बात नहीं हुई मजाग कर रहा हूँ जो तुमने किया वो कभी नहीं भूल सकता भूलना चाहिए भी नहीं टीटी पो, टीटी पो टीटी पो से अलग होने के बाद डीजल सामान लेने के लिए बंदरगाह आया और क्या हाल है डीजल मैं बढ़िया हूँ क्रेणी क्या हुआ उदास क्यूं हो क्रेणी मेरी माल बोग्या पुरानी हो गई है ना देखता हूँ ओ वो निशान क्या चीज देखो वो निशान अब भी है मुझ पर निशान है हाँ जब तुमने काम करना शुरू किया था तब लगे थे ये निशान याद है तुम है ये निशान पहली बार काम करते हुए लगे थे हाँ बेलकुल सही रख रहा हूँ रख रहा हूँ रख दिया और ये शायद मुझे चलना चाहिए वाँ नहीं हिलोबत अरे नहीं मेरी माल भोगी जब तक मैं सामान न रख दो तुम्हें नहीं चलना चाहिए माफी चाहता हूं मैं तब के मुकाबले तुम अब बहुत ही अच्छा काम करते हो डीजल पर मेरी बहुत कम तारिफ की तुमने काम के बाद डीजल अपनी माल भोगियां छोड़ने के लिए एक सुमसान जगह पर आये वाँ ये जगह बिल्कुल ठीक रहेगी हाँ अब तुमसे फिर नहीं मिलूंगा पुराने दोस्तो अपनी माल भोगियां छोड़ने के बाद डीजल कुछ उदास सा हो गया तुम्हारा शुक्रिया डीजल UH । तुम्हारे लिए कोई बात नहीं प्यारे दोस्तte अफिजन तुम ठीक हो ना मैं बिल्कुल ठीक हूँ मैं बिल्कुल नहीं जैसा हूं बहुत बहुत शुक्रिया डीजल चिंता मत करो जल्दी सब सीख जाओगे तुम शुक्रिया ठीक है मैं अपने कीमती माल बोगियों को नहीं छोड़ सकता इनसे मेरी यादे जुड़ी है ओ लोको डीजल तुम यहां तुम उदास लग रहे हो काम करते हुए मेरी बोगियों में स्क्राच पड़ गया अरे कोई बात नहीं इतना ज्यादा परिशान मत लोको क्योंकि यह सभी निशान बाद में तुम्हारे लिए यादे बन जाएंगे यादे बन जाएंगी विश्वास करो मेरा कुछ गड़ रहे हैं डीजल तुम्हारी एक बोगी टूट गई है क्या टूट गई तुम्हें अभी टीयों के पास जाना चाहिए और अहां डीजल और लोको डीजल की माल बोगी ठीक करवाने के लिए टेयों के पास गए शायद मैने पहले इन्हें तोड़ने की कोशिश की थी डीजल मैंने अच्छी तरह से जांच की है तुम्हारी माल बोग्यां ठीक हो जाएंगी तो आची यह अजिए लेकिन तुम्हारी भोगयां बहुत पुरानी हो गई है तुम चाहो तो मैं इनहें बदल दू नहीं आइशे मत करना मैं इन्हें कभी भी नहीं बदल वाऊँ गष au दीजल और सुबहा तो तुम कह रहे थे तुम्हें नई बोगयां causal na हां अभी नहीं चाहिए मुझे मेरे लिए मेरी पुरानी मालबोगी दुनिया में सब से अच्छी है हां हाँ डीजल मैंने सब ठीक कर दिया है इन्हें छोड़ कर देखो ठीक है इनको लेकर एक चक्कर काटाओ डीजल मैं जानता था मेरी पुरानी मालबोगी मेरे लिए सब से अच्छी है अपनी मालबोग्यां ठीक करवाने के बाद डीजल फिर से पट्री पर दोड़ रहा है मज़े करो डीजल लंबी यात्रा चूचू शहर में एक नई सुभा लेकिन लगता है कि टीटी पो के अभी तक आँख नहीं खुली है टीटी पो टीटी पो तुम्हारी शिफ्ट का समय हो गया है टीटी पो अच्छी अभी आया आज देर से नीद खुली फिक्स फिक्स मेरा नाम है फिक्स लेफ्ट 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 गुड्मारिंग लेफ्ट पीर हो गया यो टीटी पो गुड्मारिंग हाई बाई दोस्त फिर मिलेंगे अरे नहीं नहाना तो भूल ही गया क्या करूं बहुत देर हो गई गुड्मारिंग टीजल गुड्मारिंग तुम्हारी नींट भी देर से खुली हाँ नहीं मेरा मतलब मैं ऐसा नहीं कहूंगा मैं जड़ा जल्दी में हूँ हाँ टीजल मुझे भी नहाने जाना है अगर सोगे तो खोगे माफ करना एक मिनिट मतलब तुम्हारी आखरी बारी विचारा टीटीपो गलत बात है टीटीपो को देर हो ही गई गुड मॉर्निंग मिस्टर हब तो आखिर कर तुम आई गए टीटीपो काफी देर कर दी आज अब जल्दी से जाओ बाद में मिलता हूं मिस्टर हब ठीक है त्यान से जाना अगले दिन के शुरुवात टीटीपो टीटीपो काम पर जाने के समय हो गया है जल्दी उठो पिर से तेर से नीन खुली जल्दी से तैयार होना होगा हाँ एक खुला हुआ है जीजल विचारा टीटीपो आज पिर मेरे पीछे हैं हेलो मिस्टर हब टीटीपो आज फिर देर से आये हो तुम तुम्हें जल्दी सोकर उठना चाहिए ऐसे काम नहीं चलेगा अगर तुम देर तक सोगे तो मुझे तुम्हें उठाना पड़ेगा और अगर काम पर देर से लिए ने टीटीपो को प्यार से समझाया जल्दी उठने के लिए अब मैं चलता हूं मिस्टर हब ठीक है जान से जाना यह तो डीजल है सबसे तगाड़ा डीजल इन चीजल तीटीपो तुमने तो मुझे डराहि किया तुम्हारी वज़े से मिस्टर हब से लिए बाते सुननी पड़ी उस में मैं जल्दी में था ना सारी टीटीपो अब मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगा क्या टीटीपो व मैं भी अपनी जगाट ठीक हूँ कई दिन हो गए ठीटी पो और डीजल की आपस में कोई बात नहीं हुई कि अरी वाँ कि कि अच्छा लग रहा है मौसम भी बहुत अच्छा है घूमने जाने का मज़ा ही आलाद होता है है न दोस्तो अगले दिन काम पूरा करने के बाद टीटी पो वापस चूच उटाओन आ गया मेरा काम पूरा हो गया शाबाश तीटी पो अच्छा है तुम वापस आ गये सुनो कल तुम्हें पठलिया टेस्ट करने लिए जाना है है हां मैं कल जाओंगा फिर कुछ दिनों के बाद वापस कल तुम्हें लंबा सफर करना है तो इसलिए जाकर आराम कर लो ठीटी पो ठीक है मैं जाता हूँ गुड़ नाइट मिस्टर हाप गुड़ नाइट कि सोने चलते हैं हाँ शायद डीजल अब तक नहीं आया गुड़ नाइट एरिक टिटी पाँ अराम से सोना क्या जाने से पहले डीजल से दोस्ती कर लूँ डीजल को अब तक वापस आ जाना चाहिए था लो आ गया वो मैं आ गया शाबाश डीजल तुम थक गए होगे जाओ अब सो जाओ ठीक है मिस्टर हर्ब क्या टीटी पो भी वापस आ गया हां टीटी पो कुछी देर पहले वापस आया है ठीक है तो मैं भी चलता हूँ आब ठीक है गुड़ नाइट क्या मैं टीटी पो से मिल लूँ पर शायद वो सोच चुका होगा चलो मैं उसे नहीं जगाता हूँ फिर वो सुभा आ ही गई जब टीटी पो को लंबी यात्रा के टेस्ट के लिए जाना है टीटी पो तुम सब यहां क्या कर रहे हो हम तुम से मिलने आये हैं और गुड़ लक बोलने क्यूंकि तुम बहुत दूर जा रहे हो ध्यान से जाना टीटी पो सबका शुक्रिया लेकिन वो टीजिल कहां है अरे हां वो तो दिखा ही नहीं दिया जल्दी जाके वापस आओ नए नए बाते हमें बताओ और हमें नए नए किस से सुनाओ जरूर तुम्हें सब कुछ बताऊंगा वापस आकर मिलता हूँ सेटर टीटी पो अच्छा लग रहा है तुम्हां लेकिन डर भी लोग रहा है तुम कर लोगे चिंता मत करो ठीक है डिब्बे लगा ले हम हम अब तुम तैयार हो शुक्रिया अब मैं चलता हूँ ध्यान रखना ठीक है गुड मॉर्निंग मिस्टर हब ओ आगे तुम ट्रिप पर जाने के लिए तैयार हो हाँ अच्छा ये बताए क्या डीजल काम पर गया अफसोस है तुम इससे मिल नहीं पाए वो भी तुम्हारे बारे में पूछ रहा था क्या कोई परेशानी है टीटी पो नहीं कुछ भी न टीटी पो टीटी पो टीटी पो टीटी पो अच्छा रहे हो तुम इस बार मैं दूर जा रहा हूँ सफर बहुत लंबा है लंबा सफर फिर तुम मजी करोगे तुम वापस आकर मिलता हूँ बिलकुल जल्दी मिलेंगे हम यह तो टीजल है क्या उसे बता दू कुछ दिनों के लिए जा रहा हूं अरे नहीं हमारे रास्ते ही अलग-अलग हो गए और टीटी पो को डीजल से मिले बिना ही जाना पड़ा चलो चले लोडेंग और रख रहा हूं समान रख दिया डीजल अब तुम जा सकते हो ठीक है शुक्रिया क्रेनी अजीब बात है मैंने डीजल को कभी भी इतना उदास नहीं देखा डीजल हलो टायो तुम यहां आज सुभा अचानक मुझे टीटी पो मिला अर अब देखो तुम मिल गए अच्छा टीटी पो से मिले तुम हां उसने कहा वो बहुत दूर जा रहा है दूर जा रहा है वो डीजल क्या हुआ उसने तुम्हें नहीं बताया कि वो जा रहा है नहीं बताया था मुझे दूसरी तरफ जाना है फिर मिलेंगे डीजल गुद्बाय टायो कल रात को अगर मुझे पता होता तो मैं उसे जगा देता हुआ है हां हेलो मिस्टर हब मौसम विभाग ने बताया है कि वहां मौसम खराब रहेगा अभी कैसा है बढ़िया अब तक तो अच्छा है चलो अच्छा है कहीं रास्ते में जबगियां लेते हुए तो नहीं जा रहे है बिल्कुल नहीं चिंता मत कीजिए मिस्टर हब ध्यान डखना अगर कोई परिशानी हो तो मुझे बताना मुझे तुम पर विश्वास है जी मिस्टर हब कितनी गर्मी है एक के बाद एक रेत के पहाड़ आ रहे हैं ओ डीजल लगता तो डीजल ही है शायद वही है डीजल तुम यहां क्या कर रही हो टीजल रुक जाओ यह क्या हो रहा है वो उड़ कैसे रहा है रेगिस्तान की गर्मी टीटीपो पर अपना असर दिखा रही है वो क्या है कुछ दिखाई नहीं दे रहा है क्या बात है टीटीपो मेरे रेट के तूफान में फस गया हो रेट का तूफान जल्दी से जल्दी वहां से बाहर निकलो चीक है समझ गया पर मुझे आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा क्यूंकि तूफान बहुत दे टीटीपो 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 मिस्टर हम मेरा संपत तूट गया अब मैं क्या करूं टीटीपो रेट के जबर्दस तूफान में फस गया है हिम्मत से काम लेना टीटीपो सेटर बीमार है सुभा का समय है और लोको काम पर जाने की जल्दी में है लगा दिया हाई सेटर हाई लोको आज तुम बंदरगा जाओगे हाँ तुम्हारी माल बोगी तैयार है शुक्रिया सेटर वापिस आकर मिलता हूं हाँ भ्यान से जाना लगता है सब चले गई है ठीक है अब सारे डबो को ठीक से लगा देता हूं ठीक है हो गया थोड़ी देर आराम कर लेता हूं अरे नहीं आज मैं देर से उठाँ मुझे देर हो गई टीची पो है कैसे हो शायद देर हो गई इसे यह मेरे है अरे रुको तुम एरिक के डिप में ले जा रहे हो अच्छा अब मैं क्या करूँ मेरा काम शुरू होने वाला है रुको मैं ढून देता हूं लो मैं ले आया शुक्री है सेटर अब मैं चलता हूं ठीक है फिर मिलते हैं आराम से जाना ठीक है बाई अब तो सब चले गए अब मुझे दुबारा इने जोड़ना होगा ठीक है काम शुरू करता हूं लग गया काम पूरा हुआ अब थोड़ी देर आराम कर लेता हूं है सेटर मैं काम करके आ गई मैं भी काम जल्दी खत्म हो गया वैसे तुम्हारी किसमत अच्छी है हाँ चलो चलकर आराम करें ठीक तुम्हारा दिन अच्छा भी दे सटा शुक्रिया अरे मेरे लिए तो रुको जीरी सब अपने डिब्बे छोड़कर चले जाते हैं चलो पहले इन डिब्बो को धो लेता हूं इन्हें धोने के बाद मैं आखिर कार ब्रेक ले पाऊंगा बस होने ही वाला है यह क्या हो गया मैं तो बिलकूल भी छली नहीं पा रहा हूं फेक्स सेतर को ट्रें प्रोडक्शन प्लांट ले जा रहा है एक तुर घड़ना हो गई है पता नहीं क्या हूं में एक दम चली नहीं पा रहा था ओ, सच में? ठीक है, मुझे तुम्हारी जांच करनी होगी सेटर? तुम्हारे एंजिन में कुछ खराबी आ गई है तो क्या ठीक नहीं किया जा सकता मुझे? अहां, लेकिन अभी ठीक नहीं कर सकता, क्योंकि पार्ट्स आने में कुछ दिन लग जाएंगे दिन? अरे नहीं, अगर मैं नहीं रहूँगा तो डीपो में सब कुछ इदर उदर बिखर जाएगा बिखरे आसंबले तुम्हें आराम करना होगा ठीक है, लेकिन मुझे बहुत चिंता हो रही है उस शाम, मिस्टर हर्ब ने छोटी रेल गाडियों को एक साथ बुलाया पता नहीं क्या बात है, मुझे नहीं पता तो सब यहां आ गए हैं न, मेरे पास एक बुरी खबर है सेटर बिमार है, काम नहीं कर सकता सेटर ज्यादा ही बिमार हो गया है, शायर कितना बुरा हुआ लेकिन दोस्तों, आखिर सेटर इतना बिमार कैसे हो गया पता नहीं, उसे तो हमारी तरह काम पर नहीं जाना पड़ता कुछ दिनों के लिए, मैं चाहता हूँ सेटर का काम आप में से कोई करे मैं तयार हूँ, सामान खीचने से तो आसान ही है ये काम मैं भी तयार हूँ, मिलकर करेंगे तो काम जल्दी हो जाएगा मैं तुमारी मदद करूँगी, मिस्टर हर्प, हम संभाल लेंगे शाबाश मेरे बच्चो, मुझे तुम पर विश्वास है ठीज हो अगला दिन, टीटी पो सेटर का काम करने के लिए आया है काम पूरा करके आराम करूँगा टीटी पो ओ गुड मॉनिंग मैंई, एक सेकिंड रुको नहीं आया, ये लो, ये रहे तुमारे डिपे तुमारा शुक्रिया टीटी पो, तुम सेटर जैसा काम कर रहे हो काम ज्यादा मुश्किल नहीं बाई, बाद में मिलेंगे बाई, बाई, मैंई टीटी पो हेलो, मेरी माल बोगी ले आओगे प्लीज जरूर, बस अभी लाया काम पूरा हुआ मैं जानता था, इतनी मुश्किल नहीं होगी जब की ले लेता हूँ सेटर किस्मत वाला है टीटी पो जी, मिस्टर हब, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ बाई और मैनी कह रहे हैं, उनके डिपे बदल गए हैं एक बार देखो कि जरा बदल गए, सच्मे, जरूर, मैं जाकर देखता हूँ टीटी पो तेजी से बर्नी और मैनी के पास पहुंचा तुम्हारे पास सच्मे, गलत बिपे आ गए, माफी चाहता हूँ, बर्नी इस सब चक्कर में मुझे देर हो गई माफी चाहता हूँ सेटर कभी गलती नहीं करता था, मैं जल्दी में हूँ, चलता हूँ अभी सेटर हमेशा जल्दी से डिपे निकाल लाता था, तो मुझे लगा यह आसान काम होगा लेकिन नहीं, बहुत मुश्किल है टीटीपो, टीटीपो दो पहर का समय, और जीनी डीपो को संभालने में लगी है इन्हें अलग रखने के बाद मेरा काम ख़त मैं जीनी हेलो, ठीक से संभाल पा रही हो हाँ, मुश्किल नहीं है, चलो अच्छा है तो तुम काम करती रहो ठीक है, बाई अच्छे से काम करना अपने डिब्बे ऐसी ही छोड़ कर चले गए काम ख़त महीं नहीं हो रहा तुम्हारा दिन अच्छा बीते सेटर आप बिलकुल सब डिब्बे छोड़ कर चले जाते है मैं भी सेटर का काम मुश्किल बनाती थी डीजल गंदे डिब्बों को ट्रेन वाश में साफ कर रहा है कितना काम है यह अपने डिब्बों को खुद क्यों नहीं साफ करते है अब मैं जल्दी से जाकर गार्डियन एक्स देखूँगा डीजल तुम्हारे डिबे इतने गंदे क्यों रहते हैं क्या डंदे तो नहीं है यह मेरे हिसाफ से तो साफ है चलो अब मैं जा रहा हूँ गार्डियन एक्स देखने मैं भी तो अपने डिब्बे बिना साफ के छोड़ देता था मिस्टर हर्ब ट्रीन प्रोड़क्शन प्लांट में है ठीयो ओ हलो मिस्टर हर्ब हलो काम में लगे हो सेटर अब कैसा है पुर्जों के आने तक उसे आराम करना होगा बाकी रेल कैसा काम कर रहे हैं सर हम बिना सेटर के सब गलबड़ा गया है काफी परिशानी है यह तो मैं जानता हूं मुझे सेटर काम पर वापस चाहिए हलो सेटर ओ कैसे हैं मिस्टर हर्ब अब पहले से बेहतर हो हाँ मेरे बिना सबको बहुत मुश्किल हो रही होगी ना सर अगर मैंने इसे सच बता दिया तो ये परिशान होगा तुम्हारे दोस्त तुम्हारी जगे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कोई परिशानी नहीं है सच कह रहे हैं आप बिल्कल चिंता की कोई बात नहीं अच्छा मैं चलता हूँ आराम करो ठीक है मुझे पूरी उमीद है मेरे बिना सब सही से काम कर रहे होंगे वाव मैं आ गया वाव यहां सब कुछ कितना साफ सुथरा लग रहा है हेलो सेटर अब तुम्हारी यहां कोई ज़रूरत नहीं है सेटर क्या हम ये काम आराम से समाल सकते हैं हाँ सही का तुमने जो पार्ट्स मंगवाए थे लाया हूँ सच में लेकिन तुमने कहा था इसमें तो वक्त लगेगा जतना सोचा था उससे जल्दी आ गए वाव यह वी ना बात प्लीज अब जल्दी से मुझे ठीक कर दो टीयो ठीक है अब ही कर देता हूँ डीपो के काम में चोटी रेयर-गाडियां रात तक लगी रही। जीनी, अब हम सो सकते हैं। अभी नहीं, बहुत से टिपे संभालने बाकी हैं। डीपो, जीनी, सारे टिपे धो दिये। अभी नहीं, बहुत से टिपे हैं जिने धोना बाकी है डीजल। यहां बहुत से बाकी हैं अब मुझसे और नहीं हो पाएगा बहुत काम कर लिया मुझसे भी जितना भी संभाल लो काम खत्म ही नहीं हो रहा सेटर इतना काम अखेले कैसे कर लेता है मैं चाहता हूं कि सेटर जल्दी वापस आ जाए मैं भी है दोस्तों देखो कौन आया है तुम ठीक होकर वापस आ गए चलो शुक्र है हाँ हो यहां का ऐसा हल कैसे चाहती हूं माफी चाहते हैं सेटर हमने बहुत कोशिश की लेकिन तुम्हारा काम बहुत मुश्किल और ज्यादा है मैं समझ सकता हूं कोई बात नहीं मैं सब ठीक कर दूँगा सबसे पहले इस तर किलने में बहुत महनत की आएगा काम पूरा हो गया तुम कमाल के हो अब सब तरीके से लग गया तुम से अच्छा कोई नहीं सेटा शुक्रिया सेटा सच कह रही हूं माफी चाहती हूं माफी चाहती हो अपने डिप पे ऐसे ही छोड़ कर चले जाने के लिए मैं भी मुझे पता था तुम्हारा काम इतना मुश्किल है माफी जाता हूँ सेटा मेख़े बात नहीं मुझे खुषीस बात किये कि तुम लुग समज तो घये ये बताओ कि तुम पर आकर उदास तो नहीं मुझे लगता है मेरा काम दुनिया का सबसे अच्छा काम है लेकिन एक बात कहूं अगर तुम मेरी मदद करो तो मेरा काम और बहतर हो जाएगा अच्छा अपसे मैं अपने टिब्बे तरीके से रख कर जाऊंगी मैं भी मैं और मैं अपने डिब्बे देने से पहले हमेशा उन स्वागत है सेटर डीजल और रोगी देखो वो रहा डीजल लेकिन वो कहां जा रहा है डीजल हाई जीनी हाई सिंग शिंग हेलो कहां जा रही हो तू रोगी से मिलने के लिए तल ही तो तुम रोगी के साarea गूमने गय थे गया था रोगी इंतजार कर रहा होगा, बाई दोस्तों, बाद में मिलता हो तुमसे, ठीक है, उसे रोगी के साथ गूमना बहुत पसंद है, हाँ शायद, रोगी, है रीजो, तुमने कल रात गार्डियन एक्स देखा, हाँ, क्या कमाल का एपिसोड था, हम है, कभी नहीं हार मानने वा अल्ट्रा, गार्डियन बीम, फायर, हाँ, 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 डीजो, जरह वहाँ देखो, हाँ, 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 ह आज का दिन तो बहुत मज़िदार था तु बताओ कल हम क्या देखेंगे क्या तुम कल जाकर सूपर्मून देखना चाहोगे सूपर्मून वो क्या होता है रोगी ऐसा बहुत कम होता है जब चांद प्रिक्ष्री के ज्यादा पास होता है वाँ क्या सच में हाँ मैंने सुना था कि तुम सूपर्मून को देखकर कुछ मांगोगी तो वो तुम्हें मिल जाएगा कितनी अची बात है उसके लिए इंतजार करना मुश्किल है यही क्या बात है तो चलो कल मिलते हैं चांद देखने के लिए मुझे बड़ा नजर आता है अरी वा बहुत मन कर रहा है मेरा भी रोगी को मिलने की खुशी में डीजल को नीद ही नहीं आ रही वहाँ जाते हुए मैं मज़िदार कहानिया सुनाओंगा और मस्ती भरे गाने भीगाऊंगा तो वो मेंधग राजकुमार बन गया सेच में वो मेंधगी क्राजकुमार बन गया क्या हम बात कर रहे हूं अच्छी लगी रोगी पईयों पर उचल उचल कर हसेगा काश सुभा अभी ही हो जाए सुपरमून को देखने के लिए सभी दोस्ते कठा हुए हाई दोस्तों आ गए हम दोनों सही समय पर आए हो तो चलो चलो अब चलते हैं कितना मज़ा आने वाला है आज हाँ यह बताओ दोस्तों क्या तुम कहानी सुनना चाहोगे हाँ जल्दी सुनाओ ना मुझे पता है अच्छी होगी किस दीज की कहानी है तो मैं सुनाता हूँ एक समय की बात है पहाड़ों पर एक खरगोश रहा करता था एक दिन मेरी तो हसी नहीं रुक रही तुम्हें बहुत अच्छी कहानी आती है डीजल यह डीजल खुश हुआ क्या तुम्हें पसंद आई रोगी रोगी मेरी खयाल से रोगी सो गया सो गया बताओ रोगी सो रहा या नाटक कर रहे हो ठीक है सर आप धहां से उत्रियेगा क्या क्या यह सच में सो गया है रोगी चलो उड़ चाओ शायद रोगी को कल बहुत काम करना पड़ा होगा शायद यहीं वचय होगी यह क्या बात हुई भला सुनो रोगी को जगाने के लिए चलो इक अच्छा सा गाना गाते हैं हाँ चीए टीटी पो टीटी पो टीटी ली टीटी टीटी पो मस्ती ली चलती चले चोटी रेल टीटी पो टीटी पो टीटी पो टीटी ली टीटी पो बढ़री बढ़ चलती चले टीटी ली टीटी ती तुम इंतना हिल क्यो रहे हो रोगी जा गय तो अरे दोस्तों मुझे सोने दो मैं इतने शोर में सो नहीं पा रहा हूँ क्या वहाँ पहुचने पर मुझे जगा दे ना तुम फिर से सोगे क्या मैं रात को देर से सोया था तो नीद आ रही है इसका ये मतलब तो नहीं कि तुम पूरे दिन सोगे वहां पहुँचवे तक मुझे एक जबकी तो लेने दो सोने दो उसे सोना ही था तो हमारे साथ आये ही क्यों क्या नहीं ये बात नहीं है रास्ता भी को कहां जा रहे हो तुम जीजल रोगी अरे नहीं ये क्या हो गया हम अगर इन पट्रियों पर गए तो लंबा चक्कर लगेगा मैं भटक गया सिर्फ तुम्हारी वज़े से मेरी वज़े से मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी रोगी ठीक है मुझे में कोई शौक नहीं है ये क्या डीजल और रोगी अपनी लडाए की वज़े से गलत रास्ते पर निकल गए टीटीपो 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 टायो तो तुम पहुंच ही गए बताओ कहा है सुपरमून दिखाई नहीं दे रहा क्या करें अचानक बादल छा गए और चान बादल में छुप गया अगर तुम थोड़ा से जल्दी आय होते तो तुमको चान दिखाई दे जाता सच में मैं नहीं देख पाया एक के बार दूसरी मुसीबत सब तमारी वज़े से हुआ है रोगी क्या मैंने क्या किया आज मैं गाना गाने और कहानिया सुनाने की तयारी करके आया था लेकिन autistic household ही रहे और इसी वज़े से हम सुपरमून नहीं देख पाये मैं भी सुपरमून देखना चाहता था और सिर्फ तुम ही नहीं हो जो कुछ तैयारियां करके आए थे अच्छा अब आपको सही ठेहराने की कोशिश बिल्कुल मत करो रुक्वाभी दिखाता हूँ यह काम क्यों नहीं कर रहां बहुत अजीब बात है मस करो बहुत हुआ मजाग मैं मजाग नहीं कर रहां मैं सच में तैयारी करके आया था अरे छोड़ो अब मैं जा रहा हूँ जा रहे हो टायो जल्बी आओ चलो चलते हैं चलो मैं डीजल और टायो वापस घर जा रहे हैं सु तुम जानते हो रोगी, रोगी के बारे में मैं कुछ नहीं सुनना चाहता इस वक्त, देखो डीजल, बात सुनू, असल में कल रात रोगी, रोगी, ओ, टायो, तुम जाग रहे हो, इतनी रात को तुम कहा गए थे, मैं कंट्री स्टेशन गया था, लेकिन क्यो गए थे तुम, तयारी करने एक बहुत ही चौकाने वाले तोहफे की, तोहफा, क्या है वो, बताओ ना, बताओ मुझे, उसके लिए तुम ही इंतजार करना होगा, वो सारी तयारियों में लगा था, इसलिए वो ज्यादा देर सो नहीं पाया, क्या सच में, इसका मतलब जो कुछ भी रोगी ने हमसे कहा, वो सब सच था, अब मुझे बुरा लग रहा है, डीजल, आसमान में देखो, आसमान, ओ, सुपर मून निकल आया, ये तो उतन ही बड़ा है, जितना रोगी ने कहा, अगर हम में कुछ मांगू, तो वो पूरा हो जाएगा, क्यों, कुछ मांगना चाहते हो तुम, हाँ, क्यों नहीं, मैं चाहता हूँ के, हम सब दोस्त एक साथ हूँ, और साथ में सुपर मून देखे, डीजल, बताओ तुमने क्या सिर्फ इतना कि मैं दोस्तों के साथ सुपर मून देखू, तो हम फिर से पहाड पर चलते हैं, हो सकता है कि सुपर मून तुम्हारी ये इच्छा पूरी कर दे, तुम्हें ऐसा लगता है, जल्दी करों चलते है, रोगी, चीटीपो, वो चले गए होंगे, डीजल, यह आवा तो दोस्तों, इतनी देर से तुम यही थे, हम वापस जाही रहे थे कि हमें सुपर मून देख गया, तो मैंने ये मांगा कि मैं इसे सब के साथ स इखूं, ये मांगा, मैंने भी इल्कुल यही मांगा जो तुमने मांगा, सुनो, डीजल, मैं पूरा दिन सोना नहीं चाहता मुझे माफ कर दो.. ऐसा मत कहो.. TAYO ने بتायat कि तुम देर रात तक किःहाने कि तयारी करते रहे और में नारáz हो गया.. मुझे माफ की माखनी चाहिए.. ये बताऊ, तुम पूरी रात तयारी क्या कर रहे थे.. बताऊ ना जल–dy बताऊ, वो क्या था.. वो था खुबसूरत आथिश बाजी लेकिन अफसोंस बारिश की वजह से उसका रेमोट खराब हो गया कोई बात नहीं कम से कम हमने सूपरमून तो एक साथ देखी लिया ना हाँ सही कहाँ चारों दोस्त साथ में खड़े होकर सूपरमून देखते रहें मैं तो भूली गया टायो टीटीपो तुमने सूपरमून से क्या मांगा तो मैंने ये मांगा कि रोगी और डीजल की फिर से दोस्ती हो जाए सच में मैंने भी हम सभी की इच्छाए पूरी हो गई हां दोस्तों एक बात बताओं मिलकर मांगते हैं कि आतिश बाजी हो जाए कि आतिश बाजी हो जाए हां शायद सूपरमून हमारी ये इच्छा भी पूरी करते हैं ये बहुत बढ़ी आइडिया है हां यही मांगते हैं ठीक है हम सब एक साथ मांगते हैं पीस सूपरमून हम चलो हमें कोशिश दोंगी शायद एक ही इच्छा पूरी होती है मेरी इच्छा पूरी हो गई सुपरमून अब ज्यादा अच्छा लग रहा है तुम्हारा बहुत शुक्रिया रोगी मैं खुश हूँ क्योंकि तुम खुश हूँ सभी दोस्तों को एक साथ सुपरमून का मज़ा लेते हुए देखकर अच्छा लग रहा है और उनकी दोस्ती को देखकर भी डीजल कुछ अलग है चूचू टाउन में एक नई सुभा की शुरुवात आज मेरी छुट्टी है तो दिन कैसे बिताऊ जीनी आ रही है यहां तो कीचड़ है जीनी डीजल गुड मॉने सॉरी मैंने देखा ने कीचड़ है वहाँ पर डीजल तुमने चैन बोच कर किया है वापस आओ मैं जल्दी में हूँ अब डीजल अगली शातानी के बारे में सोच रहा था तुमने डरा दिया मुझे टीटीपो ऐसा मत किया करो टीटीपो है एक तरफोग बिल्लू जीजल मुझे चाना है बिलते हैं दूसरों को दंग करने में बड़ा ही मजा आता है अरे वो लोगो है आज कुछ अच्छा नहीं लग रहा मुझे डीजल काम पे जा रहे हो इंडस्ट्रियल एरिया जा रहा हूँ लोगो चलो रेस लगाते देखते कौन पहले पहुंचता है रेस लगाए तो फिर चलो डीजल लोगो है दीमा कचुव मुझे मा कचुवा बोला मुझे रेकला मैं तुमसे तेज हूँ लोको अरे नहीं लोको ने अपनी रफ्तार बढ़ाई और वो पट्री से उतर गया लोको टीयो लोको को बहुत चोट लगी है क्या पता नहीं पता लगाने के लिए मुझे पूरा चकप करना होगा डीजल मुझे लगता है तुम्हें जाकर अब आराम करना चाहिए लोको मुझे माफ करतो गल्ती मेरी है टीयो मुझे ठीक कर देगा चंता मत करो डीजल उमीद है तुब जल्दी ठीक हो जाओगे बाई टीयो अब मैं चलता हूँ बाई जाओ आराम करूँ ठीक है उस शाम छोटी रेल गाड़ियां मिस्टर हर्ब के पासे कठा हुई सुनो लोको को एक नए पुर्जे की जरूरत है जब तक वो पुर्जा नहीं आता उसे वहीं रहना होगा बीचारा लोको वो बहुत डर रहा होगा काफी हैरानी की बात है क्योंकि लोको कभी मोर पर तेज नहीं दौड़ता यह दुरगटना मेरी वज़े से हुई है तुम्हारी वज़े से? हाँ मैंने उसे धीमा कच्वा पोल कर उकसाया था तो मुझे खलत साबित करने के लिए वो तेज तोड़ा खलती मेरी है होसला देखो डीजल लोको बिल्कुल ठीक हो जाएगा लेकिन आगे से ऐसी खतरनाक शतानिया नहीं करना समझे डीजल ठीक है सर ठीक है अब तुम सब लोग जाओ ठीक है उसे इतना दुखी कभी नहीं देखा ये डीजल है कल से फिर शैतानिया करने लगेगा हाँ तुमने ठीक हाँ बिल्कुल चलो सब घर चलते हैं ठीक है अगली सुभा डीजल और टीटी पो काम के लिए निकल गए ओ ये तो डीजल है अब पता चला डर पोग बिल्ली कौन है तुम तो मुझसे भी ज्यादा चिलाए तुम सच में बहुत डर गए होके जब मैंने शैतानी की थी ना मुझे माफ कर दो टीटी पो मैं तो तुम्हें हसाने की खोशिश कर रहा था हाई डीजल हाई जी नी कैसी हो काम खत्म हो गया कहीं घूमने चलोगे नहीं शुक्रिया मैं नहीं जा सकता नहीं लेकिन क्यों काम रहता है क्या मेरे जैसी शैतान रेल को घूमने का कोई हक नहीं है क्या सब ही रेल-गाडियों ने लोकों से मिलने का फैसला किया डीजिल बाहर आओ कैसे दोस्तों मुझे नहीं लगता कि मैं तुम्हारे साथ जा पाऊंगा क्या मुझे नहीं लगता कि लोकों मुझे देखके खुश होगा तुम सब मेरे बिना ही चले जाओ हाँ डीजिल हाँ हाँ दोस्तों अब कैसे हो तुम्हाँ ने बताया नया पार्ट लगने के बाद मैं फिर से दोड़ने लगूंगा ये तो अच्छी बात है लेकिन डीजिल कहां है डीजिल तुम्हारे एक्सिडिन्ट के बाद वो बहुत बदल गया है बहुत ज्यादा वो अब घूमने तक नहीं जाता है और उसने कहा कि तुम उसे नहीं देखना चाहोगे इसलिए वो नहीं आया सच में डीजिल तुम्हारे गिरने की वज़े खुद को मानता है तो ये बात है पर मुझे अच्छा लगता है कि डीजिल शरारते करता है हो सुनो दोस्तों मेरे पास एक आइडिया है जिससे डीजिल को अच्छा मैसूस होगा हो क्या आइडिया है अगले दिन छोटी रेल गाड़ियां डीजिल को खदान में ले गई हम पहुच गए हम खदान में क्या करने आए हैं डीजिल याद है तुम मुझे पहली पार खदान दिखाने के लिए लाए थे मैं तुम्हें हमेशा से उसके लिए शुक्रिया कहना चाहती थी शुक्रिया मुझे उस दिन मजा आया था वाव इस तरफ चलना है ठीक है हम यह एक्स्प्रेस्ट्रेन यहां क्या कर रही है हम मुझे लगता है कि सिंग सिंग को दूसरी माल गाड़ियों से दोस्ती करने में मुश्किल होगी सिंग सिंग सुनो तुम यही पर रुको यहां पर यहां क्यों अभी पता चल जाएगा डीजल देखो क्या हाल हो गया मेरा यह दोस्तों देखो यह सिंग सिंग है अरे डीजल तुम्हारी शैतानी से तुम्हारी दोस्त को चोप लग सकती थी क्या तुम ठीक हो हां हां मैं ठीक हो इस शैतान डीजल की जखा चलो हम तुम्हें खदान घुमा लाते हैं वाव सची बिलकुल बस तुम हमारे साथ साथ चलो ठीक है मैं भी आ रहा हूँ मैं जानती हूँ तुमने वो शैतानी क्यों की थी ताकि वहां मेरी सबसे दोस्ती हो जाए थैंक यू डीजल कोई बात नहीं ठीक है अब हमें दूसरी जगह जाना है दूसरी जगह चोटी रेल काड़ियां डीजल को चुचु टाउन के औरिटोरियम में ले गई डीजल तुम्हें याद है पिछली बार यहां क्या हुआ था याद है जीनियोर मेरी लडाई हो गई थी अब तक शुरू भी हो गई होगी अरे नहीं कोई जगह खाली है को जगह खाली है आगे से देखने कि आज मेरी बारी है नहीं तुम्हें याद नहीं इस बार मेरी बारी है नहीं मुझे याद नहीं जूट मत बोलो तुम दोनों भी अजीव हो छोटे बच्चों की तरह लड़ रहे हो उस चगह के लिए चीची पो मुझे माफ कर दो कुई बात नहीं मैं भी अपना सोच रहा था माफ कर दो ये बात अच्छी दोस्तों को ऐसे ही रहना चाहिए इसी विए सबसे आगे वाली लाइन मैं ले लेता हूँ जीजल उसे समझना मुश्किल है जीनी क्या हम दोनों साथ साथ यहीं से फिल्म देखे ठीक है तुम्हारी वज़े से डीजल मेरी और चिटीपो की लड़ाए खत्म हुई तुम्हारा बहुत शुक्रिया डीजल अब मुझे सुनकर खुशी हुई एक बात बताओं तुम हसते हुए और शरारते करते हुए अच्छे लगते हो ठीक कहा जब तुम हमारे साथ शरारते नहीं करते तो बोर्यत होती है तुम्हारा शुक्रिया दोस्तो सुनकर अच्छा लग रहा है सुनो मौसम बहुत अच्छा है बाहर घूमने और खिलने चले अच्छा है छोटी रेल गाड़ियां समुद्र के केनारे जा रही है अचानक क्या हुआ आस्मान में काले बादल चा गए ऐसा रखता है बारिश होगी पापस चाहिए मुझे घूमने के लिए कहना ही नहीं चाहिए था मुझे माफ कर दो दोस्तो कोई बात नहीं जीसल दोस्तो एक आइडिया है हम गाना गाते हैं कौन सा गाना याद नहीं वो प्यारा गाना जो तुमने सिखाया था जब पिछली बार घूमने गए थे ओ सही कहा उस दिन भी ऐसे बरसात हो रही थी मुझे याद है तुम्हारी साथ गाना गातर बहुत मजा आया था उसे ही दुबारा गाते हैं हुँं हुँआ दपるपरसी दप दप्रपरसी दप दपरसी भी मुझे हं पर चंचम परसी चंचम परसी चंचम stratवी हं पर जुए गए एक पदम dois बदम जद्रती जय जए हम मिलके मना ए मोट जब थी बरसी भी तुम दए हम पर जब छोटी रेल गाड़ियां हसते गाते जा रही थी तब ही सूरज निकलाया मुझे बहुत अच्छा लग रहा है डीजल हो हाई दोस्तों लोको क्या अब तुम पूरी तरह से ठीक हो बिल्कुल एक नए इंजन जैसा मैं बहुत कुछ हूँ मुझे तुम्हारी बहुत चिंत हो रही थी डीजल उस बारे में टीयों ने कुछ बता है मुझे ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि में रेगुलर चेक अप नहीं करवा रहा था क्या मतलब इसमें मेरी कोई गर्थी नहीं थी मैं ऐसे ही खुद को दोशी मान रहा था सॉरी डीजल अब ही बताता हूँ तुमको अपने दोस्तों की बजह से डीजल फिर से हस्मों को और शरारती हो गया है लेकिन आगे से खतरनाक शरारते मत करना डीजल अपना काम पूरा करने के बाद जीनी चुचु शहर में लौट आई है सुनो जीनी तुम जानती हो मैंने एक नई शांदार जगा देखी है मैं आज जील के पास से गुजर रहा था और वहां दोनों तरफ फूलों वाले पेड़ों की कतारे थी सभी के सभी फूल खेले हुए थे इसलिए लग रहा था जैसे वो फूलों की सुरंग हो वाँ शांदार मुझे भी फूचके देखनी है तुम्हें जल्दी जाना चाहिए इससे पहले की रात हो जाए मैं जरूर जाओंगी बताने के लिए शुक्रिया अरे कोई बात नहीं आज जीनी की छुट्टी है और वो फूलों को देखने जा रही है बस मैं जल्दी से पहुंचा जीनी हलो जीनी हाय है बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलकर तुम सब कहा जा रहे हो चूचु शहर जा रहे है हम चूचू शहर हां मैंने सब को बताया कि तुम्हारा शहर कितना अच्छा है इसलिए सब उसे देखना चाहते हैं सुनो जीनी क्या तुम्हें कुछ काम है नहीं आज मेरी चुट्टी है वा सच में तो क्या तुम हम सब को चूचू शहर घुमा सकती हो वा प्लीज हमें भी मां आज़ी मंः टुम्हें नहीं तुम्हें ज़ी इंपहारा दोस्तों चूचूटाउन अच्छे से दिखाऊंगी क्या बात है बहुत बहुत शुक्रिया जीनी ने छोटी बसों को सेर करवाई और उन्हें पूरा शेहर दिखाया कितनी अच्छी जगा है यह जरून डीजल का घर होगा यह तो बहुत बढ़िया है तुम्हारे साथ गूमकर बहुत मज़ा आया जीनी शुक्रिया कोई बात नहीं त्यान से घर जाना ठीक है तुम से जल्दी मिलते हैं अब मैं फूल देखने जा सकती हो शुक्र है कि अभी भी रोष्णी है जीनी कैसी है तुम से एक साथ बिल्कुल हमें भी रास्ते में टायों मिला था उसने कहा कि तुमने उसे शेहर की सेर कराई इसलिए हमने सोचा कि तुम हमें भी शेहर घुमा के लाओगी इस समें वैसे हम भी छोडी बसों के साथ आना च जरूर पूरा शहर दिखाऊंगी वाँ शुक्रिया जीनी जब तक जीनी ने उन सब को सेर करवाई सूरज डूबने लगा था चुचु टाउन का माल का है शुक्रिया जीनी बाई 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 दोस्तों अंधेरा होने लगा है लगता है मैं फूल नहीं देख पाऊंगी अरे नहीं जीनी हेलो हाँ हेलो आज टीवी पर गार्डियन एक्स आएगा हाँ याद आया आज आएगा हाँ मज़ा आएगा आज गार्डियन एक्स की उस बदमाश के साथ आखरी लड़ाई होगी पसे हैगा जल्दी चलो टीटीपो हाँ साथ में देखेंगे हम है नाहार देवाले गार्डियन एक्स ओ जी कहिए अच्छानक कुछ काम आ गया है इसलिए तुम्हें अभी जाना पड़ेगा क्या बिलकुल अभी हाँ मुझे तुम्हारी तुर्ण ज़रूरत है मैं अभी आया क्या तुम्हें फिर से काम पर जाना है हाँ हाँ मेरा बहुत मन था देखने का लेकिन मैं क्या करूँ उसे कितने दिनों से इश्यो का इंतजार था उसकी जगा लेने का सोचना भी मत पहले ही तुम शेहर दिखाने के चक्कर में फूल नहीं देख पाई हाँ लेकिन टिटीपो अपना मन पसंद हीरो गार्डियन एक्स को नहीं देख पाएगा लेकिन गार्डियन एक्स तो तुम्हें भी बहुत पसंद है लेकिन टिटीपो कितना उदास लग रहा है तुम जाओगी वो खुश हो जाएगा नहीं, ऐसा मत कर रोख जाओ टीटी पो, रोख जाओ क्या? तुम्हारी चके मैं चले जाओगी तुम गार्डियन एक्स देखो क्या? सच में? हाँ, मैं बाद में देख लूँगी तुम कबसे इंतजार कर रहे थे? ओ, शुक्रिया जीनी कोई बात नहीं, तुम शो का मजा लो बाद में मिलते हो ठीक है, बाद में मिलते हैं जीनी फिर से शुक्रिया आखरी स्टेशन आ गया सभी को बाई-बाई आज मेरा दिन नहीं था ना फूल देखें और ना ही शो अगली सुभाष शुरू हो चुकी है और जीनी अपने काम पर जा रही कैसी हो जीनी? ओ, हेलो पर्नी तुम वो सुन्दर फूल देखकर आई? अब ही नहीं, समय नहीं मिल पाया अरे नहीं, ये अच्छा नहीं हुआ अनुमान है कि आज राद बरसात होगी और अगर बरसात हुई तो सारे फूल गिर जाएंगे सच में गिर जाएंगे? मुझे चल्दी जाना चाहिए शुक्रिये बर्नी अरे कोई बात नहीं, अच्छा, मैं अब इस तरफ जा रहा हूँ फूल देखने जरूर जाना, जीनी आज मैं जरूर जाओंगी, चाहिए कुछ भी हो जाए बाल-बाल बची, भारी सामान के साथ इतनी तेज नहीं जाना चाहिए सबको बाई-बाई तो अब मैं चलती हूँ अग्सिजिंट उमीद है, इसे ज्यादा चोट नहीं आई होगी लेकिन अब मैं क्या करूँ, मैं निकल भी नहीं पाऊँगी चिटीपो, चिटीपो बताओ आज कहां गूमने चले हूँ चलो, अम्यूस्मेंट बाग चलते हैं सब इसमें तो बड़ा मज़ा आएगा ओ, सुनो दोस्तों, जरह वहाँ पर देखो ब्रेकिंग न्यूज, एक माल गाड़ी पट्री से उतर कर पलट गई है लेकिन अब उस माल गाड़ी को खींच कर ठीक होने के लिए ले जाया गया है लेकिन पट्री पर चट्टाने बिखर गई हैं, जिससे रेल गाड़ी का आना जाना रुपया है अरे, वो देखों जीनी देखतना की वज़़े से वो भी भेस गई है आओ दोस्तों चले, देखते हैं शायल हम में से कोई उसकी मदद कर पाए मैं जाना चाहती हूँ, लेकिन कैसे जाओं जीनी, मुझे मीटिंग के लिए देर हो जाएगी कोई और दूसरा रास्ता नहीं है पट्रियों पर चट्टाने है, मैं नहीं चल सकती, माफी चाहती हूँ जीनी, तुम ठीट तो हो ना तुमें जोट्टों नहीं आए न, लेकिन तुम सब यहां क्या कर रहे हो हमने तुमें न्यूस में देखा, इसलिए फट फट यहां चले आए तुम्हारी मदद करने के लिए, ओ शुक्रिया मदद कैसे करोगे, हाँ, मुझे पता है, मेरे याथ्रियों को क्या तुम अगले स्टेशन तक पहुंचा दोगे, अगली स्टेशन तक, हाँ, अगर तुम उन्हें वहां उतार दोगे, तो दूसरी रेल-गाडी उन्हें वहां से आगे ले जाएगी, हाँ, हम बज़ा चली आईए, चली आईए, चली आईए, शुक्र है, जेनी, तुम ठीक हो न, ओ, मिस्टर हब, छोटी बस है, मेरे याथ्रियों को अगले स्टेशन पहुंचा कर मेरी मदद कर रही है, बहुत अच्छी बात है, और वहां टीटी पो उनका इंतजार कर रहा होगा, सच में, ट निकल पड़ा है, उसने कहा के तुम्हें मदद की जरूरत है, चलो चले, बढ़िया, हाँ, शुक्र है, सब ठीक हो गया, हाँ, जरा सुनो, लिफ्ट, माफ करना, लेकिन मैं कब जा सकती हूँ, मुझे नहीं पता, मैं अकेला काम कर रहा हूँ, तो मुझे इसमें पूरी रा सब्सक्राणिया भसी है, कितना वप्तार ले रहा है, कहां पास गए, लगता है, अब मैं पूल नहीं देख पाऊंगी, जीनी, हम आ गए, हाँ, हाँ, मैक्स, ही जीनी, हमने तुम्हें न्यूस पर देखा, जल्दी से अपना काम खत्म करके तुम्हारे पास चले आए, बता है, आज मैं खिले हुए फूल देखना चाहती थी, लेकि नहीं देख पाऊंगी, अगर नहीं गई तो इस बार नहीं देख पाऊंगी, चिंता नहीं, जब है हम तो क्या है गम, क्या, सब मिलकर करेंगे, तो होगा सारा काम जल्दी खतम, बस अब तुम देखो हमारा कमाल, तुम सब की मदद से हमने पट्रियां जल्दी साफ कर ली, शुक्रिया, जीनी, काम पूरा हो गया, वाह, इतनी चल्दी, सब ठीक रहा ना, बिलकुल, सबी छोडी बसों ने लोगों को जल्दी स्टेशन पहुचा दिया, तो मेरा गाम जल्दी तुम जल्दी पहुचा दिय हो गया, सुनकर अच्छा लगा, सबने मिलकर मेरी मदद की, हमेशा करेंगे, बिछली बार तुमने जो मेरे ले किया, मैं कभी नहीं भूल सकता, हम भी कभी नहीं भूलेंगे, जब भी तुम परशान होगी, हम तो बार साथ हमेशा होंगे, देखो, अधेरा होने वाला है, जीनी, जल्दी से भूले को देखाओ, छीक है, मैं भी जाती हूँ, क्या हुआ, मुझे एक अच्छा आइडिया आला है, इतनी संदर फूल खिले है, ये जगा तो पता भी नहीं थी, हमेशा हो, सब के साथ देखने में ज्यादा मसाता है, है ना, छीक कहा, खुश होना उनकी मदद करें, और उसकी बाद तो फूल भी देख पई, मैं मानती हूँ, दोस्तों के साथ ज्यादा मसाता है, अब आगे से मेरी दोस्तों को जब भी ज़रुरत होगी, मैं उनकी मदद करूंगी, कितना सुन्दर है, जीनी का दिल भी उतना ही अच्छा है, जितने ये खिले हुए फूल, माफ कर दो, एरिक, छोटी रेल गाड़ियां गोल चकर परेकठा हुई है, हलो दोस्तों, हाई एरिक, हलो, तुम्हें एक नई बात पता चली, कुछ दिनों के बाद, हमारे प्लांट में एक फेस्टिवल होने वाला है, मेरा तो सुनकर ही दिल आतिश बाजियां होगी, आतिश बाजी होगी, मज़ा आएगा, हाँ, तो क्या वहाँ हम सब एक साथ चलें, हाँ, ज्यादा मज़ा आएगा, हाँ, चलो, अब में चलता हूँ, याद रखना तुम लोग, ठीक है, एरिक कितना खुश है, हाँ, सच में, आखिरकार फेस्टि आने को कहा, हलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ, तुम्हारा ही इंतुजार था, चलो, चले, तुम्हें मेरे बिना ही जाना होगा, क्या, पर क्यों, बताओ न, मेरी अचानक ड्यूटी लग गई है, ये तो बहुत बुरा हुआ, उमीद है, तुम लोग मज़े करोगे, मज़े आएंगे, चलो, जल्दी चलते हैं, टीजल, नहीं एरिक, हम तुम्हारे बिना नहीं जा सकते हैं, हाँ एरिक, तुम्हारे बिना मज़ा नहीं आएगा, ऐसा कहने के लिए बहुत शुक्रिया, अब जाना होगा, चलो, बाद में मिलता हूँ, हाँ, द्यान से काम करना, मैं भी जाना चाहता था, आज हम जब को एक साथ चुट्टी मिली और हम यहां पर खड़े हुए हैं, क्या करें, कुछ और करने का सोचते हैं, सुनो दोस्तों, एक बार, वहां चल कर तो देखते हैं, कि आखर वहां है क्या-क्या, नहीं, अगर एरिक को पता चलेगा तो पोड़ी देर देखना है तो, इतना मत सोचो, आओ चलते हैं चल्दी से, चोटी रेल गाडियां प्रोड़क्शन प्लांट पहुच गए, जहां फेस्टिवल चल रहा है, यहां ट्रेन पेंटिंग भी हो रही है, मैं तो काड़ी नेक्स की तस्वीर बनवाऊंगा, कोई चलो वहां चल कर देखते हैं, सुनो दोस्तों, हम यहां थोड़ी ही तेर देर आए हैं, मेरे लिए रुको, वाँ, बढ़ लोगी, कितनी अची जगे हैं, तुम और मैं, यूही हम मिलकर चले, हमारी दोस्ती है सबसे प्यारी, तारो जैसे चंके यारी, यह दोस्ती है प्या अगले दिन की शुरुवात, कल माजा तो बहुत आया, लेकिन मुझे बुरा लग रहा है, हम एरिक के बिना चले गए, मुझे भी, हाँ, आज सुबह वो मुझसे मिला भी था, हाँ एरिक, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, लोको, उसका मूट बहुत खराब लग र क्योंकि वो फेस्टिवल नहीं जा पाया, इसलिए, अब हम क्या करें, कोई तो तरीका होगा, जो सेरे का मूट ठीक हो जाए, हाँ, उस रात काम के बाद, छोटी रेल गाडियां, एरिक को समुद्र किनारे ले गए, एरिक, बाहर आकर अच्छा लग रहा है, ना, यहां आक अच्छा लग रहा है, लेकिन हम यहां पर आये क्यों हैं, क्योंकि हम फेस्टिवल नहीं जा पाये, तो हमें लगा आज रात कहीं घुमने चलते हैं, अच्छा यह बात है, वाँ, आस्मान में देखो, तूटे हुए तारे, वाँ, एक वहां पर भी है, हाँ, एक वहां पर जल्दी, हाँ, सुनो दोस्तों, तारे देखना बंद करके गार्डियन एक्स देखते हैं, वाँ, कितना अच्छा एडिया है, आज का एपिसूर बहुत ही शांदाल होगा, चलो जल्दी चलते हैं, रेक, हाँ, छोटी रेल गारियां औरिटोरियम में पहुँच गई, कुछ मुझसे और इतिजार नहीं हो रहा, मुझसे भी, और उन्हीं में से एक था वो फेस्टिवल, जो ट्रेन प्रोड़क्शन प्लांट में हुआ, जी हाँ, बिल्कुल, आईए उस फेस्टिवल के कुछ दिरिश्य देखें, आपका स्वागत है, आज मैं शामिल हुई हूँ, ट्रेन प्रोड़क्शन प्लांट के फेस्टिवल में, अरे नहीं है तो, ट्रेन प्रोड़क्शन प्लांट का फेस्टिवल दिखा रहे हैं, जैसे क्या आप लेख सकते हैं, यहाँ बच्चे बड़े, सभी के लिए पुछ न कुछ है, हम टीवी पर है, डीजल, कुछ करो, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है कोई मदद करो आप दीजल को बहुत दर्द हो रही है अब हम क्या करें क्या हुआ तुम्हें डीजल मुझे नहीं पता है नहीं मालूम मुझे टीयों के पास ले चलो ठीक है मैं तुम हमाले जलता हूँ गार्डियन एक्स डीजल जल्दी मेरे साथ जुड़ जाओ अब मुझे लग रहा है कि मैं ठीक हूँ क्या पर तुम तो दर्द से करा रहे थे अब अब मैं ठीक हूँ देखो गार्डियन एक्स चलो टीवी देखें डीजल की तब यह तो ब तिटी पो टीटी पो अच्छा दोस्तों मुझे लगता है मुझे चलना चाहिए अभी से मुझे जाकर कुछ काम करना है बाए दोस्तों ठीक है गुड़ नाइट एरेक कि लगता है उसे खुश करने का हमारा फ्लान काम्याब नहीं हुआ नहीं हूँ वह उदास है क्यों कि φेस्टिवल नहीं जा पाया क्यों नहीं हम एरेक के लिए एकập बहुत बढ़िया प्रोग्राम रखें एरेक लिएमले क्रया हम अपने शहर में ही बहुत बढ़िया करते हैं वो बहुत अच्छा एडिया है एरिक को ये बहुत अच्छा लगेगा बिल्कुल तो ठीक है कल सुबा से ही तयारियां शुरू करते हैं अगले दिन छोटी रेल गारियां फेस्टिवल की तयारियों में जुट कोई हमें जल्दी करनी होगी एंडी हम अपने शहर में पो ने ट्रेन पेंटिंग में हिस्सा लेने के लिए एंडी से बात की जीनी और लो को फिक्स और लिफ्ट को गाने के लिए कह रहे हैं और डीजल प्रोडक्शन प्लांट में गया है ठेयों के पास तुम्हें कल आतिश बाजी करनी है हाँ और एरिक को मग बताना ठीक है और एरिक को मैं ना बताओं ओ सॉरी मुझसे ये नहीं होगा कल मुझे कुछ और करना है सच में आज एरिक के स्पेशल फेस्टिवल का दिन है वाँ कितना अचे बशामत है लेकिन अफसोस है फेस्टि कोई बात नहीं हमने इतनी तयारी की है एरिक को उसकी कम नहीं खालेगी हाँ जीनी सही कहा हाँ दोस्तो हो औरogen आ हमें पता है है तुम अदास थे क्यूंकि तुम जा पाए मेरे लिए क्या और एरिक हम आधी हाँ तोने जो करिए तुम सब जब तुमने कहा कि नहीं जाओगे तो हम भी तुम्हारे बिना नहीं जाना चाहते हैं पर हमारा मन कर रहा था इसलिए यह बात है असल में दोस्तों मुझे भी कुछ बताना है असल में मैं भी फेस्टिवल गया था उस रात जब मैं काम से लौट रहा था मुझे सबको लेकर आना चाहिए यहां क्या नजारा है कितने संदर है थोड़ी देख लेता हूं और फिर मैं तुम्हारे बारे में भूल ही गया मैं माफी चाहता हूं मेरे दोस्तों एरिक तुम हमारे बिना गुमने चले गया यह ठीक नहीं किया लेकिन डीजल हमने भी तो व लेकिन हमने फिर भी फेस्टिवल तो देख ही लिया इस बार हम सब मिलकर मौज मस्ती करेंगे जरूर करेंगे मैं चाहता हूं कि मुझ पर सबसे अच्छा डिजाइन बना दो तुम ठीक है हो जाएगा क्या तुम्हें क्यों रहे हो तुम्हें तुम्हें ये सब पसंद आया असल में मैंने भी कुछ तयार किया है हाई क्या तुम्हें मज़ा आया तुम्हें तो कुछ और काम था ना बिल्कुल था एरिक के साथ था क्या एरिक के साथ हां मैंने टीयो से कहा था अगर वो कुछ आतिश बाजी कर सके तो आधिश बंप ना लेकिन डीजल भी तो के पास इसी काम के लिए गया था पहले एरिक क्रीम मेरे पास ऊसी काम के लिए आया तो मैं अजीव लगा तुम्हारे बिना आतिश बाजी देखकर मुझे बहुत बुरा लग रहा था वाट कि सोचा तो हमने भी था आध बातरं ठीक है तो आजाओ सब अब शोर शुरू करते हैं वाँ बहुत बढ़िया बहुत जादा क्योंकि यह हम साथ में देख रहे हैं सच में एरिक और दूसरी छोटे रेल गाड़ियों को अब पता है कि उन्हें एक दूसरे का कितना ध्यान रहता है लोको एक अच्छी मालगाड़ी लोको सामान लेकर जा रहा है कितना अच्छा दिन है यह कौन है चल कर देखता हूं अरे वाँ ये कितनी लंबी माल गाड़ी है ये तो खत्म ही नहीं हो रही है वाँ टोनी सर हाई गुड मॉर्निंग हाई लोकू कैसे हो कमाल की बात है कि आप इतने सारे डब्बे खीच लेते हैं सर अरे ये तो कुछ भी नहीं है मैं भी आपकी जितने ही माल बोगी खीचना च आप सच कह रहे हैं बाद में मिलते हैं लोको बाए काम करने के बाद लोको वापस शेहर लोट रहा है बहुत काम है है स्वागे थे तुम्हारा है तेंक्स तुम्हारे पास इतनी माल भोग्या क्यों है Mr. Herb ने तयार रखने के लिए लिए बहुत सारा सामान ले जाना है वा इतनी सारी बोगिया एक साथ कौन खीचेगा इन है इस बात का मुझे तो नहीं पता तुम्हें क्या लगता है वो मुझे भेजेंगे चू चू टाउन की सबसे ताकतवर माल गाड़ी इतना भी मत बनो लोगों को भी भेजा जा सकता है मैं मैं मजाक मत करो सेंटर मैं मजाक नहीं कर दा हाँ हॉआ पता नहीं उन माल बोगियों को कर कौन ले कर जाएगा काश मुझे मौका मिल जाए थी हॉआ लोको ने सपना देखा कि वो डिब्बों की कभी खत्म ना होने वाली लाइन लेकर जा रहा है तायो खड़ा है तायो हलो लोको हलो वाव कितने सारे टपे सबसे ज्यादा डिब्बे खींच कर ले जाने वाली एक माल गाड़ी आजकल चर्चा में है डिब्बो की इतनी लबी लाइन देख कर सब हैरान है शाबाइट लोको तुम सकते अच्छे हो लोको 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 मैं सपना देख रहा था लोको क्या तुम जाग गए जी मिस्टर हब तुम जल्दी से मेरे पास आ जाओ जी सर कही मुझे मुझे पता था मैं ही आऊँगा हेलो दोस्तों हेलो लोको तुम सब यहां क्या कर रहे हो मिस्टर हब ने मुझे बुलाया है शायद वो चाहते हैं कि सारे डिबे लेकर मैं ही जाऊं। सारे डिबे? मिस्टर हब ने बढ़नी और मुझे भी बुलाया है। तुम्हें किसी और काम के लिए बुलाया होगा? पता नहीं क्या बात है। अच्छा, आ गए तुम सब। मैंने तुम सबको एक साथ काम करने के लिए बुलाया है। एक साथ काम? बल्कुल ठीक, माल बोगया ज्यादा है, तुम चारों मिलकर उन्हें एक साथ खिंचोगे। क्या? सामानित ज्यादा है कि ले जाने के लिए कई मालगाडियों को जाना पड़ेगा। ओ अच्छा, इसमें तो बहुत मज़ा आएगा, जल्दी करो, ज्यादा समय नहीं है, जल्दी चले जाओ, जी सर, मैं अकेले जाना चाहता था, मैं पहली बार एक साल सामान खीचूंगा, मैं तो बहुत ही खुश हूँ, मैं भी, माल बोगी लगवाने के लिए छोटी रेल गा मैं ही आगे रहूँगा, क्योंकि मैं ताकतवर हूँ, बिल्कुल नहीं, मेरे जैसी बहादूर रेल को ही आगे होना चाहिए, नहीं, मैं ही आगे रहूँगा, बिल्कुल नहीं, आगे मैं ही रहूँगा, सुनो तुम दोनों, आपस में जगड़ों मत, इस समस्या को कैसे आइडिया सुनो दोस्तों यूना बारी-बारी से कर ले क्या पहले जाते हुए मैंनी आगे चले क्योंकि वो रास्ता अच्छे से जानता है और वापेश आते हुए डीजल आगे चले आ ठीक आइडिया अच्छा है वाकर ही अच्छा आइडिया है अरे चोड़ो टिटीपो टिटीपो बहुत मज़ा आ रहा है हां मज़ा ही आ गया साथ में मिलकर काम करने का मज़ा ही अलग है मुझे तो कोई मज़ा वजा नहीं आ रहा है इसमें डीजल का मूड अभी भराब है आइडिया उसे मस्ती भरे गाने गाना पसंद है सुनो दोस्तों हम सब मिलकर गाना गाते है मैं नहीं गाना चाहता खुदी गालो तुम लोग अरे गावना देखना इसमें बहुत मज़ा आएगा अपना दाया हाथ रखो दोस्त के दाय कंदे पर एक दो ती चल दो मनाओ और चलती जाओ चुचुचुचे है अच्छा के आओ हाथ मिलाओ और मिलकर चलते जाओ सब मिलकर चक्का चक्का तेज चले हम सब हैं छोटी छोटी रे वह डीजर तुम तो गाना नहीं चाहते थे क्योंकि यह गाना मुझे बहुत पसंद है इसलिए सच में सुना दोस्तोब एक बार और गाने को तयार हो सब ठीक है चलो चले सब मिलकर चकछग चकचचुचुच अब पहुंचने में कितना वक्त लगेगा ज्यादा वक्त नहीं लगेगा बर्नी टिक है बर्णी, तुम ठीक तो हो ना, बर्णी बहुत थक गया है, उसकी मदद कैसे करूं, आइडिया, सुनो मैनी, यहां से दाई तरफ चलो, लेकिन क्यों, वो रास्ता तो बहुत ही लंबा बड़ेगा, वहां एक जगा है, जो मुझे देखनी है, मुझे बहुत अच्छा लगेग ओ, ठीक है, क्यों नहीं, लंबे रास्ते से जा रहे हैं, लेकिन मैं तो अभी से ठक गया हूँ, ठीक है, ताई तरफ से चलते हैं, चलो चले, बर्णी, बराबर में देखो, बराबर में, वाव, कितना सुन्दर है, इन फूलों ने मुझ में ताकत भर दी है, अच्छा, तो लोको, तुम यहां से बर्णी की वज़े से निकलना चाहते थे, क्या ये बात सच है, लोको? मैं समझ गया था तुम ठक गये हो, तो मुझे लगा तुम्हें यह सब देखकर अच्छा लगेगा, शुक्रिया लोको, तुमने मेरे बारे में इतना सोचा, कोई बात नहीं, जोश से भरपूर, छोटी रेल गाडियां चलती रहें, यहां तो खुले मैदान है, मैनी को जानदरों से डर लगता है, मैनी, हो सकता है यहां बेड़ देखने को मिल जाएं, ओ, क्या, बेड़ दिखेंगे? अरे मैनी, तभी तो मैं कह रहा था कि मुझे सबसे आगे रहने दो, कुछ नहीं होगा, क्योंकि हम तीनों तुमारे साथ हैं, उम्मीद करता हूँ, घबराओ मत, यहां आगे कौन है, यहां, इतनी सारी भेड, मैं आगे नहीं जा पाऊंगा, डर रहा हूँ, तुम अचानक रुकोगे तो हम सब के सब गिर जाएंगे, लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है, आइडिया, इन भेडों को दूर भगा देते हैं, अपने हॉन एक साथ बजा कर, हां, हॉन बजाओ, साही कह, कोशिश करते हैं, चलो, तैयार, चलो, बजाओ, काम बन गया, शुक्रिया लोको, कोई बात नहीं, छोटी रेल गाड़ियां बंदरगाह पहंच गई, हाई गुरी, हम सामान लेने आए हैं, हालो, वाउ, माल बोग्यों के इतनी लंबी लाइन लाए हो, कमाल कर दिया तुमने, ठीक है, लोडिंग के लिए तयार हो लिए, जाओ साब, तयार है, ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा, और ये रखा आखरी, अब तुम जा सकते हो, शुक्रिया क्रेने, अब डीजल की बार ही हाँ आगे चलने की, हाँ ठीक है डीजल, अब तुम आगे आओ, असल में, मुझे लगता है के लोको को आगे चलना चाहिए अब क्या अगर लोको नहीं होता तो हम यहां तक पहुंची नहीं पाते लोको को पता था कि मेरा मूट खराब है तो उसने गाना गाने के लिए कहा हां इसने लंबा रास्ता लेने को कहा क्योंकि मुझे फूल पसंद है और लोको की वज़े से हम लोक दुरगटना से बच गए जैसा डीजल ने कहा लोको को आगे चलना चाहिए हम सब को यह दखता है ओ तैंक यू मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा मेरा वादा है इतने सारे सामान के साथ छोटी मालगाडियां आगे बढ़ रही हैं ओ इतनी लंबी मालगाडी पता नहीं कौन है यह तो बहुत सारी माल बोगी है वो हलो दोस्तों यह जायो विश्वास नहीं होता तुम इतना सामान खीच रहे हो तुम सब कमाल के हो क्योंकि हम साथ मिलकर काम कर रहे हैं, इसलिए कोई परिशारी नहीं, है ना दोस्तों? बिलको ठीक हेलो बच्चों, कैसे हो? हेलो टोटी सी सर लोको, तुम्हें सबसे आगे देखकर अच्छा लगा, तुम कमाल के हो ठीक कहा, लोको तो कमाल का है मैंने कहा था, एक दिन तुम भी ज्यादा माल बोग्यां खीचोगे हैं ना हाँ बहुत बढ़िया बच्चे, चलो, फिर मिलते हैं बाई वाँ, मेरा सपना सच हो गया अपने दोस्तों के साथ मिलकर काम करके लोको बहुत खुश था अभी बहुत कुछ करना है लोको डीजल के लिए एक खास दिन जुचु शेहर में बर्फ बारी हो रही है वाँ, बर्फ किर रही है हाई टीजल हाई टीडी पो, मेरी क्रिस्मस मेरी क्रिस्मस, कल हम सब क्रिस्मस मनाएंगे ये पता नहीं कल मुझे क्या तोफ़ा मिलेगा तोफ़ा? तुम्हे कोई तोफ़ा मिलेगा भी तुम कहना क्या चाहते हो? ये तो सब ही जानते हैं सिर्फ अच्छी रेल गाडियों को तोफ़े मिलते हैं क्या बोले? मुझे जाना है बात में मिलते हैं टीजल रुको जरा यह मजाग की बात नहीं है टीटीपो डीजल जी मिस्टर हब याद है ना आज तुम्हें जांच के लिए जाना है जी सर तो अभी जाओ और इस काम को भी निपटा दो जी सर डीजल अपनी जांच करवाने के लिए प्रोडक्शन आज तो उसे लगता है कि मुझे कोई प्रेजेंट ही नहीं मिलेगा है उसे क्या पता है हेलो टीजल क्या तुम नहीं हो नहीं मेरे हिसाफ से इतना ही साफ रहना चाहिए ऐख लगो सोरी टीजल आँ डरा दियो तुमने तुम होटल को बिल्लू डीजल तंग करना बंद करो शायद मुझे सच में प्रेजेंट नहीं मिलेगा ओ कैसे हो टियो तुम आ गए डीजल आज तुम कुछ उदास से लग रहे हो वह इसलिए क्योंकि मुझे लगता है कि मुझे प्रेजेंट नहीं मिलेगा हां क्यों इस साल मैंने अच्छे काम नहीं किये ना इसलिए ऐसी बात नहीं है इसकी इतनी चिंता मत करो डीजल ठीक है जांच के बाद डीजल वापस चूचू शेहर जा रहा है यह अजीब से आवाज कैसी है यह तो रेल गाड़ी जैसी लग रही है पर यह तो उड़ रही है विश्वास नहीं हो था यह नीचे आ रही है चलकर देखता हूँ कि खराब हो गया इसको ठीक करने में समय लगेगा अब क्या करें माफ कीजिएगा आप अभी आसमान में उड़ रहे थे देखा मैंने लगता है हम पकड़े गए देखो अभी चाहता हूँ लेकिन हमारी मदद कर दोगे क्या कहा मदद हमारा एंजिन खराब हो गया है क्या त मैं आपकी मदद करता हूँ मैंने जोड़ लिया अब आप बैठ जाये शुक्रिया ठीक है अब हम चलते हैं डीजल ठीक है हम चलते हैं पर आपको मेरा नाम कैसे पता चला सर पता करने के हमारे तरीके हैं कंड़क्टर के बताय हुए रास्ते पर चलते चलते वो एक घने जंगल में पहुच गए यह कौन सी जगा है मैं यहां पहले कभी नहीं आया हम बस पहुच नहीं वाले हैं जी सर दाहिनी तरफ मुड़ जाओ दाहिनी तरफ इतने घने जंगल में इमारत कैसे कितनी उची है बाहर से तो बहुत छोटी लग रही थी यह डीजल बस यहीं रुख जाओ ठीक है कितनी सारे कंटेनर्स रखें यह सब मुझे लेकर जाने थे लेकिन इस आलत मैं कैसे ले जाओंगा आपकी जगा मैं ले जाता हूँ ओ कितने अच्छे हो बहुत बहुत शुक्रिया डीजल कोई बात नहीं मैं तैयार हूँ यह अहसान नहीं बोलूँगा अरे ऐसा मत कहिए ठीक है अब सामान डखना शुरू करते हैं ठीक है डीजल ने उनकी मदद करने का फैसला किया तो सर हमें जाना कहां पर है ओ मैं तो बताना ही भूल गया ये सब हमें आज रात तक नौर्थ पोल तक पहुँचाने हैं नौर्थ पोल? हाँ बिलकल अरे वो तो बहुत दूर है हम समय पर नहीं पहुच पाएंगे सर तुम चिंता मत करो मुझे तरीके पता है तरीके? ये क्या हो रहा है? मैं उड़ रहा हूँ मैं उड़ रहा हूँ मैं उड़ रहा हूँ किया मैं उड़ने कैसे लगा यह सम्मझ सोचो नजारों का मजा लो नजारे कितना सुन्दर है सब अब इस राष्टे पर हवा की रफ्तार से चलो ठीक है कि डीजल उड़ता हुआ नौट पॉल जा रहा है कि वाह कितना अच्छा है डीजल जी अब वापस नीचे की तरफ चलो ठीक है तो तुम पहुंची गए स्वागत है तुम्हारा तुम्हें देखकर अच्छा लगा हम पहुंच गए सर शाबाश डीजल तो यह कौन ते जगह है सर यह सेंटा विलेज है यह प्याँ अब नहीं हम दुनिया के सभी सेंटाज के लिए क्रिसमस प्रेजेंट्स लेकर आए हैं हैं यह तो कोई दूसरी नहीं तो मुझे चिनता होने लगी लेकिन यह ट्रेन वक्त पर हमारी मदद के लिए तैयार हो गई ये सब वो प्रेजेंट्स हैं जो हमने बच्चों को क्रिस्मस पर देने हैं तुम्हारा शुक्रिया डीजल कोई बात नहीं है आपको मेरा नाम कैसे पता है सर हम सेंट आज को बच्चों का चेहरा देखकर उनका नाम पता चल जाता है हमें बहुत दूर जाना है इसलिए अब ये सारा सामान लेकर हम चलते हैं जी ठीक कहा अगले साल फिर मिलेंगे गुट बाई ध्यान से जाना मेरे दोस्तों वो सारे गिफ्ट्स वहां उतार लिए गए और उनकी जग है डीजल के देश के बच्चों के लिए दूसरे गिफ्ट्स रख दिये गए अब तुम जा सकते हो ठीक है गुट बाई ध्यान से रहना गुट बाई अपना ध्यान रखना डीजल अब हमें चलना चाहिए ठीक है तो चलो वापस चलते हैं मेरी क्रिस्मस डीजल फिर से धेर सारे गिफ्ट्स लेकर डीजल सांटा विलिज से निकल पड़ा है विश्वास नहीं हो रहा है कि मैं क्रिस्मस के तोफ़े ले जा रहा हूँ मुझे एक सवाल पूछना है पूछलो क्या सिर्फ अच्छे बच्चों को ही सेंटा से क्रिस्मस के तोफ़े मिलते हैं ऐसा ही है मैं सब को इतना तंग क्यों करता हूँ तुम सब के साथ मजाग करते हो इसलिए तुम परेशान हो डीजल यह हसने की बात नहीं है सर हम पहुचने वाले हैं अब वापस नीचे उतरना है ठीक है तुम बुरी तरह ठक गए होगे डीजल मैं ठीक हो मुझे तो बहुत मज़ा है इसमें तुमने हमारी बहुत मदद की है जो प्रेशन्स तुम खीच कर लाए हो वो आज रात अच्छे बच्चों तक पहुंच जाएंगे कितने किस्मत वाले हैं वो बच्चे जिने ये तोफे मिलेंगे चलिए फिर मैं अपने घर जाता हूँ अब डीजल वाँ सेंटा क्लास तुम्हारी वज़े से आज बच्चे बहुत खोश होने वाले हैं शुक्रिया और मेरी क्रिस्मस डीजल आपको भी सेंटा मेरी क्रिस्मस डीजल वापस चूचू शहर आ रहा है वो बर्व करने लगी जिस समय डीजल घर पहुँचा मिस्टर हर्ब सोचुके थे और हर तरफ सन्नाटा पसरा था सब सोचुके हैं मेरी क्रिस्मस दोस्तो पूरा दिन काम करने के बाद डीजल गहरी नींद में सो गया चूचू टाउन में अगला दिन डीजल जल्दी से बहार आओ डीजल बहुत देर से जाके तुम देखो बहां क्या है क्या देखूं यह क्या है बच्चो की खिलोना ट्रेन कसेट वाह कितना अच्चा है किसने बनाया इसे सवाल तो यही है हो सकता है सैंटा ने हमारे लिए बनाया हो हाँ ऐसा हो सकता है ये खिलोने वाली ट्रेन का सेट डीजल और छोटी रेल गाड़ियों के लिए एक खास तोफ़ा है सभी को मेरी क्रिस्मस मेरी क्रिस्मस ट्रेन वाश खराब हुआ आज बर्नी की छुट्टी है कमाल का दिन है चलो नहालू मज़ा आ गया शुक्र है चल गया मैं तो डर ही गया था चलो यहां से चलता हूँ अरे अब यह दर्वाजा क्यों नहीं खुल रहा है अरे नहीं लगता है ट्रेन वाश में कोई खराब ही आ गई है कोई सुनो बाहर कोई सुन रहा है तो दर्वाजा खोलो प्लीज मदद करो खोलो क्या कोई है बाहर आखिर खोली गया यह तो बहुत ही डरावना था कैसे है मिस्टर हर्ब ओ बर्नी तुम जल्दी जाग गया आज तो तुमारी चुट्टी है हाँ मैं वो स्टेशन के फेस्टिवल में जा रहा हूँ अच्छी बात है जा खूब मजे करना शुक्रिया क्या मैं मिस्टर हर्ब को ट्रेन वाश के बारे में बता दूँ मिस्टर हर्ब ट्रेन वाश में कुछ खराबी हो गई है ओ अच्छा चलो अभी देख लेते हैं अभी जी सर ऐसा हुआ तो मैं फेस्टिवल नहीं जा पाऊंगा तुम कुछ सोच रहे हो गया नहीं सर मैं कुछ भी नहीं सोच रहा मैं आपसे बाद में मिलता हूँ सर अच्छा ठीक है बर्नी बर्नी जी कहीए मिस्टर हर्ब माफी चाहता हूँ लेकिन क्या तुम शहर वापस आ सकते हो लेकिन क्यूँ डीजल को काम पर जाना था लेकिन ट्रेन वाश खराब हो गया है और वो अंदर फस गया है क्या डीजल फस गया है हाँ मुझे उसकी जगे किसी और को भेजना होगा क्या तुम जा सकते हो बर्नी जी हाँ जरूर मैं अभी पहुँचता हूँ क्योंकि डीजल फस गया है इसलिए उसका काम बर्नी कर रहा है डीजल नहाते हुए फस गया क्योंकि मैंने किसी को कुछ नहीं बताया था हेलो बर्नी टीटी पो काम क्यों कर रहे हो आज तो तुम्हारी छुट्टी है दीजल को कुछ काम आ गया है इसलिए मैं उसकी जगा पे जा रहा हूं अच्छा लेकिन बर्नी तुम तो वेस्टेशन फेस्टिवल में जा रहे थे ना बहुत बुरा हुआ तुम नहीं जा सके कोई बात नहीं हो जाता है कभी कभी मेरी नजर में तुम सबसे अच्छी रेल गारी हो अच्छा तो मैं भी काम पर निकलता हूं बाद में मिलते हैं मिलते हैं यह मैंने अच्छा काम नहीं किया अगर सबको पता चल गया कि मैं चुप तो च्रेन वाश में खराबी हो रही थी और तुमने बताया भी नहीं ये अच्छी बात नहीं है मुझे तुमसे ऐसी उमीद नहीं थी बनी तुमने हमें बताया क्यों नहीं हमारी चिंटा ही नहीं बिलकल काम के बाद बर्नी वापस चुचु शहर आ गया उमीद है डीजल की तब्यट ठीक ही होगी हाई बर्नी डीजल पता चला तुमने मेरी जगा ड्यूटी की शुक्रिया दोस्त प्लीज शुक्रिया कहने की ज़रुरत नहीं मैं अब जाकर आराम कर लेता हूँ ठीक है गुडबाई लगता है बर्नी का मुख ठीक नहीं है अरे उसे तो आज फेस्टिवल में जाना था मेरी वज़े से वो जा नहीं पाया असलिए परिशान होगा मुझे बहुत बुरा लग रहा है डीजल जल्दी जाक गया हालांकि आज उसकी छुट्टी है उमीध है मुझे देर नहीं हुईं हुओ है मैं बर्णी के डिबुबे पहले से त्यार करके रख देता हूँ यह लग गये हाई सैटर दीजल बर्णी को जो डिब्ब्ँबे लेकर जाने है वो कहा पर है क्यों क्या हुआ मैं उसके लिए पहले से त्यार करके रखूंगा वाव वह वहाँ पर हैं बहुत बहुत शुक्रिया सेटर हाँ मिल गए बर्णी आज बहुत ही खुश हो जाएगा बर्णी डीपो की तरफ जा रहा है गुड मॉर्निंग बर्णी डीजल तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तड़ा मैंने तुम्हारी ले डिप में निकाल कर रखे हैं तुमने निकाले बहुत बहुत शुक्रिया डीजल कोई बात नहीं बर्णी अच्छा बाद में मिलता हूँ अब बाई तुम्हारा दिन अच्छा हो सब कुछ ठीक चल रहा है यह क्या तुको बढ़नी बताओ क्या बात है सेटर तुम बंदर का जा रहे हो तो फिर डिप्बे ख़दान वाले क्यों ले जा रहे हो अच्छा हाँ डिप्बे बदल लो शायद मुझसे गडबड हो गई बर्णी ने माल बोगी बदल ले माफी चाहता हूं मुझसे घलती हो गई होगी कोई बात नहीं हो जाता है बर्णी जी कहिए तुम्हें अब तक रास्ते में होना चाहिए था यहां क्यों रुके हुए हो माफी चाहता हूं मैं बस अभी निकलता हूं जल्दी मिलेंगे दोस्तों और यह क्या हुआ अब मैंने बढ़नी को देर भी करवा दी डीजल कितना काम कर रहा है मेरे लिए अब तो मुझे बहुत दुख हो रहा है कितना बुरा हुआ टीटीव टीटीव आ chance पहुआ का में यहां कि मत अच्छी आगराराज मेरी छुट्टी होती है तुमें वेयस्टेशन फेस्टेवल करने जाती है अरे क्या बात कर रही हो, वो स्केशन फेस्टिवल कल खत्म हो गया नहीं, एक दूसरी जगे पर चल रहा है क्या, सच? पताने के लिए शुक्रिया जीनी, मुझे अभी जाना है, बाई हाँ, डीजल कितना खुश है काम करने के बाद, बर्नी वापस शहर आ रहा है बस बहुत हुआ, अब मुझे डीजल को सब कुछ सच बता देना चाहिए बर्नी को अब तक वापस आ जाना चाहिए वो आ गया डीजल बर्नी डीजल, मैं तुम्हें कुछ बताना चाह रहा हूँ मैं तुम्हें कहीं ले जाना चाहता हूँ वे फेस्टिवल एक दूसरी जिगा पर चल रहा है फेस्टिवल हाँ कल तुम मेरी बज़से नहीं जा पाए थे तो आज हम दोनों चलते हैं चलते हैं प्लीज हाँ ठीक है चलो चलते हैं तो फिर चलो दोड लगाएं हाँ बर्नी तुम ठक गए होगे ना मैं तुम्हें खीच कर ले जाता हूँ तुम आराम कर लो नहीं ऐसी कोई बात नहीं है तुम भी तो ठकेवे होंगे ना नहीं आज मैंने कोई भी काम नहीं किया चलो वहाँ पीने लो नहीं जरूत नहीं आजाओ सुनो डीजल कल जब तुम नहाते हुए ट्रेन वाश में फस गए थे तब तुम ठीक तो थे ना नहाते हुए यह क्या हो रहा है बचाओ मशीन बंद नहीं हुई चलती ही रही बचाओ इतना जाग बनने के वज़े से में बाहर नहीं आ सका तो मैं टीयों के आने तक नहाता ही रहा इतनी देर नहाया इसलिए मैं अब तक चमक रहा हुँ तो यह हुआ था हम पहुच गए यही वो जगह है अजीब बात है इतना सन्नाटा क्यों है यहां हाँ कै तो सही रहे हो वो स्टेशन मास्टर से पूछते हैं माव किजेगा वो फेस्टिवल कब शुरू होने वाला है आँ फेस्टिवल यहां कोई फेस्टिवल नहीं है क्या तो क्या आपको पता है कि वो स्टेशन फेस्टिवल कहां पर हो रहा है सॉरी मुझे इसका नहीं पता बर्नी मुझे माफ करना मैंने फिर से गलती कर दी कोई बात नहीं डीजल फेस्टिवल इतना भी जरूरी नहीं है कह भी दो सच-सच बोलो ना मैं जानता हूं तो मुझसे नाराज हो ना दीजल मैंना कल जब तुम नहाते हुए ट्रेन वाश में फस गए थे ना वो सब मेरी वज़े से हुआ था क्या बात कर रहे हो तुम मुझे पता था ट्रेन वाश खराब हो रहा है लेकिन मैं घूमना चाहता था इसलिए मैंने मिस्टर हर्ब को कुछ नहीं बताया माफी चा हाँ मैं तेर हो गई जल्दे करो मुझे रही है यह खराब है अरे छोड़ो क्या पर पड़ता है सिर्फ लाइट्स खराब होंगी हील्दे लाइट्स बता रही थी कि वह खराब है लेकिन मैं फिर नंदर गया इसलिए फस गया अगर मैंने कुनमें खराबी के अबारे में बता कोले नहीं यहाँ कोई बात नहीं है और उषके बदले तुम ने मेरी जगह पर ड्यूटी भी तो कि लेकिन फिर भी छोड़ो भी समझो हम एक जैसे ही तो है हाँ शायद तुम बिल्कुल सही कह रहे हो पर हम फेस्टिवल नहीं देख पाए कम से कम हमने कोशिश तो की ना वो देखो उपर आतिश बाजी शायद उसी जगह फेस्टिवल हो रहा होगा चलना चाहते हो हाँ बिलकुल तो चलो फिर अपने बीच की गलत फिहमिया मिटाने के बाद बर्णी और डीजल मज़े करने के लिए फेस्टिवल जा रहे है मिस्टर हब की छुट्टी दो पहर में धूब खेली हुई है ओ वो रहा टीटीपो कितना अच्छा दिन है काम करने के बाद अपने दोस्तों के साथ खेलने जाओंगा लू-लू-लू-ला-ला-ला खेलने की बाद सोचता हुआ ठीटीपो रुकना भोल गया और स्टेशन से बाहर घूमने में बहुत मज़ा आएगा हम स्टेशन पहुँच गए और यह क्या किया बात सुनो तुम पिछले स्टेशन पर रुके क्यों नहीं टीटीपो मुझे स्टूडियो पहुचने में कितनी देर हो जाएगी अरे नहीं मैं भूल गया मुझे माफ कर दीजे मैं आपको उसी स्टेशन पर ले जाता हूँ वापस बेलकुल नहीं अब हमें भी तो देर हो जाएगी अगर तुम पिछले स्टेशन पर वापस गये तो अरे नहीं अब मैं क्या करूँ मिस्टर हॉप ठीटीपो क्या बात है मिस्टर हॉप मैं एक स्टेशन पर रुखना ही भूल गया भूल गये इसलिए कुछ यातरी उतर नहीं पाए यह क्या किया देखता हूँ मैं हां ठीटीपो थोड़ी देर में एरिक आएगा जिनका स्टेशन निकल जी पताने क्या हो रही है थोड़ा जल्दी क्यों नहीं करते हैं मैं आ गया है है एक मिस्टर हर की वजह से एरिक वहाँ पहुंच गया माफी चाहता हूँ लेकिन जिन ग्यात्रियों को पिछले स्टेशन उतरना था वो एरिक पर सवार हो जाए माफी चाहता हूँ अच्छा मिस्टर हर्ब की मदद से टीटीपो अपने रूट पर आगे चल पड़ा है काम पूरा होने के बाद टीटीपो वापस शहर पहुँच गया मिस्टर हर्ब अभी तक काम कर रहे हैं मैं माफी चाहता हूँ ये मेरी वज़े से हुआ होगा बहुत बुरा लग रहा है अगले दिन टीटीपो सुभा सुभा कंट्रोल सेंटर मिस्टर हर्ब के पहुँच गया गुड मॉनिंग मिस्टर हर्ब तुम्हारी तो आज छुट्टी है यहां क्या कर रहे हो मुझे चिंता हो रही थी क्यूंकि आपने रात को देर तक काम किया मैं बिल्कुल ठीक हूँ आज मैं छुट्टी ले रहा हूँ चीची और मैं मशली पकड़ने जाएंगे अच्छी बात है क्या मैं आपको वहां तक छोड़ाऊं मिस्टर हर्ब क्यों नहीं बहुत शुक्रिया मुझे खुशी होगी टीटी पो मिस्टर हर्ब और चीची को जील के किनारे ले गया लीजिये हम पहुँच गए मिस्टर हर्ब लो हम पहुँच गए यहां पहुचाने के लिए शुक्रिया क्यों कोई बात नहीं क्या है वहां कितने सुन्दर दिख रहा है ये धीरे चलो बेटा अब मैं चलता हूँ आपको लेने भी आ जाओंगा ठीक है फिर से शुक्रिया चिटी को मज़े कीजिएगा लू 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 ला ला उमीद है मिस्टर हब अपनी छुट्टी पर बहुत मज़े करेंगे ये तो जीनी है हैलो जीनी ये पत्पू कैसी है टीटी पो क्या हुआ तुम्हें मैं खेट के पास से गुजर रही थी तब मुझ पर खात लग गए मुझे अभी काम पर भी जाना है मिस्टर हब से बात करनी पड़ेगी मिस्टर हब रुको ऐसा मत करो मेरी वज़े से मिस्टर हब कल आराम नहीं कर सके अगर हम अभी भी तंग करेंगे तो जीनी तुम्हारी जगे मैं चला जाओ तुम नहा लेना लेकिन आज तो तुम्हारी चुट्टी है तो क्या हो गया मैं तब तक काम करूँगा जब तक तुम साफ होकर नहीं आ जाती शुक्रिया टिटी पो जीनी साफ होने गई और टिटी पो उसकी जगह काम करने लगा स्टेशन पहुंच गए आप सबका दिन अच्छा वीते चीटी पो जीनी बहुत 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 शुक्रिया यहां से आगे मैं ले जाओंगी बात में मिलते हैं जीनी हाँ चीटी पो अच्छा हुआ हमने मिस्टर हब को फोन करके तंग नहीं किया हाँ यह यह तो एरिक है माम में हाँ चुप हो जाओ अ मत रोख एरिक क्या हो गया ओ कीटी पो देखो यह बच्चा यहां स्टेशन पर खो गया है जब तक इसकी मा नहीं आती मैं इसका ध्यान रख रहा हूं लेकिन यह चुप ही नहीं हो रहा है यह डर रहा होगा लगता है मुझे मिस्टर हर्ब को फोन करके बताना चाहिए लेकिन मिस्टर हर्ब की दुआ छुट्टी है हां मैं जानता हूं लेकिन मैं इसका रोना बंद महीं करवा पा रहा हूं मैं कोशिच करके देखता हूं हेलो त न जाहोगे गाना गायो चीटीपो चीटीपो तिखली चीटीप तुम्हें ये काना आता है ना चीटीपो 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 अच्छा है ना मेरे साथ कउ प économiqueाइगे द्रखिली टीटीपू जूनी क्या तुम कुछ और भी करना चाहते हो मैं दिखना चाहता हूँ चूचू टाउन चूचू टाउन चलो चले टीटी पो जूनी को चूचू शेहर की सेर करवा रहा है ये फ्यूल स्टेशन है मज़ा आ गया ये आडिटोरियम है और ये हमारे नहाने की जगे है वाव जब क्लॉक टावर से गुजरोगे तो हाँ जाजा हमारा घर दिखाई देगा वाव प्यारा है अंदर से देखना चाहोगे ये कितना बड़ा है इसके चट कितनी ऊची है कितना अच्छा है बहुत ही जादा अच्छा टीटीपो तुमने बहुत मदद की कोई बात नहीं टीटीपो टीटीपो आखिरकार जूनी की मा आ गई तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया कोई बात नहीं ठीक है अब हमें चलना चाहिए जूनी गुडबाई कहो टीटीपो एरिक गुडबाई मैं तुमसे फिर से मिले आओगा फिर मिलेंगे गुडबाई मुझे खुशी हुई कि हमने मिस्टर हर्ब को तंग नहीं किया मुझे भी शाबबाश टीटीपो मुझे याद आया मिस्टर हर्ब मुझे उन्हें लेने जाना है पाता नहीं कोई मचली पकड़ी भी या नहीं तो जल्दी जाओ तुम हाँ और इधर मिस्टर हर्ब आराम से मचलियां पकड़ रहे हैं पाता नहीं छोटी विल गाड़ियां कैसे काम कर रही हैं उम्मीद है कि कोई मुश्किल नहीं आया होगी हूँ आ गई पकड़ लिया हूँ सेलफी सेलफी हूँ और एक दो अरे बाप्रे अब एक और मचली पकड़ने पड़ेगी लू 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 ला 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 ये तो लोको है क्या कोई करबड है तुम इतना धीरे क्यों चार रही हो टीटी पो मेरे पास बहुत जादा सामान है मैं किस योर मालगाड़ी को कहता मदद के लिए लेकिन इत्तिफाक से आज कोई मालगाड़ी थी ही नहीं वहाँ अच्छा लगता है मैं समय पर नहीं पहुँच पाऊँगा मैं मिस्टर हर्ब को ये बात फोन करके बता देता हूँ क्या रुको रुक जाओ अगर मैं तुम्हारी मदद करू तो मदद करोगे तुम्हें लगता है तुम कर पाऊगे हाँ बिल्कुल अब जुड़ जाओ लोको आच्छा थ्वीख है तुम्हें मुझा डरा दिया चीची अरे ये तो टिटिपो क्या टिटिपो माल बूगियां ले जा रहा है कहीं मेरी आखों को धोका तो नहीं हुआ ठीक है आओ बॉल से कहलते हैं समुद्री जाहाज के जाने से पहले टिटिपो और लोको वहां पहुंचे मदद के लिए बहुत बहुत शुक्रिया टिटिपो कोई बात नहीं टिटिपो अरे बच्चे तुमने तो क्रवाल ही कर दिया है कुछ ज्यादा नहीं था अब मैं चलता हूँ लोको फिर मिलेंगे शहर में गुन्बाई टिटिपो शाबाज चीची मिस्टर हॉप हाई टिटिपो शहर में सब ठीक ठाक रहा ना क्या हां ऐसा कुछ नहीं चुसे हम ना सभाद सकें आपकी छुट्टी अच्छी पीती बहुत अच्छा रहा बहुत दिनों से इतना सुकुन नहीं मिला था ये सुनकर बहुत अच्छा लगा इस चीची ने भी बड़े मजे किये चीटिपो के कारण मिस्टर हर्ब की छुटी बहुत अच्छी भी दी शाबाज चीटिपो जीनी की नई दोस्त काम पूरा करने के बाद जीनी वापस चुचु शेहर पहुंच गई काम पूरा हो गया अब मैं क्या करूँ मौसम अच्छा है फूलों को देखने जाओंगी तुम्हें पता है बहुत मसा है हां चिटिपो और चीजल उनसे कहती हूं साथ चले हाई दोस अरे कुछी दिन पहले तो गए थे उसे देखने हम जानती हूं लेकिन आज मौसम अच्छा है मैं आ गए हाई दोस्तों हेलो चैनी तुम्हारा काम खत्म हो गया हाँ अच्छा दोस्तों समुझर के किनारे चलो कि एक बड़ा जहाज वहां से निकलेगा वाँ सच में फिर त साथ आ रही हो ना जीनी तुम सब जाओ मेरा मन नहीं कर रहा मजे करना ठीक है बाई जीनी लगता है जीनी को बोट्स पसंद नहीं है शायद नहीं चलो चले हाँ जैनी हमेशा पीच में टांग अड़ाती है कल भी उसने सुनो दोस्तों सुनो दोस्तों आज मेरे साथ एक मसेतार बात हुई क्या हुआ बताती हूँ हाई दोस्तों एक बात बताओ तुम सब को आज फिक्स और लिफ्ट ने मुझे एक नया गाना सिखाया सुनना चाहते हो क्यों नहीं हाँ बिलकुल चक चक चू चू स्टेशन से जब जाएंगे जानी कैसे खेत खलिहान रास्ते में आएंगे वो हमेशा बीच में क्यों आती है जीनी जी मिस्टर हर तुम जरा मेरे पास आओगी प्लीज जरूर मैं बस अभी आई पता नहीं क्या काम आ गया हाई जीनी जैनी कहां जा रही हो तुम मिस्टर हर ने मुझे बुलाया है जीनी अभी मैं जल्दी में हूँ बाई ठीक है मिस्टर हर मैं आ गई ओ आओ जीनी अगले काम के लिए तुम्हें लंबी यात्रा पर जाना होगा वाय मुझे लंबी यात्रा पर जाना होगा मज़ा आएका तुम तो बहुत होश लग रही हो हां मैं हमेशा बहुत दूर जाना चाहती थी मेरा सपना सच हो गया ठीक है पहल दूर जा रही हो इसलिए तैयारी कर लो जी मिस्टर हब ठीटीपो और जैनी से पूछ लो वो तुम्हें सब कुछ समझा देंगे ठीक है जैनी से तो कभी नहीं पूछूंगी अगले दिन जीनी ठीटीटीपो के पास आई ठीटीपो आखिरकार मैं लंबे सफर पर जा रही हाँ होता है बहुत मुश्किल होता है अच्छा लेकिन कितना मुश्किल तुम रेतीले तूफान में फच सकती हो रेतीला तूफान हाँ रेगिस्तान में इतने जबरदस्त रेतीले तूफान होते हैं कि आखे नहीं खुल पाती और पता है कई दिनों तक तुम नहां भी नह पाऊगी और रात होने पर अंधरे में अकेले चलना पड़ता है इसलिए बहुत डर लगता है क्टा अ क्लेikum क्या करोगी तुन जैनी से पोछ लो वो बहुत बार दूरूर जा चुकी कि है जैनी अब मैं क्या करूं क्या जैनी से ही पूछना पड़ेगा बिल्कुल नहीं मैं जैनी से कोई मदद नहीं लोंगी जैनी सुनाय तुम लंबे सफर पर जा रही हो बदाए हो मुझे पता है तुम कब से यह करना चाहती थी हाँ हां क्या बात है जैनी किसी बात को लेकर परिशान हो नहीं परिशान नहीं हो जैनी अगर किसी चीज के जरूरत हो तो मुझे बता देना अभी मैं चलती हूं रुको जैनी क्या मैं कुछ पूच सकती हूं हाँ पूछो लंबी दूरी पर जाना क्या सच में मुश्किल होता है मुश्किल किसने कहा मुश्किल होता है टीटी पो ने कहा मुझसे रेकिस्तान में अहां चिंता मत करो जीनी बस पूरी तयारी के साथ जाना तयारी हां कल तुमारी चुटी है ना हां तो क्यों ना कल हम अच कि अगले दिन जीनी की पहली लंबी यात्रा के लिए तैयारी करने लगे तीक है पहले मैं तुम्हें नहीं दिसरा तो क्या करो तुफान चाहे जितना भी तेजि बस चलती लाइट्स ओन कर लो और धी दीदे बस आगे चलती रहो बस चलती रहो लाइट्स कर लो औरår धीरे धीरे आगे बढ़ो तो तुम आ गईंग 중국 चाहे हो! रोगी, तुम दोनों यहां क्यों आए? तुम्हारे लिए. जैनी ने हमें बुलाया तुम्हारी मदद के लिए. इसलिए हम खास तुम्हारे लिए यहां पर आए. कितने अच्छे हो तुम. शुकरियद दोस्तों. लेकिन तुम कैसे मतद करोगे? रोगी और मैं रेट का तूफान बनाएंगे तूफान? चलो दोस्तों जल्दी से अपना काम शिरू कर दो ठीक है कुछ दिखाई नहीं दे रहा अपनी आखे खोलो लाइट्स ओन कर दो और धीरे धीरे आगे बढ़ती रहो हाँ, कुशिश करते हूँ बस इतना बहुत है दोस्तों ठीक है बहुत अच्छा किया जीनी तुम सच कह रही हो जैनी बिल्कुल, मैं जानती थी कि तुम अच्छा करोगी चाहे हो जोगी मदद करने के लिए शुक्रिया लेकिन जानते हो तुम पर चारो तरफ रेत लग गई है अरे, रेत तुम पर भी है क्या? अब जाकर नहा लेते हैं जीनी, जब रुको क्यों? अगर लंबी दूरी पर जा रही हो तो रेत और मिट्टी की आदत होनी चाहिए लंबे सफिर पर कई बार नहाने का मौका नहीं मिलता इसलिए आज बिना नहाए रहो क्या? अजीब बात है बिना नहाए में कैसे रह पाऊंगी? दूसरी बातों पर ध्यान देने की कोशिश करो चलो, हम शहर से दूर चलते हैं और वहाँ पर प्राक्टिस करेंगे शहर से दूर? वहाँ से आते आते देर हो जाएगी पंधेरे में पट्री पर दौरने से अच्छी प्राक्टिस हो जाएगी ठीक है चलो चले शाबाश जीनी और जैनी शेहर से दूर चल पड़ी वाँ देखो जीनी कितने संदर भूल है कितने संदर है हवा भी अच्छे चल रही है हाँ मेरा तो गाने का मन कर रहा है यह कौन से गाना गा रही हो? ये वही गाना है जो मैंने कल तुम्हें सुनाया था अच्छा, क्या तुम फिर से का सकती है? हाँ चाट चाट चूचू स्टेशन से जब जाएंगे जाने कैसे नजारे रास्ते में आएंगे चाट चाट चूचू तूदू हम जाएंगे वहाँ के खत्रों से लड़कर हम जीत के आएंगे चलते रहो और बढ़ते रहो शायद मुझे आता है चाट चाट चूचू चलो चले हम सब मिलकर एक लंबे सफर पाइँ सफर पाइँ हम जाएं चाट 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 तुम जाओ चूचू चूचू मैं जाओ चँचू चूचू चँचू मैं अंधेरे में अकेले होंगी सोचकर ढर लग रहा है जैनी तुम्हें कभी टर लगा हाँ मुझे भी लगा था लेकिन मुझे रात को पट्रे उपर बिना डरे दोड़ने का एक तरीका मालूम है अच्छा कौन सा तरीका है बस आस्मान को देखो क्या आस्मान को अच्छा है ना हाँ जब रात में सफर करो तो सोचो किसी तारे तुम्हारे साथ साथ चल रहे है सभी टिम टिम करते तारे तुम्हारे साथ ही बन जाते है टिम टिम करते तारे? हाँ वो तारों का जुन टेटी पुझे सा लग रहा है मुझे दिखा वहाँ पर डीजल भी है और बीच में है मिस्टर हब चलो बाकी दोस्तों को भी ढूणते है ठीक है जीनी और जैनी चूचू शहर वापस आ रहे है शुक्रिया जैनी आज तुम्हारे छुट्टी थी और मेरी वज़े से तुम आराम नहीं कर पाई अरे कोई भात नहीं तुम्हारे साथ वक्त बिता कर मुझे बहुत अच्छा लगा अच्छा लगा सच कहूं तो जब से मैं चूचू शहर आई हूँ तुम्हारे साथ वक्त बिताने का मौका ही नहीं मिला इसलिए मैंने तुम्हें समुद्र के किनारे चलने के लिए कहा था अच्छा दोस्तों समुद्र के किनारे चलोगे एक बहुत बड़ा जहाज वहां से गुजरेगा मैंने ये सोच कर नया गाना भी सीखा कि उससे साथ-साथ गाएंगे तो हमारे दोस्ती और अच्छे हो जाएगी मुझे नहीं पता था मैं तुम्हें गलत समझती रही लेकिन मुझे खुशी है कि अब हमारे अच्छी दोस्ती हो गई साच? बिल्कुल साच जब मैं लंबी यात्रा से वापस आऊंगे तो साथ-साथ वक्त बिताएंगे हाँ, हम बहुत सारे गाने गाएंगे और बहुत मज़े करेंगे मज़ा आएगा लेकिन जैनी अगर तुम्हें एत्रास ना हो तो पहले नहा ले जरूर जीनी और जैनी नई दोस्त बन गई उम्मीद करते हैं उनकी दोस्ती बढ़ती जाएगी काम की अदला बदली काम करने के बाद जीनी और डीजल वापस चूचू शहर जा रहे हैं जीजल क्या आज बहुत महनत की तुमने आज सामान कुछ जादा ही भारी था मुझे स्टेशन पहुचने में देर हो गई तो यात्री नाराज होने लगे मेरा काम बहुत मुश्किल है तुम्हें अपना काम मुश्किल लगता है बहारी सामान खीचोगी तब पता चलेगा कितना मुश्किल है क्या यात्रियों को ले जाना बहुत मुश्किल होता है सिर्फ सामान खीचने से बिलकुल अला काम है सिर्फ सामान खीचना पता भी है कितनी महनत लगती है ये काम एक बिन भी नहीं कर पाऊगी तुम और तुम मेरा काम एक गंटा भी नहीं कर पाऊगे डीजल अरे छड़ो ये तो मिस्टर हर भी बताएंगे अब किसका काम मुश्किल है मुझे मन्जूर है तो पहले मैच आकर पुछू का उखे ये ठीट नहीं सामान खीचना यात्रियों को ले जाने से ज्यादा मुश्किल है न सर लेकिन ये बात तुमने क्यों पूछी इसने गलब कहाना यात्रियों को ले जाना ज्यादा मुश्किल है नहीं ऐसा नहीं है मेरा काम ज्यादा मुश्किल है नहीं मेरा काम है मेरा काम मुश्किल है तुम गलब कह रही हो अगर सच में जानना चाहते हो तो हुद करके देख लो क्या हुद करके देख ले मिस्टर हाब दूसरे का काम काम की अदला बदली से पता चल जाएगा किसका काम मुश्किल है मेरे ख्याल से पर क्यों मुश्किल लग रहा है विल्कुल नहीं सर बाला इसमें मुझे क्या मुश्किल होने वाली है मैं तयार हूँ मैं भी ठीक है तो दोनों को शुब काम नाए शुक्रिया ओ दीजल आ रहा है दीजल ओ लोको कैसे हो क्या ये सच है तुम माल भूगियों के जगा यात्रियों को ले जाओगे हाँ सच है शायद मुश्किल होगी क्योंकि पहली बार कर रहे हो न तुम अरे छोड़ो जीनी से तो लाग गुना अच्छा करूँगा मैं चिंता मत करो तुम रात में सादा मत कुमो गुड नाइट हाँ गुड नाइट शायद सही कह रहा है तो इसलिए मैं माल गाड़ी बनकर काम करूँगी तो जीनी कल से तुम डीजल का काम करने वाली हो हाँ ऐसा ही है क्या तुम कर पाओगी सामान बहुत भारी होता है मैनत करनी पड़ेगी कुछ डिब्बे खीचने में क्या मुश्किल हो सकती है चिंता मब करो मैं कर लूँगी ठीक है अगले दिन जीनी और डीजल काम पर जा रहे है जीनी गुड मॉनिंग मुझे तो बहुत चिंता हो रही है क्या अच्छा नहीं करने की अरे नहीं कहीं मैं ज्यादा अच्छा ना कर जाऊं और यात्री फिर मेरे बिना रह नहीं पाएंगी न बड़ी दिक्कत हो जाएगी फिर तुम्हें इस बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं तब गर मुझे ये डर है कहीं मुझे दोनों काम करने के लिए ना कह दिया जाए चलो ठीक है अच्छे से करना तुम्हें भी गुड़ लग डीजल अपने पहले स्टेशन पर पहुंच कया है सब का स्वागत है क्या ये नई ट्रेन है हलो क्यासी बखफू है तुम नहा कर नहीं आए गया अगर सब समान लोड हो गया हो तो हम कोई सामान नहीं है तुम कोई सामान नहीं है और ही चालता हूं सिर्फ आदत कीवज़े निकल गया डीजल डीजल अपने अगले स्टेशन पर पहुंच गया है अरे क्या मैं स्टॉप लाइन पर नहीं रुका एक मिनिट रुकिया सब लोग मैं अपने निशान पर पहुंच गया नहीं मैं आगे निकल आया हो गया अब आप लोग उतर सकते हैं यह कोई ट्रेन है या पार्क का जूला मुझे देर करवारी के लिए बहुत-बहुत चुक्रिया मैं माफी चाहता हूँ आपका दिन अच्छा बीते मुश्किल है यह काम तो जीनी को हर रोज यह करना पड़ता है कितनी मुश्किल होती हो उसे चिटीपो चिटीपो इधर जीनी ख़दान में पहुंच गई ख़दान इतनी उचाई पर क्यों बनाई जाती है हाँ जीनी ओ हेलो टोनी मैं यहां काम करने आई हूँ हाँ मिस्टर हर्ब ने बताया तुम डीजल की जगाई हो ना हाँ कुछ नहीं हुआ हाँ सच में चट्टानों में विस्फोट किया गया था ताकि उन्हें निकाला जा सके बहुत तेज आवाज थी बाई जीनी फिर मिलता हूं तुम से ठीक है बाई-बाई टोनी चलो काम शुरू करते हैं जीनी यहां पर वाँ अच्छी जगा है जीनी अभी आई जीनी सुनती नहीं मेरी आवाज को माफी चाहती हूं इतना शौर है कि खुछ सुनाई नहीं देता तुम्हें यहां ध्यान देना होगा क्योंकि शौर की वज़े से कम सुनाई देता है ठीक है अब हम शुरू करते हैं यह क्या काम शुरू करते ही दूर लग गई है इसे लिए डीजल हमेशा अतना गंदा रहता है जट्टानों को खींचते हुए जीनी इंडस्ट्रियल एरिया पहुंच गई मुझे हीटे बनाने वाली फैक्टरी में पहुंचना था लेकिन वा कौन सी है मुझे किस फैक्टरी में जाना है मैं पहुंच गई पर इतनी देर क्यों लग गई मैं कबसे इंतजार कर रहा हूं सबी फैक्टरियां एक जैसे दिखती हैं मालगाड़ी बनकर काम करना आसान नहीं डीसल को कितनी मुश्किल होती होगी जीनी और डीजल वापस चूचू शहर आ रहे हैं हाँ जीनी घ्लो टीजल तो तुम्हारा काम कैसा रहा काम वो मेरे लिए ये काम बहुत मुश्किल रहा अच्छा सामान बहुत भारी था और समझ नहीं आया कहां पहुंचना है तुम हर रोज ये काम करते हो तुम कमाल के हो डीजल नहीं जीनी मुझे लगता है तुम जाधा अच्छी हो क्या पूरा दिन मुझे लोगों की शिकायत सुननी पड़ी मुझे पता नहीं था ये काम इतना मुश्किल है यात्रियों को हर रोज ले जाना बहुत मेनत करती हो तुम शुक्रिया और वो मैंने कहा था ना तुम्हारा काम आसान है उसके लिए I'm sorry मैं भी पता नहीं क्यों मैंने तुम्हारा काम आसान समझा कोई बात नहीं लेकिन डीजर मिस्टर हर्ब ने कुछ दिनों के लिए काम बदलने के लिए कहा है मुझे तो कल की चिंता हो रही है मुझे भी हो रही है अगर मैंने फिर कड़ड़ कर दीतो हो सुनो जीनी तुम मुझे सिखा दो कि यात्रियों को कैसे लाउन ले जाऊं तुम्हा दो ठीक है, इसके बदले तो मुझे सिखाऊगे कि अच्छे से सामान कैसे खीचा जाता है यही ठीक रहेगा, तो शुरू करते हैं ठीक है अगर रुखने की लाइन बहाँ पर है, तो तुम्हें यहां से धीरे होना पड़ेगा ओ, अब समझाने जीनी और डीजल एक दूसरे को सिखा रहे है इस पट्री पर सीधे चलो, यह सीधा इन फैक्ट्री तक जाएगी वाँ, मैं समझ गई अगले दिन की शुरुवात और डीजल अपना काम शुरू कर चुका है डीजल, पहले ही धीरे हो जाओ पहली बार में हो गया मुझसे हम स्टेशन पर पहुच गए तैंक यू डीजल, आज मैं आफिस देर से नहीं पहुचूँगा तैंक यू शुक्रिया जीनी भी काम करने के लिए ख़दान पहुच गई गुद मॉनिंग सर्व मॉनिंग जीनी, बहुत खुश दिख रही हो मैं सामान भरने के लिए तैयार हूँ ठीक है, एक सेकिंड रुको ओके, शुरू कर रहा हूँ ये रही वो जगे हेलो, मैं आ गई हलो जीनी, ओ, आज तो तुम काफी जल्दी आ गई शुक्रिया जीनी कोई बात नहीं जीसे, हो, आई जीनी आज तुमारा काम कैसा रहा तुमने मेरी मदद की, तो मेरी शिफट अची हुई बहुत पशुक्रिया जीनी मुझे खुशी हुई तुमने मेरी मदद की, तो मैं सामान समय पर पहुँचा पाई अच्छा काम किया लेकिन उतना अच्छा नहीं जितना मैंने किया जूटे हेलो मिस्टर हब आ गए काम से तुम एक दूसरे से काम बदल के कैसा लगा तुम्हें सच कहूं तो यात्रियों को लाना ले जाना बहुत मुश्किल है सच मैं हां लेकिन जब यात्रियों ने मुझे शुक्रिया कहा तो बहुत अच्छा लगा अच्छी बात है मुझे भी मालगारी का काम करना मुश्किल लगा लेकिन उसके बाद मज़ा बहुत अच्छा हुआ तुमने अच्छा सबख सीख लिया दोनों ही काम जरूरी है अपना-पना काम करो क्या अपना-पना काम क्या वही पहले वाला काम कर क्यों तुम चाहते हों हमेशा ऐसे चलता रहे हमें अपना ही काम पसंद हैं मुझे पता था ऐसे अच्छा काम करते रहो दोनों जी सर जीनी और डीजल को पता चल गया कि हर काम की अपनी मुश्किले होती हैं शाबाज जीनी और डीजल मिस्टर हर्ब की पपी से दोस्ती जीनी स्टेशन पर याद्रियों को उतारने जा रही है हम स्टेशन पहुंच गए शुक्रिया थांक यू जीनी मेरा फर्स था आपका दिन अच्छा हो मेरा काम हो गया अब घर चलती हूँ तुम यहां कोनी हेलो कोनी जीनी हाई गुड आफ्टर नून कितना प्यारा है तुम कौन हो यह प्यारा सा पपी कौंगी का बच्चा है इसलिए शकल भी मिलती है मिलती है न मैं चाहती हूँ कोई ऐसा मिल जाए जो इस पपी का ध्यान रखे जो भी इस पपी को पालेगा किस्मत वाला होगा तो इस पपी को तुम ही क्यों नहीं पाल लेती जीनी मैं ऐसे पालूँ हाँ तुमने कौनगी का बहुत ध्यान रखा था इसलिए मुझे लगता है तुम इसे संभाल लोगी ठीक है मैं कोशिश करती हूँ चलो हम दोस्ती कर लें पपी को लेकर जीनी चूचू टाउन में आ गई मिस्टर हब मिस्टर हब औ ऑखो आज तो तुम भौछ नजरा रही हो जीनी जी हां क्योंकि मेरे पास दुनिया का सबसे प्यारा पपी है ऑ ओ ओ ओ ओ चलो अच्छा है किया कहा पॉपी को यहां रखना है यहां एक डॉप को रखना तो बहुत मुश्किल होगा क्योंकि यहां ऐसा करना मना है अब मैं क्या करूँ बात पूरी हो गई हो तो तुम जाकर अराम कर लो ठीक है बाई बाई मिस्टर हॉब बाई बाई वाउ, कितना प्यारा पपी है मुझे पता है, मैं इसका अच्छे से ध्यान रख सकती हूँ लेकिन मिस्टर हब क्यों नहीं मान रहे याद आया, शायद मैंने स्टीम से सुना था कि मिस्टर हब को डॉगी से डर लगता है सच में, मुझे बहुत दुख है लेकिन तुम्हें ये पपी वापस करना पड़ेगा सच कह रहे हो मैं इतने प्यारी पपी को वापस कैसे करूँ मैं इसे सबसे छुपा कर पालूँगी या, तुम मेरे साथ घर चलोगे पपी शायदी काम कर जाए अगला दिन शुरू हो चुका है और जीनी अपने काम पर जाने वाली है मैं जल्दी वापस आजाओंगी यहीं इंतुसार दरना शैतानी मत करना ओ ओ लंज का टाइम हो गया खाना खा लेता हूँ यह आवाज कैसी है भागजा भागजा केला चाहिए यह लो जी चेक करने के लिए शुक्रिया किसी ने अभी तक गुम हुए पपी के बारे में पूछताज भी नहीं की चलो अच्छा है अपने घर गया अगले दिन की शुरुवात टहलने के लिए यह मौसम बहुत ही अच्छा है भग जाओ भग जाओ यहां से बार-बार क्यों आ जाते हो तुम्हें फिर से भूख लगी है खाना बार मिल जाएगा तो अंदर नहीं आएगा तुम यहां बैठकर खाना चाहते हो शैतान पपी इसी यह जगा पसंद आ गई है धीरे धीरे मिस्टर हर्ब का डर दूर होने लगा बारिश बहुत तेज हो रही है ओ प्यारे पपी तुम तो भीग गए टिटीपो टिटीपो मैंने तॉलिया कहां पर रख दिया मेल गया तो तुम्हें ठंड रग रही है अच्छा लोग पोंच दिया अच्छा ठीक है यह लो क्या कर रहे हो नीची उत्रों लगता है इसका कोई मालिक नहीं है इससे यहीं रख लेता हूं मुझे याद आया जीनी यहां पर एक डॉप को रखना बहुत मुश्किल होगा परेशानी यह है कि मैं तो खुद जीनी को मना कर रहा था जीनी तुम आ गई तुम्हारा काम खत्म हो गया जी हां यह तो किसी पपी की आवास लगती है क्या हो रहा है जीनी ने आवास तो नहीं सुनी होगी अब मैं जा रही हूं मिस्टर हब जल्दी जाओ और थोड़ा आराम कर लो पपी बाहर तो नहीं आ गया अच्छा मैं आ र शैतान हो तुम जाना चाहते हो बाई-बाई यह हर रोज कहां जाता है अगले दिन की शुरुआत और मिस्टर हब परिशान है क्योंकि हर रोज आने वाला पपी आज नहीं आया आज वो आया क्यों नहीं कहीं उसके साथ कुछ दुर्भट्टा तो नहीं हो गई तुम फिर से खेलना चाहते हो जीनी जीनी जी मिस्टर हब क्या तो मुझे चूचू टाउन का एक चक्कर लगवा सकती हो मुझे कुछ धूंड़ना है जरूर मदद करके अच्छा लगेगा गन्यवाद कोई बात नहीं मैं अभी नियंद्रन कक्ष की तरफ जा रही हूं मिस्टर हब ओ जीनी बड़ी जल्दी आ गई जी तो बताएए आपको क्या डूना है ओ वाव कुछ ऐसा है जो मेरे लिए कीमती है ठीक है जीनी की मदद से मिस्टर हब चूचू टाउन के कोने कोने में तलाश करने लगे यहां पर भी नहीं है अरे हां हमने तुम्हारा कमरा तो देखा ही नहीं क्या मेरा कमरा जदी चलो क्या तो मुझे अपने कमरे में ले चलोगी ठीक है अरे नहीं क्या यहां भी नहीं है नहीं लगता यहां भी नहीं है तो फिर कहीं और देखना चाहिए ठीक है फस्ट पई में शैथान पपी तुम यहां हो मेरे प्यारे बच्चे अजीब बात है आपको डॉगी से डड़ने ही लगता मिस्टर हर्ब कि असल में जिसे मैं ढूंड रहा था वो यह चोटा पपी है क्या इसका कोई मालिक नहीं है यहर रोज मेरे पास आ रहा था और हमारी दोस्ती हो गई मिस्टर हर्ब मुझे आपको एक बात बतानी है अगर हम में ने मिस्टर हर्ब मुझा आएगा ये बताओ इसका नाम क्या रखें चीची कैसा रहेगा चीची अद ये हमारे शहर में रहेगा तो मिलता जुलता नाम रखना चाहिए चू-चू से चीची चू-चू-टाउन का चीची बहुत प्यारा नाम है तुम्हारा काम खत्म हो गया जी बिलकुल अच्छी खबर सुनो हमने तै किया है कि ये पपी चू-चू-टाउन में रहेगा इसका नाम है चीची वाँ बहुत बढ़िया चीची नाम भी बहुत प्यारा है अपसे हम सब अच्छे दोस्त हैं चीची हाँ अच्छे और पक्के यात्रियों को लेने जा रहा है सभी को हेलो अलो यह के लिए शुक्रिया मिल्कुल कि यह नहीं बेटा यह बहुत दरावनी है पर यह दरावनी नहीं है यह रेल गाड़ी चला भही एरे कंब तक खड़े रहेंगे मुझे जाना होगा वरना देर हो जाएगी माफ कीजिएगा मैम हाँ मुझे मुझे अब जाना ही होगा क्या करूं मैं काम पूरा करने के बाद एरेक वापस चूचू शहर आ रहा है मैं आ गया सर एरेक तुम ठक गए होगे हाँ अरे हाँ याद आया कल स्कूल के छोटे-छोटे बच्चे यहां घूमने के लिए आ रहे हैं छोटे बच्चे सर मुझे तुम्हारी मदद चाहिए होगी तुम बस बच्चों को चूचू शहर की अच्छी सेर करवा देना हाँ जी बहुत मज़ा है हाँ है दोस्तों एरिक क्या तुम्हें पता है स्कूल के छोटे बच्चे यहां आ रहे हैं मुझे खुशे होगी है मुझे भी मुझे भी मुझे से तो कल तक का इंतिजार ही नहीं हो रहा सबसे पहले उन्हें क्या दिखाएंगे देखो मुझे ये काम करना नहीं है वरना मैं तुम सब की चुट्टी कर देता अरे छोड़ो भी सब बच्चे मेरी सवारी करना चाहेंगे बच्चों से मैं बहुत अच्छे से गुलता मिलता हूँ अब बस करो अरे सच भाई लगता है डीजल को बच्चे पसंद करते हैं हाँ हर किसी की बच्चों से बहुत जल्दी दोस्ती हो जाती है मैं क्यों नहीं कर पाता हाँ शायद डीजल मदद कर सके तो क्या तुम बच्चों से गुलना मिलना चाहते हो हाँ तुम मदद कर सकते हो पर मुझे तो पता ही नहीं अरे मजा कर रहा था मैं सबसे पहली बात तुम्हें बच्चों के लिए गाना-गाना है गाना-गाऊ? बिलकुल, बच्चों से गुल्ने मिलने के लिए एक मस्ती भरा गाना-गाऊ समझ गया मैं फिर उन्हें एक मज़ेदार कहानी सुनाओ पर कैसी कहानी सुनाओ? अरे यही कोई जानवरों या परियों की कहानी वाव, अच्छा एडिया है इसमें तो तुम कमाल के हो, डीजल एक बात और मैं तुम्हें अपना समझ के बता रहा हूँ एंडी के पास जाओ एंडी? हाई एंडी एरिक, अच्छा लगा तुमसे मिलकर एंडी, क्या तुम मुझ पर कोई पेंटिंग कर सकते हो? तुम पर? हाँ, क्योंकि कल छोटे बच्चे गूमने के लिए चूचू शहर आ रहे हैं तो ये बात है, ठीक है, बना दूँगा मुझे सुन्दर बना दो, प्लीज एंडी से डिजाइन बनवा कर एरिक चूचू शहर के लिए चल पड़ा ये डिजाइन बच्चों को पसंद आएगा ओ, ये गड़गड़ा हट कैसी है ओ, बारिश हो गई अरे नहीं, ये तो सोचा नहीं था मुझे जल्दी वापिस पहुँचना होगा अरे बापरे, अब क्या होगा बारिश की वज़ह से पेंटिंग खराब हो जाएगी बच्चों, ये है मिस्टर हर्प हलो मिस्टर हर्प हलो बच्चो, चूचू शहर में स्वागत है एरिक को देर हो गए, अच्छी पात है मैं आ गया हलो एरिक मैं तो अरे ट्रेंट होगी है क्या हो गया एरिक, तुम्हारे चहरे को क्या हो गया तुम्हारा सारा पेंट खराब हो गया, एरिक क्या मैं नहीं अभी करवाया था फिर बारिश हो गई बच्चों को बठा कर छोटी रेल गाडियां उन्हें चूचू शहर की सेर करवा रही है देखो बच्चों, ये है फियूल स्टेशन वाँ, ये कितना प्यारा है चले चल के देखे पर हमें अभी रुकना होगा वहाँ बच्चों का दूसरा ग्रूप अभी देख रहा है बोर हो गए सुनो बच्चों, गाना सुनना चाहते हो हाँ, सुनो चग चुचू, चग चुचू, चग चुचू, खुश्या मनाए हम सब मिलके और हुश हो कर चुचू, गाए सब मिलके अलाबन करो आच्छा, तो फिर एक मज़ेदार कहानी सनोगे एक मज़ेदार कहानी ठीक है मैंने तीन छोटे पिग्स की कहानी सुनाता हूँ एक बार की बात है, तीन छोटे भेडिये थे फिर एक दिन एक टाकतवर पिग आया कहानी तीन पिग्स की थी, तीन भेडिये कहां से आये ठीक कहा, मैं फिर से सुनाता हूँ एक बार की बात है, तीन छोटे पिग्स एक साथ रहते थे बच्चों को सैर करवाने के बाद छोटी रेल गाड़ें कठा हुई बच्चों को सैर करा के मसा आ गया उन्होंने हमारी घर भी देगी और खुपसारी मस्ती भीकी बच्चे हमेशा हस्ते रहें, तुम्हारा टूर कैसा था? मेरा टूर? अरे अरे अराम से आप ठीक है? जी मैडम क्या आप बच्चों के साथ फोटो खिचपाना चाहेंगी? हाँ जरूर ठीक है बच्चों, यहाँ खड़े हो जाओ मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा मेरे साथ फोटो खिचवाएगा एरिक, तुम नहीं आओगे? तुम खिचवाओ, मैं जा रहा हूँ अच्छा, क्यों? मैं यह पेंट धोना चाहता हूँ बाद में मिलता हूँ तुमसे एरिक मुझे लगता हमें बच्चों को खुश नहीं कर पाए कुछ दिनों बाद अपना काम पूरा करके एरिक चूचू शेहर लौट रहा है वो तो किंडर है, पता नहीं क्या हो गया हाई किंडर हे एरिक, ओ, यह तुम हो एरिक हाँ, हलो, क्या यहां कुछ परिशानी है हम सब चड़िया घर जा रहे थे लेकिन अचानक किंडर में कुछ खराबी आ गई दूसरी बसे अपने काम पर हैं इसलिए हम घूमने नहीं जा पाएंगे हाँ, क्या मैं उन्हें ले जाओ वहाँ नहीं, बच्चे मुझे पसंद नहीं करते, मैंने उनका दिन खराब कर दिया था क्या हम चिडिया घर नहीं जा पाएंगे मुझे को दो जानवर देखने है इसका घूमने का कितना मन कर रहा है सुनिए, मैडम अगर आप चाहें, तो किंडर की जगह क्या मैं इन्हें चिडिया घर ले जाओ सच में, ये तो बहुत अच्छा होगा चलो, शुक्र है मैम, तो क्या हम चिडिया घर जाएंगे और क्या हम पिकनिक भी घरेंगे हाँ, एरिक की वज़ा से हम गूमने जाओ पाएंगे थैंकिस तो बच एरिक कोई बात नहीं एरिक बच्चों को लेकर चिडिया घर जा रहा है तो ये लोग, हम आ गए शुक्री आए रे काम चल रहा है माफ करना बच्चों, पर चिडिया घर आज बन है मुझे तो जानवरों को देखना था यहां आप क्या किया जा सकता है हां, जरा सुनिये, मैं आपको दूसरी जगर ले जा सकता हूं वहां पर भी जानवर हैं, बहुत सारे जानवर सच में, सच में वाँ अच्छा में मस्ती करेंगे एरिक बच्चों को लेकर खेतों की तरफ जा रहा है देखो गाए बच्ची वाँ, यह कित्ती प्यारी है हाँ, हेलो सर, एरिक, तुम यहां कैसे आए? असल में आप से एक मदद चाहिए ओ, मदद, तुम क्या चाहते हो? मैं बच्चों को लाया हूँ और मैं सोच रहा था आप इन यह जगा दिखा दें अच्छा है, मैं दिखा दूँगा शुक्रिया सर खेतों में बच्चे बहुत मौच मस्ती कर रहे हैं ऐसे दबाओ और दूद बाहर लगता है बच्चे बहुत खुश है, मुझे अच्छा लगा शुक्रिया, गुडबाई सर बहुत अच्छे, बाई अरिक एरिक, वो जगा बहुत बहुत अच्छी थी ठीक कहा, चिर्या घर में घूमने से भी ज्यादा मजा आया हमें वहा ले जाने के लिए शुक्रिया एरिक मुझे अच्छा लगा ले जाके बच्चों, घर जाने का समय मुझे घर नहीं जाना है मैम, एरिक के साथ थोड़ी दिर और खेलना चाहते हैं हम सब मुझे लगता है एरिक ठक गया होगा मैं तो बिल्कुल नहीं ठका मैं कुछ और जगा ले चलूँ सच में यह तो बहुत वज़ेदार है वाँ ठीक है तो चलते हैं हम सब एरिक बच्चों को लेकर खोले मैदानों से गुजरा जहां रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे वाँ, कितना प्यारा है और फिर समुद्र किनारे बने बंदर गाह गया सब बच्चे उपर देखो, स्वागत है यह कितना प्यारा है चग चग चूचू, चग चग चूचू खुशिया मनाए हम सब मिलके और खुशो कर चग चूचूचूदाए हम सब मिलके और फिर उनके अलग होने का समय आ गया बहुत बहुत शुक्रिया एरिक, तुम्हारी वज़ा से आज हम सब खूंपाए आज का दिन मज़ेदार था, बहुत खुश है हम सब से अच्छे हो एरिक मुझे अच्छा लगा मुझे तुम्हें बाई बोलते हूँ अच्छा नहीं लग रहा उच्छे भी एरिक, क्या तुम हमारे साथ फोटो लोगे हाँ प्लीज बताओ एरिक, क्या कहते हो तुम जरूर क्यों नहीं ठीक है, सयार हो जाओ एक, दो, ते लगता है पिकनिक के दौरान एरिक और बच्चों की अच्छी दोस्ती हो गई आज तुम सच में सबसे अच्छे रहे एरिक डीजल कुछ अलग है चूचू टाउन में एक नई सुभा की शुरुवात आज मेरी छुट्टी है तो दिन कैसे बिताओं जीनी आ रही है यहां तो कीचड है जीनी डीजल, गुड मानें सॉरी, मैंने देखाने की कीचड़े वहां पर डीजल, तुमने जग बोच कर किया है वापस आओ मैं जल्दी में हूँ अब डीजल अगली शैतानी के बारे में सोच रहा था यहाई, तुमने डरा दिया मुझे टीटी पो एसा मत किया करो टीटी पो है एक तरफोग बिलू टीजल पुझे जाना है बिलते हैं दूसरों को दंग करने में बड़ा ही मजा आता है अरे वो लोगो है आज कुछ अच्छा नहीं लग रहा मुझे काम पेचा रहे हो हां इंडस्ट्रियल एरिया जा रहा हूं लोगो चलो रेस लगाते देखते कौन पहले पहुंचता है रेस लगाए तो भी चलो डीजल लोगो है दीमा कच्छुआ बोला मुझे कि देख लां मैं तुमसे तेज हूं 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 लोको ने अपनी रफतार बढ़ाई और वो पत्री से उतर गया लोको ठीओ लोको को बहुत चोट लगी है क्या पता नहीं पता लगाने के लिए मुझे पूरा चेकप करना होगा डीजल मुझे लगता है तुम्हें जाकर अब आराम करना चाहिए लोको मुझे माफ करतो गल्ती मेरी है टीओ मुझे ठीक कर देगा चंता मत करो डीजल उमी ठीक है उस शाम छोटी रेल गाड़ियां मिस्टर हर्ब के पास एकठा हुई सुनो लोको को एक नए पुर्जे की जरूरत है जब तक वो पुर्जा नहीं आता उसे वहीं रहना होगा बीचारा लोको वो बहुत डर रहा होगा काफी हैरानी की बात है क्योंकि लोको कभी मोर पर तेज नहीं दोड़ता यह दुरगटना मेरी वज़े से हुई है तो मारे जैसे हाँ मैंने उसे धीमा कच्वा पोल कर उकसाया था तो मुझे खलत साबित करने के लिए वो तेज तोड़ा खलती मेरी है होसला रखो डीजल लोको बिलकुल ठीक हो जाएगा लेकिन आगे से ऐसी खतरनाक शैतानिया नहीं करना समझे डीजल ठीक है अब तुम सब लोग जाओ ठीक है उसे इतना दुखी कभी नहीं देखा ये डीजल है कल से फिर शैतानिया करने लगेगा हाँ तुमने ठीक है बिलकुल चलो सब घर चलते हैं ठीक है अगली सुभा डीजल और ठीटी पो काम के लिए निकल गए ओ ये तो डीजल है अब पता चला तरपोग बिली कौन है तुम तो मुझसे भी ज्यादा चिलाए तुम सच में बहुत डर गए होगे जब मैंने शैतानी की थी ना मुझे माफ कर दो टीटी पो मैं तो तुम ये हसाने की खोशिश कर रहा था हाई टीजल हाई जी इनी कैसी हो काम खत्म हो गया कहीं घूमने चलोगे नहीं शुक्रिया मैं नहीं जा सकता नहीं लेकिन क्यों काम रहता है क्या मेरे जैसी शैतान रेल को घूमने का कोई हक नहीं है सब ही रेल काड़ियों ने लोकों से मिलने का फैसला किया जीजल बाहर आओ कैसे दोस्तों मुझे नहीं लगता कि मैं तुम्हारे साथ जा पाऊंगा क्या मुझे नहीं लगता कि लोको मुझे देखके खुश होगा तुम सब मेरे पिना ही चले जाओ जीजल हेलो लोको हाई दोस्तों अब कैसे हो तुम टियो ने बताया नया पार्ट लगने के बाद मैं फिर से दौड़ने लगूंगा ये तो अच्छी बात है लेकिन डीजल कहां है डीजल तुम्हारे एक्सिडेंट के बाद वो बहुत बदल गया है बहुत ज्यादा वो अब घूमने तक नहीं जाता है और उसने कहा कि तुम उसे नहीं देखना चाहोगे इसलिए वो नहीं आया सच में डीजल तुम्हारे गिरने की वज़े खुद को मानता है तो ये बात है पर मुझे अच्छा लगता है कि डीजल शरारतें करता है सुनो दोस्तों मेरे पास एक आइडिया है जिससे डीजल को अच्छा मैसूस होगा क्या आइडिया है अगले दिन छोटी रेल गाड़ियां डीजल को खदान में ले गई हम पहुच गए हम खदान में क्या करने आए हैं डीजल याद है तुम मुझे पहली पार खदान दिखाने के लिए लाए थे मैं तुम्हें हमेशा से उसके लिए शुक्रिया कहना चाहती थी शुक्रिया मुझे उस दिन मजा आया था इस तरफ चलना है ठीक है यह एक्सप्रेस्ट्रेन यहां क्या कर रही है मुझे लगता है कि सिंग सिंग को दूसरी माल गाड़ियों से दोस्ती करने में मुश्किल होगी सिंग सिंग सुनो तुम यहीं पर रुको यहां पर यहां क्यों अभी पता चल जाएगा डीजल देखो क्या हाल हो गया मेरा यह दोस्तों देखो यह सिंग सिंग है अरे डीजल तुम्हारी शैतानी से तुम्हारी दोस्त को चोप लग सकती थी क्या तुम ठीक हो हूं हां हां मैं ठीक हो इस शैतान डीजल की जगा चलो हम तुम्हें खदान घुमा लाते हैं वाव सची बिल्कुल बस तुम हमारे साथ साथ चलो ठीक है मैं भी आ रहा हूँ मैं जानती हो तुमने वह शैतानी क्यों की थी ताकि वहां मेरी सबसे दोस्ती हो जाए थैंक्यू डीजल कोई बात नहीं ठीक है अब हमें दूसरी जगह जाना है दूसरी जगह चोटी रेल गा उन्हें याद है पिछली बार यहां क्या हुआ था याद है जीनियोर मेरी लडाइब हो गई थी अब तक शुरू भी हो गई होगी अरे नहीं कोई जगह खाली है वो जगह खाली है आगे से देखने की आज मेरी बारी है नहीं तुम्हें याद नहीं इस बार मेरी बारी है नहीं मुझे याद नहीं जूट मत बोलो तुम दोनों भी अजीव हो छोटे बच्चों की तरह लड़ रहे हो उस चगह के लिए किटीपो मुझे माफ कर दो कोई बात नहीं मैं भी अपना सोच रहा था माफ कर दो ये बात अच्छी दोस्तों को ऐसे ही रहना चाहिए इसी विए सबसे आगे वाली लाइन में ले लेता हूँ जीजल उससे समझना मुश्किल है जीनी क्या हम दोनों साथ-साथ यहीं से फिल्म देखे ठीक है तुम्हारी वज़े से डीजल मेरी और चिटीपो की लड़ाई खत्म हुई तुम्हारा बहुत शुक्रिया डीजल एक बात बताओं तुम हसते हुएए और शरार दे करते हुए अच्छे लगते हूँ चीक कहा जब तुम हमारे साथ शरार दे नहीं करते तो बोरियत होती तुम्हारा शुक्रिया दोस्तों सुनकर अच्छा लग रहा है सुनो मौसम बहुत अच्छा है बाहर घूमने और खिलने चले अच्छा है चोटी रेर गाडियां समुद्र के केनारे जा रही है अचानक क्या हुआ आस्मान में काले बादल जा गए ऐसा रगता है बारिश होग मुझे घूमने के लिए कहना ही नहीं चाहिए था मुझे माफ कर दो दोस्तों कोई बात नहीं दोस्तों एक आइडिया है हम गाना गाते हैं कौन सा गाना याद नहीं वो प्यारा गाना जो तुमने सिखाया था जब पिछली बार गूमने गए थे ओ सही कहा उस दिन भी ऐसे है यात है तुम्हारी साथ गाना गाते हैं अगैसी अगरे साथ हो रही ती ती रही है तो थिस छमचमत जो professors 10 मिलखन कर ज्यशुत सब्सक्राइद न का दो रही थी तुम्हारी साथ गाना गात पर शम घाल एक परसी दोब्राइद एक पदम दो पर जब चलते जाए हम मिलते, मनाए मोच, जब ली बर्से फूली चम-चम भंपर जब छोटी रेल गाड़ियां हसते गाते जा रही थी, तभी सूरज निकल आया मुझे बहुत अच्छा लग रहा है जीजल हुँ हाई दोस्तों हेलो लो क्या अब तुम पूरी तरह से ठीक हो बिल्कुल एक नए इंजन जैसा मैं बहुत कुछ हूँ, मुझे तुमारी बहुत चिंता हो रही थी डीजल उस बारे में टीयो ने कुछ बताया मुझे ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मैं रेगुलर चेक अप नहीं करवा रहा था क्या मतलब इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी मैं ऐसे ही खुद को दोशी मान रहा था सॉरी डीजल अभी बताता हूँ तुमको अपसे में चेक अपका ध्यान रखूँगा वहां रखता हूँ पता तुम्हें किताब परिशान था अपने दोस्तों की वजह से डीजल फिर से हस्मुक और शरारती हो गया है लेकिन आगे से खतरनाक शरारते मत करना डीजल फिक्स और लिफ्ट संगीत मुकाबले में फिक्स और लिफ्ट मस्ती में गा रहे हैं छोड़ चल शेहद और भीड भार कभी आया फुल और कभी पहाड़ फिर आया जंगल चुटब और चिड़िया गाई चिड़िया गाई या फिक्स लिफ कैसे हो दोस्तों मुकाबले की तयारी कर रहे हो कुछ ही तिनों बाद बस चिंता मत करो दोस्तों तुम्हें जरूर पहला इनाम मिलेगा ठीक कहा पूरी दुनिया में फेक्स सबसे अच्छा रैप करता है शुक्रिया डीजल और शहर में ऐसा कोई नहीं है जो लिफ्ट से अच शर्मिंदा हो जाओगे ऐसा कभी नहीं होगा तुम भी यह जानते हो हम तुम्हारा हौसला पढ़ाएंगे शुक्रिया हम पूरी कोशिश करेंगे ठीक है अब हम काम पर चलते हैं मिलते हैं सबको मेरा पसंद आता है डीजल को भी अच्छा लगता है अब मैं सबसे अच्छ तुम जल रहे हो मुझ से अरे ये क्या दोनों के बीज में बात बिगरती जा रही है अगले दिन फिक्स और लिफ ने प्रैक्टिस शुरू कि कभी आया पुल और कभी पहाँ पिर आया जंगल जंगल में कुकी कोयल मैं हुआ फिक्स नहीं हूं कोई लूट सुना फेक्स क्यों अज मिलकर प्रैक्टिस करें है क्यों नहीं भी या पुल और पुर चिडियां गाई दी टुम बहुत जलदी शुरू कर रहे हो मेरा रैप खत नहीं हुआ पर तुमने रापिंग पहले शुरू कर दी entwickelt मेरा गाना भी खत नहीं हुआ क्या हो, टीटी पो ने तुम्हारी तारीफ क्या कर दी है, तुम तो हवा में ही उड़ने लगे हो और डीजल ने तुम्हारी क्या तारीफ कर दी, तुम भी हवा में उड़ने लगे हो कुछ भी मत बोलो हेलो दोस्तो, कुई परिशानी है किम ऑनों लड़ रहे हो मेरा गाना खत्म होने से पहले ridge fix बीच में कूद पड़ता है केसी बात कर रहे हो तुमने मेरे रैप के बीच में घाया पेचारा इसे लगता है इसकी रैपिंग ही सबसे अच्छी है अगर तुम्हें लगता है कि तुम बहुत अच्छा गाते हो तो फिर से सोचो बैस लड़ो मत इतना ही अच्छा गाते हो तो मेरे भी न गा के डिखाओ तो तुम भी ऐसा ही करो जाके मैं दिखाता हूँ हाँ टीटी पो आज सिर्टुम मेरे नए रापर होगे लेकिन मुझे यह नहीं आता अरे चिंता मत करो मैं सब सिखा दूँगा लेकिन अच्छा ठीक है डीजल तुम मेरे साथ गाऊगे मैं गाऊंगा रापिंग मैं सम्हाल लूँगा और तुम गाना गाल दो मूझे नहीं लगता मैं यह कर पाऊंगा अरे कर लोगे मैं तुम्हें सिखा वोने रात मैं वाले हैं कर दो हुआ सेता ना इसमें अगे तुम्हें शबster ऑलना हो यहिए दो ए ब्लिकाता है करते ना जलो पर से खोशिछ गरते लिफ्ट और टीटीपो भी प्राक्टिस कर रहे हैं ध्यान से सुनो चोड़ चले शहर और भीड भाड कभी आये पुल और कभी आये पहार रुख जाओ ताल बिल्कुल ठीक नहीं है ताल हाँ छोड़ चले शहर और भीड भाड ये है ताल छोड़ चले शहर और भीड भीड ठीक है भीड भीड मत बोलो भीड भाड बोलो माफ करना छोड़ चले शहर और भीड भाड कभी आए पुल और कभी आए पहाड इसके बाद क्या था ओ हाँ फिर आए जंगल फेक्स के मुगाबले तो ये जीरो है अब कैसा लगा? मैंने अच्छा गाया ना? ठीक ठाक था बस अभी तुम्हें और प्रैक्टिस की ज़रूरत है छोड़ चले शहर और भीड भाड कभी आई पो ऐसे नहीं टीटी पो मेरा गला गागा के मेरा गला तो क्या? मेरा भी मैं ठाक या हूँ फेक्स ने पूरा दिन प्रैक्टिस करवाया लिफ्ट ने भी बार-बार कह रहा था मेरी ताल ठीक नहीं है हमारी हालत खराब करने के बजाओं उन्हों को साथ में गाना चाहिए ना? सही कहा मेरे पास एक बहुत बढ़ी आइडिया है कैसा आइडिया? अगले दिन की शुरुवात फेक्स लेफ्ट सुनो दोस्तो तुम लोग यहां पर हो हाँ यही है तुम्हें मुझसे क्या काम पड़ गया इतनी सुभा? क्यों पर टीटी पो चल नहीं पा रहा है चल नहीं पा रहा? टीटी पो की तभीए ठीक नहीं है हाह मुझे लगता ऐसा तुम्हें जाकर उसकी मदद करनी होगी उन्हें अब तक आ ज़ाना चाहिए था वो रहा, टीटी पो क्या हुआ, वोती तीटी पो? कि सुनो फेक्स लिफ्ट क्या मेरी तब्यद बिल्कुल ठीक नहीं है लेकिन अगर तुम दोनों गाओगे तो मुझ अच्छा लगेगा हम गाना काएं कि माफ करना दोस्त हम फिर कभी गाएंगे पिर खभी जैसा हमने सोचा था वैसा नहीं हो रहा है हुआ टीयो हाई दोस्तों कैसे हो क्या चल रहा है टीटी पूप की तब यह ठीक नहीं है अच्छा टीटी पूप बताओ क्या परिशानी है रुको टीयो एक मिनट रुको टीसल अब क्या करें हमें हमें निकल लेना चाहिए ओ अरे वाँ अब चल पा रहा हूँ ठीटी पूप शुक्रिया दोस्तों शुक्रिया टीयो ना तक वेकार गया इन दोनों को अचानक क्या हुआ टीटीपो टीटीपो आखिरकार म्यूजिक कॉम्पेटिशन का दिन आ गया सबी को हलो स्वागत है संगीर के इस महा संग्राब में आए कारिक्रम शुरू करें सबसे पहले एक जबरदस्ट जोडी आ रहे है स्पीड और शाइन सब को हलो मुचा जेए ुचका पूम चका पूम चका पूम चक ऑंपिरदस्ट पूम taken कमान एसस्त कउध पूम चका पूम शुकर मास्ट्थ पो Share ut babe यह हँ हा啦 बटे मुष्किल होती है जब टाफिक रूक जाता है चलो वेर प इस चलो One две तूर अब आ रहे हैं, अ फिक्स और डीजल, पिक्स और लिंट होना चाहिए था ना, लेकिन डीजल है, डीजल, अच्छे से गाना ठीक है, हाँ, ठीडिडिडिडि ज़ोर चले शेहर और भी रवार, कभी आधे आधे पुला, टीजल गार है, रहा है, ठीजल कर रहा है, मुझसे नहीं हो सकता है नहीं जीजल इनकी परफॉरमंस शुरू होते ही खत्म हो गई अफसोस की बात है मैं इससे अच्छा करना चाहता था अरे पिक्स अब आ रहे हैं लिफ्ट और टिटीपो क्या इस पार लिफ्ट और टिटीपो आ रहे हैं टिटीपो तयार होतों छोड़ चले शहर और भीड भाड कभी आये पूल और कभी आये पहाण फिर आया जंगल और शेर बोला ची ची शेर बोला ची ची टीटीपो शब्द गलत हो गए क्या शब्द छोड़ चले शहर और कर ओ गए चांदनी में भीगे यह चीद नहीं है इस शांदर परफॉर्मेंस के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और यह थे इस मुकाबले की आखरी परफॉर्मेंस किने चल्दी हम हो गया वजह नहीं आया और ये गलत है मुझे फिक्स और कोई सुना है मुझे भी चल्दी स्टेस्स बराओ будем यहां मुझूद सभी रिल गड़िया सुनना जाती हैं पिक्स लिफ को पिक्स लिफ जल्दी से स्टेज पर आजा पिक्स ऊपर पहुंच जाओ सब तुम्हारा इतिजार कर रहे हैं यहां है मेरे साथ स्टेज पर चलना चाहों है हां क्यों आई पिक्स अर बजा देल ना चलो श्यरू करें इन हो चौड़ चले शहर और भीडभा कभी आया बुल और कभी भाहार फिर आया जंगल जंगल और चलिय गाई ची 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 येल भर फैर से सामबक गया लगता है फिक्स और लिफ्ट फिर से एक हो गए है दोनों सिर्फ अच्छा गाना नहीं गाते बल्कि बहुत अच्छे दोस्त भी है बहुत बढ़िया फिक्स और लेफ्ट शैतान चीची जोचु टाउन में सुभा का समय शैतान पपी चीची ये क्या किया तुमने शरारती कहीं के देखो तुमने कितना नुखसान कर दिया है मिस्टर हब ओ आ रहा हूँ आ गए तुम चीटी पो गुड़ मॉनिंग मिस्टर हब हेलो चीची ओ मिस्टर हब आपके कपड़ों पर क्या लगा है हाँ ओ टीटी पो सफाई करते हुए ये गंदगी लग गई होगी इस चोटे शैतान ने मेरे ओफिस को गंदा करके रखा हुआ है कि चीची ने फिर तंग किया इससे मुझे कल रात की बाद याद आई यह आवाज कैसी थी क्या कुछ कड़बर है अब इतने तेज आवाज है यह क्या हो रहा है ओ ये क्या कर रहा है हो चीची हम सब सो रहे थे चीची ने डराकर सबको उठा दिया और उस दिन भी इसने बहुत तंग किया था मुझे मैं आ गया ओ शाबाज डीजल चीची ये कहां पर गया था मुझे लगता है चीची चुपचाप मुझे पर चड़ गया और मेरे साथ ख़दान पहुच गया था क्या चुपचाप चड़ गया लेकिन चीची बहुत प्यारा है ये तो सच है ओ जरा समय तो देखो ठीटीपो तुम्हें आप जाना चाहिए ठीक है आपका दिन अच्छा बीते मिस्टर हब तुम्हारा भी आखरी स्टेशन आ गया सबको बाए बाए खड़ी रहो बैठो कितना समझदार डोगी है ओ टीटीपो हेलो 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 आपका डोगी आपका हर कहना मानता है शुक्रिया ये बहुत से कर्टब करता है ये देखो हाथ मिलाओ अब दूसरा हाथ मिलाओ कमाल है आपने ये सब कैसे सिखाया बहुत प्रैक्टिस चाहिए काफी वक्त से सिखा रहा हूं से मैं वापस आ गया टीटीपो शाबाश मिस्टर हब कभी चीची को ट्रेनिंग देने की बारे में सोचा है ट्रेनिंग हाँ अगर आप चीची को सिखाएंगे तो फिर वो कभी तंग नहीं किया करेगा ओ अरे वाँ यह अच्छा एडिया है चीची को सिखाना क्या मैं उससे सिखाऊं हाँ और मैं आपकी मदद करूंगा अच्छा तुमारा शुक्रिया टीटीपो मुझे खुशी होगी इससे थोड़ी ट्रेनिंग देता हूं तयार हो चीची जा लेकर आओ अच्छा तुम्हें कितना अच्छा गागी है हां सुना है यह चुचु टाउन में रहता है यह हुई ना बात हमारा चीची सबसे अच्छा है लगता है यह आसानी से सीख जाएगा अगले दिन मिस्टर हर्ब और टीटीपो ने चीची को सिखाना शुरू किया इस डिस्क को उठा कर लाओ चीची बहुत बढ़िया चीची मैं इसे फेकूंगा तुम इसे उठा कर लाओ ठीक है ना चीची तुम कर सकते हो तो तुम तयार हो लेकर आओ जाओ ना चीची उठा कर लाओ जाओ ना चीची तुम्हें उठा कर लाना है चीची मेरे पीछे आओ आओ आप फिर कोशिश करते हैं फिर फेकूंगा इसे चीची छोड़ो मैंने कहा ना छोड़ो इसे चोड़ो इसे मिस्टर हर्ब क्या ठीक है कुछ नहीं हुआ मुझे सुनो इसको लाने पर ध्यान लगाओ चीची यह चीची तुम ध्यान क्यों नहीं दे रहे हो हर बार जब मिस्टर हर्ब चीची की तरफ डिस्क भेंगते तो उन्हीं ही वह वापस लानी पड़ती मेरी उमर हो गई है चीची दोबारा या ओ चीची मैं तो बहुत ठक गया हूँ लगता है ट्रेनिंग मिस्टर हर्ब की हो रही है मिस्टर हर्ब आप ठीक तो है ना मुझे लगता है सिखाने का तरीका बदलना पड़ेगा चीची दूसरी तरह कोशिच करते हैं यहां बैठो ऐसे इस तरह से कहा मैंने कहा बैठ जाओ और उसके बाद गोल-गोल घूमो देखो इस तरह है घूमो है ना आसान ओ चीची गुद्गुदी ना करो टीटीपो टीटीपो ओ पीट दुखने लगी लगता है बारिश होने वाली है टीटीपो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही काफी है ठीक है चीची चलो चलें चीची कहां जा रहे हो तुम अरे दूर मत जाओ चीची वापस आ जाओ अरे नहीं लगता तूफान आएगा चीची चीची कहां हो तुम चीची चीची मिस्टर हर चीची को हर तरफ ढून रहे है चीची ओ चीची यहां हो तुम ओ मेरे बच्चे कोई बात नहीं दरा नहीं प्यारे बच्चे इतनी देर क्यों लग गई ओ मिस्टर हर अओ टीटी पो मिल गया चीची यह कहां था मिस्टर हर यह जंगल में चला गया था शायद जी डर गया है कांप रहा है डर गया जल्दी अंदर आइए ठीक है चलो अब घर चलते हैं जी मिस्टर हर अब तुम बहुत शैतानी करते हो चीची शैतानिया तभी कर पाओगे जब तुम ठीक रहोगे शैतान बच्चे कम से कम जवाब तो देते हो डर लग रहा है डरो मत चीची मैं हूँ ना रहा है चीची बंड़े बीमार हो गए का रहा है का चुछ सकता ना हुआ चीची तुम यहां क्या कर रहे हो दोस्त क्या चूचू शेहर में कुछ हुआ है दोस्त मैं समझ गया चलो चलते हैं मिस्टर हर्ब मिस्टर हर्ब क्या हुआ आपको हलो जल्दी एंबिलेंस भीजिए इन्हें बहुत तेज बुखार है परिशानी की कुई बात नहीं है सुबह तक ठीक हो जाएंगे हां हम इनका बहुत अच्छे से खयाल रखेंगे तुम दोनों का शुक्रिया आलस जे इनका पूरा ध्यान रखना अगर तुम मुझे नहीं बुलाते तो कुछ भी हो सकता था तुमने अच्छा काम किया चीची मिस्टर होग ओओ मेरे बच्चो मैंने सुना है आज चीची का टीवी पर इंटरव्यू होगा यह माइक ठीक ही सुना है उसने जरूरत के वक्त आपकी मदद की चीची सच में हीरो है बिल्कुल वो सबसे समझदार डॉगी है आप त्यार है सर ओ महां चीची वो समझदार पपी जिसने अपने मालिक की जान बचाई है उसके मालिक से मिलते हैं स्टेशन मास्टर मिस्टर हब हलो सर ओ हां सभी को हलो मैं हूं स्टेशन मास्टर चीची के बारे में बताईए वो कैसा डॉगी है चीची एक कभी शरारत न नहीं, उसे रोकिये, ओ चीची, ये सब बंद करो अब ही, चीची, लगता है कैमरा खराब हो गया, आपने तो कहा था कि ये कभी तंग नहीं करता, चीची, हालां कि चीची बहुत तंग करता है, लेकिन वो सब का प्यारा पपी है, है ना दोस्त? डैनी और उसकी दूस्त, रात बहुत ज्यादा बीच चुकी है, और पट्रियों की जान्ज करने वाला डैनी अभी काम से लोटा है, काम पूरा हो गया, सब लोग सो गए क्या, लोको, ठिटीपो, सिंग सिंग, डीजल, लगता है सब गहरी नीन में है, डानी रात को काम करता है, सुभा सुभा वापस आता है, और दिन में सोता है, जब शाम होती है, तब डानी सोकर उठता है, काफी अच्छी नीन दाई, काम पर जाने के लिए तयार हो जाता हूँ, हेलो डानी, हाई दोस्तों, हेलो, हाई, बहुत दिनों बाद मिलना हुआ, सच में बहुत दिन हो गए, क्या कर रहे हूँ आज कल, क्या किसी काम से बाहर कए थे, नहीं तो, मैं तो यहीं परी था, अच्छा, फिर इतने दिनों से दिखें क्यू नहीं, मैं रात में काम करता हूँ, याद है न तुम्हे, ओ, अरे हाँ, अच्छा ये बताओ, कहां जा रहे हो सब के सब, हमारा काम ख़त मों गया, इसलिए घूमने जा रहे हैं, अच्छी ब टी है, तुम दू पहर को तो काम नहीं करते न, हमारे साथ चलो, बहुत मज़े करोगे तुम, सच में, हमारे साथ आओ न, डैनी, पर तब तो मैं सोता हूँ, चलो, एक दिन नहीं सोँगा, ठीक है, मैं भी चलूँगा, बढ़िया, कल मिलते हैं, अब यहाँ चलो, मिलते है सुभा होने से कुछ पहले, डैनी अपना काम पूरा करके वापस शेहर पहुंचा बहुत नेनद आ रही है, लेकिन अभी मैं नहीं सो सकता, अगर सो गया तो मैं घूमने नहीं जा पाऊंगा फिक्स और लिफ्ट के रैप ने तो मुझे नीम से जगा ही दिया ये अच्छा है और सकसाथ ही लेफ्ट दोस्तों हाँ डेनी हाई फिक्स लेफ्ट कुछ और रैप सुना सकते हो मेरे लिए कुछ और रैप क्यों नहीं बहुत बढ़िया थैंक्स तो ठीक है शुरू करते हैं मेरा नाम है विक्स लेफ्ट लेफ्ट मेरा नाम है लेफ्ट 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 लेफ माफ करना चलो आओ हम प्रैक्टिस करते हैं ठीक है डैनी तुम्हें सो ना है तो घर जाके सो अपनी नींद खोलने के लिए डैनी नहाने चला गया किसी भी तरह आज मुझे जाग नहीं होगा अब अच्छा लग रहा है अब मेरी नीन खुल गई है नहीं अभी नहीं सो सकता एक बार दुबारा नहाने चलता हूं अहीं नहीं डैनी तो फिर सो गया छोटी रेल गाड़ियां घूमने जाने के लिए तयार है डैनी कब तक आएगा पता नहीं अब तक तो उसे आ जाना चाहिए था हाई दोस्तों माफ करना मैं थोड़ा देर से आया तुम ठीक तो हो ना कोई परिशानी तो नहीं है तुम बहुत बीमार लग रहे हो तुम हमारे साथ बाहर घुमने जा पाओगे हाँ क्यों नहीं बस थोड़ी बहुत नींदी आ रही है मुझे और कुछ नहीं चलो दोस्तों चलते हैं रुको टैनी क्या कहां चेह रहे हो हमें इस तरफ जाना है ओ हाँ सही कहा चलो चले ठीक है सुना दोस्तों यहां फूलों को देखो कितने सुन्दर है ना जैनी सबसे अच्छा फूल कौन सा लगता है मुझे भी मुझे भी घुमना बहुत पसंद है क्या हाँ ठीक है कितना सुन्दर है है ना जैनी पूल बहुत अच्छे अच्छे लगे मुझे क्या है देखो दोस्तों वहां पर देखो एक बड़ा जहाज जा रहा है इसकी आवास बिल्कुल हमारी सीटी जैसी है मुझे लगता है यह हमें हैलो कह रहा है मुझे भी हम भी इसे हैलो कहें जैनी क्या हमने तुम्हें डरा दिया डर पोग बिल्लिया टिटी पो टिटी पो टिटी पो टिटी पो डैनी नीन्द खुल गई तुम्हारी आप ठीक हो ओ फिर से सो गया था क्या माफ करना मुझे मैं सोया नहीं था ताकि मैं घूमने जा सकूं तुम्हारे साथ तभी तुम इतने ठके हुए हो कोई बात नहीं हम फिर किसी दिन दोबारा खुमने चलेंगे नहीं दोबारा नहीं मैं हमेशा रात में ही काम करता हूँ इसलिए तुम लोगों के साथ मस्ती नहीं कर पाऊंगा चलो चलता हूँ बाए दोस्तों डैनी डैनी बहुत उदास लग रहा है बहुत उदास कोई तो रास्ता होगा आइडिया मुझे एक आइडिया आया है कैसा आइडिया ध्यान से सुनो हम डैनी को सुप्राइज करेंगे अब तो पक्का सब लोग सो ही गए लिए यह किसकी आवास थी सप्राइज सप्राइज डैनी क्या सप्राइज तुम लोग अब तक जाक क्यो रहे हो आज हम जल्दी जाक गए बहुत-बहुत जल्दी तुम्हारे साथ घूमने के लिए बिल्कुल ठीक हम थोड़ी देर शु अच्छे हो तुम सब जल्दी चलते हैं मज़ा आएगा अब देर मत करो चलते हैं हम जरा सुनो थोड़ी देर के लिए यही रुख जाओ क्यों वो इसलिए क्यूंकि ये तारे देखने के लिए सबसे अच्छी जगा है तारे देखने के लिए हां जरा ऊपर देखो सब कितने सारे तारे हैं हीरे की पहां चमकते हुए देखो दोस्तों तूटता हुआ तारा वा तुम रात को बाहर होते हो कितने तारे दिखते होंगे कितना मज़ा आता होगा सच में कमाल है कि दीजल तुम हमें यहां प्यों लेकर आए मैंने एक खांस चीज़ तेयार की है अब देखने के लिए तयार हो जाओ गाडियन एक्स लिए मैंने अइसन रिकॉर्ड कर लिया सिर्फ तुम्हारे लिए बहुत बहुत शुक्पिया डीजेट बहुत reflect सब्सक्राइब को पता चल गया तो मुश्किल हो जाएगी समझ गया हम है ना हारने वाले गार्डियन एक्स हम है ना हारने वाले गार्डियन सच में बहुत मज़ा आया हाँ पता है मुझे सुनो दोस्तों मेरे साथ साथ आओ डैनी कहां जा रहा है उसके बीछे चल कर ही पता चलेगा बस यहीं रुख जाओ अब उस तरफ देखो कितना सुन्दर है अगर सुभा तक ताम करना पड़े तो उपता हुआ सुरज रोज दिखाई देता है लेकिन इसे तुम्हारे साथ देखकर बहुत अच्छा लग रहा है शुक्रिया दोस्तों येक यादगार पल है ओ छोड़ भी शुक्रिया हमें कहना चाहिए यहां लाने के लिए यह सच है हमें आज बहुत मज़ा आया यह सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा अब हम एक साथ ज्यादा घुमा करेंगे लगता है मुझे नील जा रही है मुझे भी क्या हम अब वापस चले काम पर जाने से पहले श चलो घर चलें अब अरे कहां हो सब काम पर जाने का समय हो चुका है तुम सब अभी तक सो क्यों रहे हो माफ कर दीजिए अभी आ रहा हूं अरे नहीं तेरो नहीं तो अभी सो रहा होगा खिस्मत वाला है अब चलो भी डैनी की वज़े से हमने इतने मज़े किये यह तो सच है यह तो सच है रात को देर तक मौज मस्ती करने की वज़ह से छोटी रेल गाड़ियां सुभा तक सोती रहें देरी तो होनी ही थी मैनी और बर्नी फिल्मी सितारे हैं काम पूरा करने के बाद बर्नी वापस चुचु शहर आ रहा है मुझे जल्दी चलना चाहिए ताकि गार्डियन एक्स देख सकूँ ती है किसने आवाज दी हाई दोस्त गार्डियन एक्स क्या मैं तुम से एक मिनट बात कर सकता हूं जरूर जितनी देर चाहे कर सकते हैं हैं क्या तुम फिल्म में काम करना पसंद करोंगे क्या कहा फिल्म में हम हम गाड़ी नयए ekस के नई फिल्म में माल गाड़ी एम और तुम सहीर होगे सच कह रहे हैं तोम और आउडिशन दे दो ठीक है मैं मैं वहाँ जरूर पहुंच जाऊंगा बढ़िया वैसे तुम्हारा नाम क्या है मेरा नाम है बर्नी अच्छा नाम है चालो तो कल मिलते हैं बर्नी ठीक है वाँ सच में तुम गाडिये नेक्स से मिले उसने मुझे सेट पर बुलाया है बद्धाई हो बर्नी इसका मतलब अब उनके साथ फिल्म में काम करोगे तुम फिल्हाल मुझे कोई रोल तो नहीं मिला है लेकिन हा मैं ओडिशन जरूर दूंगा बहुत बढ़िया तुम्हें रोल मिल जाएगा मेरी एक मदद कर दोगे प्लीज तुम जरूर होसला बनाने के लिए साथ चलोगे मैं घबरा रहा हूँ अरे क्यों नहीं भाई होते ही किस कहा ना वलत हो क्या देखो मैं मैंनी हूँ और मैं हूँ बर्नी पिर चुक गई सॉरी मैं अब भी तुम दोनों को पहचान नहीं पाती है जरा ध्यान से देखो हमारा रंग थोड़ा सा अलग है हमारी धारियां भी अलग है वो ठीक कहा खेर तुम दोनों किस बारे में बात क मैं इसकी होसला अवजाई करने जा रहा हूँ वाव सची अच्छी बात है बेस्ट आफ लग बर्नी शुक्रिया तुमारा अगले दिन मैनी और बर्नी गार्डियन एक्स के ओडिशन के लिए गए वाव वो रहा गार्डियन एक्स सामने ही नजर आ गए कैसे हैं गार्डियन और नगी जल्दी से आ जाओ मुझ पर काट बर्णी क्या थोड़ी बारी आवाज में ये शौट दुबारा दे सकते हो ठीक है ठीक टू रेड़ी अक्शन अरे नहीं वो फिर से बच कर निकल गया काट ये नेक्स जल्दी से आजाओ मुझ पर काट ये अच्छा है लेकिन इसकी आवाज ठीक नहीं है ये शायद कर ल मैंनी क्या कहते हो तुम्हारी आवास कमाल की है तो ठीक है मैं ये रोल तो लेकिन ये क्या हो रहा है यहां पर मेरी बात सुनो बर्णी क्या है माफ कर दो मुझे मुझे तुम्हारे साथ नहीं चलना चाहिए था चलो कोई बात नहीं बर्णी तुम एक और ऑडिशन की बात क्यों नहीं कर लेते मैंनी अब जाने भी दो इस रोल को तुम ही करो बहुत बोरा लग रहा है मुझे छोटी रेल ना गार्डियन एक्स की नई फिल्म में मैनी भी है मैनी हां ये गार्डियन एक्स के साथ एक्टिंग कर रहा है ये कितना किस्मत वाला है ना अजीब बात है और अडिशन तो बर्णी का था फिर मैनी को रूल कैसे मिल गया मैनी क्या तुम हमारे लिए गार्डियन एक्स का दोस्तों माफ करना लेकिन मैं मूवी में काम नहीं करने वाला क्यों कि अक्टिंग में बजा नहीं आएगा तुम गार्ण एक्स के साथ पिल्म में काम करोगे तो और अटोग्राफ नहीं मिलेगा सॉरी लेकिन नहीं मिलेगा क्या ये बढ़नी की वज़ा से टिटीपर टिटीपर मैनी बस भी करो अब तुम ही करो ये रोल मुझे तु खुश होना चाहिए था मैनी की साथ मेरा ये बरताव अच्छा नहीं था ये तो मैनी है ये क्या जैनी ने एक बार फिर बर्नी को मैनी समझ लिया है हाई जैनी बर्नी की वज़ा से छोड़ रहे हो क्या बर्नी के लिए बुरा लग रहा है इसलिए फिल्म नहीं कर रहे हो क्या लेकिन अगर तुम नहीं करोगे तो बर्नी को और बुरा लेगेगा क्या सच में मैनी मेरी वज़े से वो मुवी छोड़ रहा है ये बिल्कुल नहीं होने दूँगा मैं ये क्या और ये तो बर्नी था फिर से मैं हमेशा गटबड कर देती हूँ मैनी और बर्नी क्या तुम सच में गार्डियन एक्स की मुवी छोड़ने वाले हो हां मैं चोड़ रहा हूं लेकिन तुमें कैसे पता चला मैनी क्या तुम मेरी वज़े से फिल्म नहीं कर रहें ऐसा किसने कहा ऐसी कोई बात नहीं है सच कहूं तो मैं चाहता हूं कि तुम वह फिल्म जरूर करो सच कह रहे हो माफी चाहता हूं कि पहले मेरा बर्ताव अच्छा नहीं था बर्नी पक्का ना तुमें बाद में बुरा तो नहीं लगेगा बिलकुल नहीं लगेगा वैसे भ वज़े से मैनी फिल्म करने के लिए तैयार हो गया है सची यह तो बहुत अच्छी बात है तुम दोनों बहुत अच्छे हो एक मिनिट तुम्हारी वज़े से इसका क्या मतलब हुआ क्यूंकि थोड़ी देर पहले जैनी को लगा कि मैं मैनी हूँ और उसने मुझ से कहा कि बर् करूंगा गार्डियन एक्स हां आईये मुझ पर शुक्रिया जल्दी चलो जी सर कट बहुत बढ़िया है मैनी तुमने बहुत अच्छा शॉट दिया शुक्रिया बढ़िया मैनी तुमने कमाल का काम किया बस कल भी ऐसे ही मेहनत करना है बिल्कुल सर कल तुम्हें एक बढ़नी एसा नहीं हो सकता मैं यह नहीं कर पाउंगा मुझे डॉग से बहुत ज्याधा दशीया अरे डरो मैत वो डॉग तुमें कुछ नहीं कहेगा अंप प्लीज मेरी जगा यह सीन तुम कर लो मुझे डर लगता है तो लगता है पर इस रोल के लिए मेंस आवाज सहीं 10 अरे हां समझ नहीं आता कि हम मैं क्या करूँ कोई न कोई रास्ता तो ज़रूर निकलेगा मैनी हाई दोस्तों तुम्हारी पहचान का तरीका पता चल गया तरीका हां तुम्हें पहचानने का तरीका जिसमें कभी गलती नहीं हो सकती तो क्या है वो तरीका तुम दोनों की आव हमारी आवाज है मैनी की आवाज तुमसे भारी है हमältु नाम है नाम है अलग है हम दोनों एक जैसे है लेकिन हमारी आवाजे अलग है मैं नहीं, चिंता मत करो, समझ आ गया कि हम कल का सीन कैसे शूट करेंगे अच्छा, तो कैसे करेंगे बताओ कल सीन में हम दोनों ही शामिल होंगे दोनों? जेनी, बहुत-बहुत शुक्रिया तुम्हारा किस बात का? सब कुछ तयार है? तयार, एक्शन गार्डियन एक्स, जल्दी करो, मैं यहाँ पर हूँ जल्दी चलो, डॉग बहुत घायल है ये काम मुझ पर छोड़ दीजी आराम से बैठिए, मैं सुरक्षित आपको अस्पताल ले जाऊँगा वाव यहाँ, तो सीन में डॉग के साथ है बर्नी और आवाज है मैने की कांट, बढ़िया, बहुत बढ़िया सीन वाव, बहुत बढ़िया कर दिया शुक्रिया गार्डियन एक्स बढ़िया, बहुत बढ़िया, कमाल कर दिया तुमने नहीं, मैंने नहीं किया, तुमने कमाल किया दोनों ने किया, तुम्हें एक बहुत अच्छी टीम हो डॉट इस डॉट को मुझसे दूर ले जा प्लीज आखिरकार गार्डियन एक्स की वो फिल्म रिलीज हो रही है जिसमें मैनी और बर्नी ने काम किया है अरे वा, ये तुम हो अरे वा, ये आवाज है मैनी की इसका मतला नानी और बर्नी दोनों फिल्म में है क्या एक्टिंग की है, इतना असलों अक्टर जैसी जुड़वा माल गाड़ियां मैनी और बर्नी फिल्मी सितारे बन रहे है दोनों को बधाई हो एरिक सबसे अच्छा है एरिक यात्रियों को लेने जा रहा है सब्भी को हेलो हेलो मिल्कुल मैं इस गाड़ी में नहीं जाओगी क्यों नहीं बेटा ये बहुत दरावनी है पर ये दरावनी नहीं है ये रेल गाड़ी चला भड़ी एरिक हम कब तक खड़े रहेंगे मुझे जाना होगा वरना देर हो जाएगी माफ कीजिएगा मैम हाँ मुझे मुझे अब जाना ही होगा क्या करूं मैं काम पूरा करने के बाद एरिक वापस चूचू शहर आ रहा है मैं आ गया सर एरिक तुम ठग गये होगे हां अरे हां याद आया कल स्कूल के छोटे-छोटे बच्चे यहां घूमने के लिए आ रहे हैं छोटे बच्चे सर मुझे तुम्हारी मदद चाहिए होगी तुम बस बच्चों को चूचू शेहर की अच्छी सेहर करवा देना हां जी हाई दूस्तों एरिक क्या तुम्हें पता है स्कूल के चोटे बच्चे यहां आ रहे हैं मुझे खुशे हो दिनी है मुझे भी, मुझे भी मुझसे तो कल तक का इंतिजार ही नहीं हो रहा सबसे पहले उन्हें क्या पिखाएंगे देखो, मुझे ये काम करना नहीं है वरना मैं तुम सब की चुट्टी कर देता अरे, छोड़ो भी सब बच्चे मेरी सवारी करना चाहेंगे बच्चों से मैं बहुत अच्छे से गुलता मिलता हूँ अब बस करो अरे, सच भाई लगता है डीजल को बच्चे पसंद करते हैं हाँ हर किसी की बच्चों से बहुत जल्दी दोस्ती हो जाती है मैं क्यों नहीं कर पाता हाँ, शायद डीजल मदद कर सके तो, क्या तुम बच्चों से गुलना मिलना चाहते हो हाँ, तुम मदद कर सकते हो पर, मुझे तो पता ही नहीं अरे, मजाग कर रहा था मैं सबसे पहली बात, तुम्हें बच्चों के लिए गाना गाना है गाना गाओ? बिलकुल, बच्चों से गुल्ले मिलने के लिए एक मस्ती भरा गाना गाओ समझ गया मैं फिर उन्हें एक मज़ेदार कहानी सुनाओ पर कैसी कहानी सुनाओ? अरे यही कोई जानवरों या परियों की कहानी वाँ, अच्छा एडिया है इसमें तो तुम कमाल के हो डीजल एक बात और मैं तुम्हें अपना समझ के बता रहा हूँ एंडी के पास जाओ एंडी हाई एंडी एरिक, अच्छा लगा तुम से मिलकर एंडी, क्या तुम मुझ पर कोई पेंटिंग कर सकते हो तुम पर? हाँ, क्योंकि कल छोटे बच्चे गूमने के लिए चूचू शेहर आ रहे है तो ये बाच है, ठीक है, बना दूँगा मुझे सुन्दर बना दो, प्लीज एंडी से डिजाइन बनवा कर एरिक चूचू शेहर के लिए चल पड़ा ये डिजाइन बच्चों को पसंद आएगा ओ, ये गड़गड़ा हट कैसी है ओ, बारिश हो गई अरे नहीं, ये तो सोचा नहीं था मुझे जल्दी वापिस पहुँचना होगा अरे बापरे, अब क्या होगा बारिश की वजह से पेंटिंग खराब हो जाएगी बच्चों, ये है मिस्टर हर्प हेलो मिस्टर हर्प हलो बच्चो, चूचू शेहर में स्वागत है एरिक को देर हो गए, अची बात है मैं आ गया हेलो एरिक क्या हो गया एरिक, तुम्हारे चहरे को क्या हो गया तुम्हारा सारा पेंट, खराम हो गया एरिक क्या मैंने यह भी करवाया था, फिर बारिश हो गई बच्चों को बिठा कर, छोटी रेल गाडियां उन्हें चूचू शेहर की सेर करवा रही है देखो बच्चों, यह है फ्यूल स्टेशन वाउ, यह कितना प्यारा है चले चल के देखे पर हमें अभी रुखना होगा, वहां बच्चों का दूसरा ग्रूप अभी देख रहा है बोर हो गये सुनो बच्चों, गाना सुनना चाहते हो हाँ, जी सरूप चग चग चूचू, चग चग चूचू, चग चूचू, खुशिया मनाए हम सब मिलके और हुश होकर, चग चूचू, गाए सब मिलके अच्छा, तो फिर एक मज़िदार कहानी सुनोगे एक मज़िदार कहानी? ठीक है मैंने तीन छोटे पिग्स की कहानी सुनाता हूँ, एक बार की बात है, तीन छोटे भेडिये थे फिर एक दिन एक ताकतवर पिग आया कहानी तीन पिग्स की थी, तीन भेडिये कहां से आये? ठीक कहा, मैं फिर से सुनाता हूँ, एक बार की बात है, तीन छोटे पिग्स एक साथ रहते थे बच्चों को सैर कराने के बाद छोटी रेल गाड़ें न कठा हुई बच्चों को सैर करा के मसा आ गया सच में, उन्होंने हमारे घर भी देगी और खुप सारी मस्ती भीगी बच्चे हमेशा हसते रहे, तुमारा टूर कैसा था? मेरा टूर? अरे, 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 अराम से आप ठीक है? जी, मैडम क्या आप बच्चों के साथ फोटो किछपाना चाहेंगी? हाँ, जरूर ठीक है, बच्चों, यहाँ खड़े हो जाओ मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा मेरे साथ फोटो किछवाएगा एरिक, तुम नहीं आओगे? तुम खिछवाओ, मैं जा रहा हूँ अच्छा, क्यों? मैं ये पेंच धोना चाहता हूँ बाद में मिलता हूँ तुम से एरिक हाँ, मुझे लगता हूँ बच्चों को खुश नहीं कर पाया टिटीपो, टिटीपो कुछ दिनों बाद अपना काम पूरा करके एरिक चूचू शेहर लोट रहा है वो तो किंडर है पता नहीं क्या हो गया हाई किंडर हे एरिक ओ, ये तुम हो एरिक हाँ, हलो, क्या यहां कुछ परिशानी है हम सब चड़िया घर जा रहे थी लेकिन अचानक किंडर में कुछ खराबी आ गई दूसरी बसे अपने काम पर हैं इसलिए हम घूमने नहीं जा पाएंगे क्या मैं उन्हें ले जाओ वहां नहीं, बच्चे मुझे पसंद नहीं करते मैंने उनका दिन खराब कर दिया था क्या हम चिडिया घर नहीं जा पाएंगे मुझे को दो जानवर देखने इसका घूमने का कितना मन कर रहा है सुनिए, मैडम अगर आप चाहें, तो किंडर की जगह क्या मैं इन्हें चिडिया घर ले जाओ सच में, ये तो बहुत अच्छा होगा क्या हम चिडिया घर जाएंगे और क्या हम पिकनिक भी घरेंगे हाँ, एरिक की वज़ा से हम घूमने जाओ पाएंगे वाँ, तैंकिस तो बच एरिक कोई बात नहीं एरिक बच्चों को लेकर चिडिया घर जा रहा है वाँ तो ये लोग, हम आ गए शुक्री आयरे काम चल रहा है माफ करना बच्चों, पर चिडिया घर आज बंद है मुझे तो जानवरों को देखना था यहां आप क्या किया जा सकता है हाँ, जरा सुनिए, मैं आपको दूसरी जग ले जा सकता हूँ वहाँ पर भी जानवर है, बहुत सारे जानवर सच में, सच में वाँ अच्छों में मस्ती कह रहे है एरिक बच्चों को लेकर खेतों की तरफ जा रहा है देखो गाइक बच्ची वाँ, यह कितने प्यारे है हाँ, हेलो सर एरिक, तुम यहां कैसे आए? असल में आपसे एक मदद चाहिए अ, मदद? तुम क्या चाहते हो? मैं बच्चों को लाया हूँ और मैं सोच रहा था, आप इन यह जगा दिखा दे अच्छा है, मैं दिखा दूँगा शुक्रिया सर खेतों में बच्चे बहुत मौच मस्ती कर रहे हैं ऐसे दबाओ, और दूद बाहर लगता है बच्चे बहुत खुश है मुझे अच्छा लगा, शुक्रिया, गुडबाई सर बहुत अच्छे, बाई अरिक एरिक, वो जगा बहुत बहुत अच्छी थी ठीन कहा, चिरिया घर में घूमने से भी ज्यादा मजा आया हमें वहाँ ले जाने के लिए शुक्रिया एरिक मुझे अच्छा लगा ले जाके बच्चों, घर जाने का समय मुझे घर नहीं जाना है मैम, एरिक के साथ थोड़ी दिर और केलना चाहते हैं हम सब मुझे लगता है एरिक ठक गया होगा मैं तो बिल्कुल नहीं ठका, मैं कुछ और जगा ले चलूँ सच में, ये तो बहुत लज़िदार है ठीक है, तो चलते हैं हम सब एरिक बच्चों को लेकर खोले मैदानों से गुजरा जहां रंग विरंगे फूल खिले हुए थे और फिर समुद्र किनारे बने बंदर गाह गया सब बच्चे उपर देखो, स्वागत है ये कितना प्यारा है चग चग चुचू चग चग चुचू खुशिया मनाएं हम सब मिलके और खुशोकर चग चुचू काएं हम सब मिलके और फिर उनके अलग होने का समय आ गया बहुत-बहुत शुक्रीया, एरिक तुम्हारी वज़ा से आज अम सब घूंपाए आज का दिन मज़ेदार था बहुत खुश है हम सबसा अच्छे हो एरिक मुझे अच्छा लगा मुझे तुम्हें बाई बोलते हूँ अच्छा नहीं लग रहा उच्छे भी एरिक क्या तुम हमारे साथ फोटो लोगे हाँ प्लीज बताओ एरिक क्या कहते हो तुम ज़रूर क्यों नहीं ठीक है त्यार हो जाओ एक दो ते लगता है पिकनिक के दौरान एरिक और बच्छों की अच्छी दोस्ती हो गई आज तुम सच में सबसे अच्छे रहे एरिक जीजर और रोगी देखो वो रहा डीजल लेकिन वो कहा जा रहा है हाई जीनी हाई सिंग सिंग हलो कहा चा रही हो तूरूरूरूरूरूर।cidos से मिलने के लिए तुम जो साथ गूमने गय थे ऩय गया था रोगीflowर्यों को बाद में मिलता हो तुम से ठीक है उसे रोगी के साथ गूमना बहुत पसंद है हाँ शायद रोगी है रीजो तुमने कल रात गार्डियन एक्स देखा हां क्या कमाल का एपिसोड था हम है कभी निहार मांने वारे गार्डियन एक्स दुनिया की रक्षा है काम मेरा कैसा बूला अच्छा बूला ना मैंने मैं तो इससे भी अच्छा कर सकता हूं अल्ट्रा गार्डियन बीम पायर अच्छा हेल गार्डियन जरब वहां तेको बोहां कितना सुंदर लग रहा है ना बहुत सुंदर आज का दिन तो बहुत मज़िदा था तू बताओ कल हम क्या देखेंगे क्या तुम कल जाकर सूपर्मून देखना चाहोगे सूपर्मून वो क्या होता है रूबी ऐसा बहुत कम होता है जब चान्द प्रिक्वी के ज्यादा पास होता है वाँ क्या सच में हाँ मैंने सुना था कि तुम सूबर मून को देखकर कुछ मांगोगी तो वह तुम्हें मिल जाएगा कितनी अच्छी बात है उसके लिए इंतजार करना मुश्किल है यही क्या बात है तो चलो कल मिलते हैं चांद देखने के लिए मुझे एक शांदार जगा पता है मजा आएगा ओ टीटी पोकी कल चुट्ती है उसे भी साथ ले आऊँ ठीक है तो मैं डायों को भी अपने साथ ले आऊँगा ठीक है सूपर मून हाँ हम उसे देखने जाएंगे चांद बहुत बड़ा नजर आता है अरे वा बहुत मन कर रहा है मेरा भी रोगी को मिलने की खुशी में डीजल को नीद ही नहीं आ रही वहाँ जाते हुए मैं मज़ितार कहान्या सुनाओंगा और मस्ती भरे गाने भीगाओंगा फिर वो मेंढग राजकुमार बन गया सेच में वो मेंढगी क्राजकुमार बन गया क्या बात कर रहे हूँ अच्छी लगी रोगी पईयों पर उचल उचल कर हसेगा काश सुभा अभी ही हो जाए सुपरमून को देखने के लिए सब ही दोस्ते कठा हुए हाई दोस्तों आ गये हम दोनों सही समय पर आये हो तुम चल चलो अब चलते हैं कितना मज़ा आने वाला है आज हाँ ये बताओ दोस्तों क्या तुम कहानी सुनना चाहोगे हाँ जल्दी सुनाओ ना मुझे पता है अच्छी होगी किस दीस की कहानी है तो मैं सुनाता हूँ एक समय की बात है पहाड़ों पर एक खरगोश रहा करता था एक दिन मेरी तो हसी नहीं रुक रही तुमें बहुत अच्छी कहानी आती है डीजल ये डीजल खुश हुआ क्या तुम्हें पसंद आई रोगी रोगी मेरी खायाल से रोगी सो गया सो गया बताओ रोगी सो रहा है या नाटक कर रहे हो ठीक है सर आप ध्यान से उत्रियेगा क्या ये सच में सो गया है रोगी चलो उड़ चाओ शायद रोगी को कल बहुत काम करना पड़ा होगा शायद यही वज़े होगी ये क्या बात होई भला सुनो रोगी को जगाने के लिए चलो इक अच्छा सा गाना गाटे है हाँ ठीक है बड़ी बड़ चलती चले तुम इंतना हिल क्यो रहे हो रोगी जा गया दो अरे दोस्तों मुझे सूने दो मैं इतने शूर में सू नहीं पा रहा हूँ क्या वहाँ पहुचने पर मुझे जगा देना तुम फिर से सूऊगे क्या मैं रात को देर से सूया था तो नीद आ रही है इसका ये मतलब तो नहीं कि तुम पूरे दिन सूगे वहां पहुँचने तक मुझे एक जपकी तो लेने दो सोने दो उसे सोना ही था तो हमारे साथ आये ही क्यों क्या नहीं ये बात नहीं है रास्ता भी को कहा जा रहे हैं तूं जीजल रोगी अरे नहीं ये क्या हो गया हम अगर इन पट्रियों पर गए तो लंबा चक्कर है ये क्या डीजल और रोगी अपनी लड़ाए की वजह से गलत रास्ते पर निकल गए तीटीपो टीटीपो टायों हां तो तुम पहुंची गए हां बताओ कहां है सुपर्मून दिखाई नहीं दे रहा क्या करें अचानक बादल छा गए और चांद बादल में छुप गया अगर तुम थोड़ा से जल्दी आय होते तो तुमको चांद दिखाई दे जाता सच में मैं नहीं देख पाया एक के बाद दूसरी मुसीबस सब तुमारी वजह से हुआ है रोगी क्या मैंने क्या किया आज मैं गाना गाने और कहानिया सुनाने की तयारी करके आया था लेकि अब अपने आपको सही ठेहराने की कोशिश बिलकुल मत करो रुको अभी दिखाता हूँ यह काम क्यों नहीं कर रहां बहुत अजीब बात है मैस करो बहुत हुआ मजाग मैं मजाग नहीं कर रहा मैं सच में तैयारी करके आया था अरे छोड़ो अब मैं चा रहा हूँ जा रहे हो तैयो जल्दी आओ चलो चलते हैं चलो मैं डीजल और टायो वापस घर जा रहे हैं सुनो डीजल मुझे तुम्हें कुछ बताना है क्या बताना है तुम जानते हो रोगी रोगी के बारे में मैं कुछ नहीं सुनना चाहता इस वक्त देखो डीजल बात सुनो असल में कल रात रोगी रोगी ओ टायो तुम जा गहे हो इतनी रात को तुम कहां गए थे मैं कंट्री स्टेशन गया था लेकिन क्यों गए थे तुम तयारी करने एक बहुत ही चौकाने वाले तोहफे की तोहफा क्या है वो बताओ ना बताओ मुझे उसके लिए तुम ही इंतजार क वो सारी तयारियों में लगा था इसलिए वो ज्यादा देर सो नहीं पाया क्या सच में इसका मतलब जो कुछ भी रोगी ने हमसे का वो सब सच था हाँ अब मुझे बुरा लग रहा है डीजल आस्मान में देखो आस्मान ओ सुपर मून निकल आया ये तो उतना ही बड़ा है क्या जितना रोगी ने कहा है अगर आम में कुछ मांगूं तो वो पूरा हो जाएगा तायो कुछ मांगना चाहते हो तुम हां क्यों नहीं मैं चाहता हूं कि हम सब दोस्ते एक साथ हो और साथ में सुपर मून देखे डीजल बताओ तुमने क्या मांगा सिर्फ इतना कि मैं दोस्तों के साथ सुपर्मुन देखूं तो हम फिर से पहाड पर चलते हैं हो सकता है कि सुपर्मुन तुम्हारी ये इच्छा पूरी कर दे तुम्हें ऐसा लगता है जल्दी कयो चलते है रोगी चीटीपो वो चले गए होंगे डीजल यह आवास तो रोगी चीटीपो तुम वापस जाहीं रहे थे कि हमें सुपर्मुन दख गया तो मैंने यह मांगगा की मैं इसे सबके साथ ही देखूं यह मांगा मैंने भी बिल्कूल यही मांगा जो तुमने मांगा सुने डीजल, हाँ, मैं पूरा दिन सोना नहीं चाहता था, मुझे माफ कर दो, ऐसा मत कहो, टायो ने बताया कि तुम देर राट तक यहां आने की तयारी करते रहे, और मैं नाराज हो गया, मुझे माफी मांगनी चाहिए, ये बताओ, तुम पूरी राट तयारी क्या कर रहे थे, ब कोई बात नहीं कम से कम हमने सूपर्मून तो एक साथ देखी लिया ना हाँ सही कहाँ चारों दोस्त साथ में खड़े होकर सूपर्मून देखते रहे मैं तो भूली गया टायो टीटीपो तुमने सूपर्मून से क्या मांगा तो मैंने ये मांगा कि रोगी और डीजल की फिर स दोस्ती हो जाए सच में मैंने भी हम सभी की इच्छाए पूरी हो गई हां दोस्तों बात बताओं मिलकर मांगते हैं कि आतिश बाजी हो जाए कि आतिश बाजी हो जाए हां शायद सूपर्मून हमारी इच्छा भी पूरी करते यह बहुत बढ़ी आइडिया है हां यही कर दो कि जल्दी जल्दी पटन दबाओ हाँ ठीक है काश ये काम कर जाए चलो हमने कोशिश दोगी शायद एक ही इच्छा पूरी होती है मेरी इच्छा पूरी हो गए सूपर्मून अब ज्यादा अच्छा लग रहा है तुम्हारा बहुत शुक्रिया रोगी मैं खुश हूँ क्योंकि तुम खुश हूँ सभी दोस्तों को एक साथ सूपर्मून का मज़ा लेते हुए देखकर अच्छा लग रहा है पर उनकी दोस्ती को देखकर भी संग संग का राज सिंग संग काम के बाद वापस शहर लौट रही है मैं आ गई सिंग संग आ गई हलो ठीक सुमें पर याई हम लोग गाना बज स्टिरू करने ही वाले थे तो चलो मिलकर गाते हैं संग संग गाना मैं गाओं कोई मज़ेदार गाना गाते हैं हां कौम सा गाना गाएं माफी चाहती हो दोस्तों दर असल मुझे आज चल्दी सोने जाना है इसलिए मैं नहीं गापाऊंगी ओ अच्छा चलो कोई बात नहीं अगली बार गाएंगे बाई तो क्या हम लोग शुरू करें दो चुचु चग चुचु मिलकर गाएं खुशिया मनाएं जग चुचु खुशो कर गाएं जो इसलिए और गाएं हां कितना पेशु रगाया सिंग सिंग कोई बात नहीं मुझे शर्म आ रही है हां काश मैं अभी अच्छा गापाती हां आज सिंग सिंग की छुट्टी है समझ नहीं आ रहा कि आज की दिन में क्या करूं कैसी हो दोस्त चलो गूमने चलते हैं मज़े करेंगे अच्छा ठीक है बढ़िया तो क्या साथ में गाना काओगी गाना मैं काओ हां कल तो तुम बच कर निकल गई थी आज नहीं बच पाओ पाफी चाहती हो मुझे जाना होगा क्या मुझे पता है कि आज तुमारी चुट्टी है मेरा मतलब ऐसा तो नहीं कि तुम हमारे साथ नहीं गाना चाहती क्या नहीं ऐसा नहीं है फिर क्या बात है तुम जूट क्यू बोल रही हो क्या तुम हमें पसंद नहीं करती हो ऐसा त तो फिर क्या बात है? सचका हूं तो मैं गाना बिल्कुल भी अच्छे से नहीं गाबाती अच्छा? कुछ दिन पहले मैं सब के साथ गाते हुए बहुत बेसुरा गाने लगी मैं एक्तम से शर्मिंद हो गई थी मैं समझ सकता हूं काश मैं भी तुम सब के जैसा अच्छा गाबाती तो हमारे सामने गाओ गाओ हम तुमें सिखा देंगे अभी अगर मैंने फिर से गलत गाया तो कोई बात नहीं हम मदद करेंगे तो कोशिश करती हो छोड़ चले शहर और भीर भार मुझे कुछ सुना ही नहीं दिया थोड़ा उंचा गाने की कोशिश करो हाँ छोड़ चले शहर और भीर भार मैं नहीं गापाऊंगी अच्छा तो तुम्हें हम दोनों के सामने गाने में जिजक हो रही है तो तुम तब प्रैक्टिस करो जब कोई पास नहो यह तो बहुत ही अच्छा आइडिया है जब कोई पास नहों तुम प्रैक्टिस करोगी तो अच्छे से सीख जाओगी सच यह पताने के लिए शुक्रिया मैं आज यह प्रैक्टिस शुरू करूँगी जरूर बाद में मिलते हैं गुड लग सिंग सिंग कर दो स 논ष न खुड जा प्रैक्टिस करने के लिए सिंग सिंग खाली अधिटारियम में जा रही है इस समय यहां कोई नहीं आएगा पहली पावर चल्दी करो हेलो सिंग सिंग तुम यहां यहां क्या कर रही हो वो तो मि शायद मुझे पता है तुम गार्डियन एक्स देखने के लिए काफी जल्दी आ गई ना हां हां सही का मैं चाहती थी मुझे कोई अच्छी जगा मिले क्या तुम्हें अभी गाने की आवाज नहीं सुनाई दी तुमने गाना सुना हां सुना शायद ऐसा गाना जो मैं जानता हूं शायद गलती लग यहां कोई आसपास दिखाई नहीं दे रहा तुम यहां क्या कर रही हो हाई मिस्टर हर वो मैं कितनी अच्छी हो मैं मच्रियां पकड़ने आया था तुम मुझे लेने आ गई कि यहां शुक्रिया शुब्षे इतना ध्यान रखने के लिए यह मेरा फर्स है हां चलो चलते हैं हां पता नहीं कब प्रैक्टिस कर पाऊंगे प्राक््टिस करने के लिए कोई अच्छी जगह डून रही है। ठीक है। ये जगा सही है। हलो सिंग-सेंग हलो मैम। ये जगा भी खानगे ठीक नहीं है। या इसके आवाद में किसी को सुनाई नहीं देगा। चले और चहर तीबो यह खराब हो गया मैं यहां पी प्रैक्टिस नहीं कर पाऊंगी सुनसान जगा है आरे हो ही नहीं सकता मैं सच कह रहा हूं वहां कोई नहीं होता एक्डम वीरान है वो हाई दोस्तों हेलो सेंग सेंग हेलो तुम दोनों किस जगा की बात कर रहे हो अजीब जगा है इंडस्ट्रिल एरिया में पुराना गोदाम है जो कि एक दिम सुनसान पड़ा है जब मैं वहां से निकलता हूं तो मुझे डर लगता है इसमें डरने वाली क्या बात है माल गाड शुक्रिया उसने मुझे शुक्रिया क्यों कहा मुझे नहीं पता है टिटीपो टिटीपो सिंग सिंग पुराने गोदाम की ओर चल पड़ी वाव वाकई बहुत संसान जगा है शाहिद वो होगा कोई पुराना गोदाम अंदर चलती हूं हाँ यहां कोई मितंग नहीं करेग ठीक है? शिरू करती हूँ मैं अब. अगले दिन सिंग सिंग फिक्स और लिफ्ट के पास आई. हाई फिक्स, हाई लिफ्ट. हे! हाई सिंग सिंग. हेलो, क्या तुमने प्राक्टिस शुरू कर दी है? हाँ, मुझे एक बहुत अच्छी जगा मिली है. वाह कौन सी जगह है इंडस्ट्रेल एरिया में पुराना गोदाम है वो इस्तिमाल में नहीं है इसलिए खाली है अच्छी जगह है जब अच्छा गाने लगो तो तुम्हें हमारे साथ गाना होगा ठीक है वादा वादा रहा चलती हूँ मैं प्रैक्टिस करने जा रही हूँ अच्छे से करना कभी आया पुल और कभी पहार फिर आया जगल जगल चोटी चिडीया बोलीं ची की की ची आओ मैंने एक दो चेकलती नहींगी ये काम के बाद डीजल इंडस्ट्रिल एरिया से गुजर रहा है यही वो जगह है जो लोकों ने बताई थी पर यह डरावनी तो बिल्कुल भी नहीं है यह आवाज क्यासी है यहां तो कोई नहीं है यहां कोई पूत नहीं है यहां कोई आवाज सुनाई दी है अभी मेरा वहम होगा सुनो दोस्तों मुझे पचाओ क्या हो गया बताओ क्या बात है इंडस्ट्रिल एरिया में एक भूत है और मैंने इस भूत की आवाज सुनी है जरूर तुम्हें गल्ती होई होगी नहीं ऐसा नहीं है वह गारा था तिल मेरे ख्याल से स्टील के पुराने गोदाम से आ रही थी स्टील के पुराने गोदाम से अरे नहीं सिंग सिंग इस समय उस गोदाम में ही है क्या अगर सिंग सिंग को भूत ने पकड़ लिया तो क्या होगा हमें जल्दी ही कुछ करना होगा चलो सिंग सिंग को बचाते हैं हा चोटी रेल गाड़ियां सिंग सिंग को ढूंडने के लिए गोदाम जा रही हैं सिंग सिंग कहा हो तुम जवाब दो अगर उसका अपहरण हो गया होगा तो नहीं ऐसा नहीं होगा वो पक्क ठीक होगी यह फूत की आवास लगती है मुझे मुझे डर लग रहा है रूप जाओ दोस्तों शायद आवास यहां से आ रही है यह तो कुण गा रहा है यह पक्का वह भूत आ रहा है मतलब उसने सिंग सिंग पर कपजा कर लिया है चलो उसे बचाते हैं ठीक है दोस्तों तेन तक गिनने के बाद एक साथ अंदर जाएंगे हम समझ गये एक दो तीन सिंग सिंग तुम ठीक हो ना कहां चला गया वह भूत कौन सा भूत हमने अभी भूत की डरावनी आवास सुनी थी कोई भूत डरावना गाना गा रहा था गाना गा रहा था गाना तो मैं गा रही थी इसका मतलब कोई भूत नहीं है हमें लगा यहां कोई भूत है इसलिए हम सब तुम्हें बचाने के लिए आए थे सच में ? तुम्हें डर लग रहा था तब भी तुम सब यहाँ आए हा? इसका मतलब तुमने मुझे गाते हुए सुना है ना ? हाह maybe हमें लगा भूत गा रहा है क्या? लेकिन तुम इस पुराने गोदाम में क्यों गा रही हो क्योंकि मैं बहुत बेसुरा गाती हो और मैं तुम्हारे सामने गाही नहीं पाती थी इसलिए मैं यहां अकेले प्रैक्टिस कर रही थी अच्छा वेकिन अभी है तो हमने तुम्हें बहुत आछा गाते सुना अच्छा गाते हुए पर उतरा नहीं जितना मैं गाता हूँ अगर मुझसे बूचो तो तुम बहुत आछा गाती हो सिंग सिंग सच मेह, शुक्रिया दोस्तों. इसका मतलब सबको तुम्हारा गाना बहुत ज्यादा पसंद है. अगर ऐसा है, तो सिंग-शिंग, चलो तुम्हारा गाना सुनते हैं. अगर तुम कहते हो तो. कभी आया पुल और कभी पहार. फिर आया जंगल, जंगल. छोती चेडिया बोली. एक बाद फिर से. ऐसा लगता है, अब सिंग-शिंग में अपने दोस्तों के सामने गाने का आत्मविश्वास आ गया है. काम करने के बाद डीजल चूचू शहर वापस आ रहा है. पिकानी खड़ी है. कानी, बताओ, अब हम क्या खेलेंगे. कुछ मज़ेदार है. अच्छा, सोचने दो, क्या मज़ेदार करें. हाई कानी, यहां क्या कर रही हो तुम? हाई डीजल, कैरी को कुछ अचानक काम पढ़ गया. इसलिए मैं इन ननी कारों को संभाल रही हूँ. हाई, तुम सबसे मिलकर अच्छा लगा. मेरा नाम डीजल है. हाई डीजल. वाउ, तुम कितने बड़ी हो. मैंने पहले बार रेल गाड़ी को इतने पास से देखा. हाँ, मैं बड़ा और अच्छा तो हूँ ही. और आवाज भी सुनो. डीजल एक माल गाड़ी है. यह अपने माल बोगी पर भारी समान खीचता है. यह हैं, समान रखने के लिए बोगी. मुझे इनकी सवारी करनी है. हमें भी सवारी करनी है. देखो बच्चों, डीजल काम करके ठक गया है. उसे आराम करना है. अरे कोई बात नहीं, मैं तुम्हें सैर करवा दूंगा. डीजल ने नन्ही कार्स को बिठा लिया और उन्हें गुमाने लगा. लगता है डीजल बिल्कुल मेगा ट्रेन जैसा है. अरे नहीं, डीजल मेगा ट्रेन से भी कहीं जदा अच्छा है. मेगा ट्रेन मतलब दुम्हें की सबसे दमदार रेल गाड़ी. हाँ, डीजल बहुत अच्छा है. तो डीजल इतना अच्छा है. शुक्रिया. चुट्टी होगी मैं तुम सबको खदान और बंदरगाह ले जाओंगा अगला देन टीटीपो और डीजल काम पूरा करने के बाद शहर लोट रहे हैं टीटीपो मेगा ट्रेन के बारे में सुना है तुमने जरूर सुना है मेगा रेल दुनिया की सबसे दमदार रेल है मैंने स ज्यादा अच्छी कौनसी रेल है तुम्हें गर्व होना चाहिए वो ट्रेन मैं हूँ क्या तुम हो कल में नन्नी कारों से मिला और उन्होंने कहा मैं मेगा ट्रेन से ज्यादा अच्छा हूं ऐसा इसलिए क्यूकि अभी वो इतनी छोटी है कि कि किसी अच्छी रेल से मिली नहीं है किया तुम्हारा मतलब मुझसे भी कोई अच्छी ट्रेन है मेरा मतलब था एक बार नन्ही गाडियां दूसरी रेल गाडियां को देख लेंगी तो उनका विचार बदा सकता है जो तुम्हारा मन करें तुम सोचते रहो वो चाहे जिस से मिलने लेकिन नंबर बन तो मैं ही हूँ मुझे तो ऐसा नहीं लगता अरे छड़ो आज डीजल का नन्ही कारों से मिलने का दिन है ओ रहे वो रहे वो पूरे एक हफ्टे तक ये सिर्फ तुमारी बाते कर रही थी हम आज का इंतजार कर रहे थे सच में तो आज के दिन हम खूब मौज करेंगे अब तुम आ गए हो तो मैं काम पर जा रही हूँ दीजल इन सब का ध्यान रखना ठीक है तुम बिल्कुल चिंता मत करो तो बताओ प्यारे बच्चों घुमने के लिए तयार हो तो चलते हैं मुझे इन बच्चों पर अपनी छाप छोड़नी पड़ेगी डीजल नन्ही कारों को लेकर ख़दान पहुंचा तो इस जगह में काम करता हूँ वाव यह बहुत अच्चा है जानता हूँ यहां से मैं भारी चटाने उठा कर ले जाता हूँ बहुत भारी होंगी वो बहुत भारी इसलिए इस काम को हर रेल गाड़ी नहीं कर सकती तुम कमाल के हूँ ये तो मेरे लिए चुठकियों का काम है कोई गानो दोरा है क्या वो इनके पास कितने सारी माल बोगी है मस्तिकारे चक डीजल आया हुआ है हाई जेनी हेलो डीजल बड़ी प्यारे महमाने तुमारे साथ हेलो कितनी भारी चटाने खीचते हुए तुम गाना कैसे गा लेती हो डीजल ने बताया ये का मुश्किल होता है अगर काम करते हुए गाना गाउ तो मुश्किल नहीं लगता वाव, ये तो पता ही नहीं था, गाना बहुत अच्छा था, दुबारा सुना दोगी? हाँ, सुना दो प्लीज ठीक है, चोडी ट्रेन चग चुचू, चले मिलकर चग चुचू, पर प्रिपर चग चुचू, काहे हम चग चुचू, बस्ते के रहें चग चुचू, जो से काहें चग चुचू, लगता है, ननी कारों को जय ही अच्छी लगी मेरा मतलब था नंधी गाड़ियां दूसरी रेल गाड़ियां को देख लेंगी तुमका विचार बदल चकता है चुचु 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 जेनी तुम बहुत अच्छे गादी हो जेनी, तुम्हें काम पर नहीं जाना है क्या, या बस यहीं पर खड़ियों के गाना गाती रहोगी सही कहा, बच्चों, सॉरी, लेकिन मुझे अब जाना होगा जरूर मिला, जरूर मिलेंगे बच्चों बाइ, जेनी, बहुत अच्छी है हाँ, बहुत अच्छी अच्छा बच्चों, तैयार हो जाओ, हम दूसरी जगह चल रहे हैं ठीक है डीजल जरूर परिशान होगा, क्योंकि नन्ही कारें सोचती हैं कि जेनी उससे बहतर है इस बार डीजल नन्ही कारों को बंदर गाह ले गया वाव, शायद यहां कोई और रेल गाड़ी नहीं आएगी जो इन्हें मुझसे जादा अच्छी लगे वाव, कितनी बड़ी है, डीजल वहां ऊपर कौन है वो क्रेनी है, क्रेनी वाँ, डीजल, तुम नम्नी कारों को लाए हो, वाव आप कितने बड़ी हो, यह यहां पर आई है यह देखने कि मैं बंदर गाह पर क्या काम करता हूँ क्रेनी, हाँ, मैंनी हलो, क्रेनी, ओ, डीजल, आज प्यारी प्यारी नन्नी कारों को ले जा रहे हो हाँ, मैं इन्हें बंदर गाह दिखाने लाया हूँ यह तो अच्छी बात है क्रेनी आज मैं क्या ले जाने वाला हूँ बता दूँ आज बहुत भारी सामान है तो क्या हुआ सब रख दो क्रेनी यह वाव यह तो बिल्कुल सूपर हीरो जैसे है बहुत दंडार है ठीक है लोडिंग लोड कर रहा हूं इतना सारा सामान बहुत जदा है इतना ज्यादा सामान यह कुछ नहीं है मेरे लिए ठीक है अब मैं चलता हूँ बाई बच्चो मिलते हैं मैंनी बहुत ताकत्वर है और उसके आवास बहुत दमदार है ठीक है मैं भी इतना सामान ले जा सकता हूं और मेरी आवाज उससे ज्यादा भारी है मैं सुनाता हूं या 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 बस करो डीजल कहीं तुम्हारा गला ना छिल जाए अब नन्ही कारों के घर जाने का समय आ गया है आज बहुत मज़ा आया ना दोस्तों हाँ मैरी की जावाज दमदार थी बिल्कुल सूपर हीरो जैसी सच में काश में जैनी से तुबारा मिल पाती दोसरी रेल गाड़ियों की हितारीफ हो रही है अब मैं क्या करूं मैं नहीं दिखाता हूं कि मैं किता तेज तोड़ता हूं ये बात मेरे दिमाग में पहले क्यों नहीं आई सूनो बच्चो क्या मैं तुमें तेज चल कर धिखाऊं थीक है तो ठीक है लो में चला वाँ वो रेल कितनी तेज थी कितनी तेजी से निकल गई थी न डीजल अभी कौन से ट्रे इफ शेश न गई थी वह एक्सप्रेस रेल सिंग सिंग थी पता नहीं एक्सप्रेस प्रेंग पर बेट कर कैसा लगता होगा लगता है बहुत मज़े आते होंगे हाँ सही कहाँ मेरा प्लान फिर फेल हो गया डीजल नन्ही कारों को वापस गाने के पास ले गया तुम सबने मज़े किये ना हाँ हमने बहुत कुछ देखा हमने बहुत अच्छे अच्छे रेल गाड़िया और एक बड़ी सी क्रेन देखी बहुत मज़ा आया शुक्रिया डीजल नन्ही कारों का दिन बहुत अच्छा भी ना ठीक है अब मुझे चलना चाहिए गुडबाई अनों ने मेरे बारे में एक शब्द भी नहीं कहा जरूर दूसरी रेल गाड़िया उन्हें मुझसे ज्यादा पसंद आई होंगी अगले दिन डीजल काम के बाद घर आया ओ, हेलो डीजल टीटीपो, कहां जा रहे हो तुम? और्डिटोरियम में, वहां नन्ही कार आई है नन्ही कारे? वो यहां क्या कर रही है? सुना है, वो किसी खास रेल से मिलने आई है सच में? क्या वो मुझसे मिलने आई है? और मैं सोच रहा था कि उन्हें में अच्छा नहीं लगा तो चलो, चलते हैं ठीक है वो वहां है वो दूसरी गाड़ियों से मिलने आई है मुझे समझना चाहिए था कि मेरे लिए नहीं आई है चलो टीटी पो, मैं जा रहा है क्यों टीजल, रुख जाओ देखो टीजल टीजल तुम बहुत देर में आई डीजल हम तुमे कुछ दिखाना चाहते हैं टीजल क्या मुझे? एक मिनट रुखो ठीक है एक, दो, तीन टादा वो, यह तो मैं हूँ हाँ, हमने उस ट्रेंग की ड्राइंग बनवाई जो हमें सबसे अच्छी लगी अ, अच्छी है ना डीजल, मुझे जलन हो रही है मुझे भी मैंने तो सोचा था कि दूसरी रेल गाड़िया तुमें ज्यादा अच्छी लगी ओ, ऐसा कैसी सोचा हम सबको तुम सबसे अच्छे लगे डीजल हाँ, तुम्हारे सब खुमकर बहुत मिसी आए तुम दुनिया की सबसे अच्छी रेल हो डीजल मैं हूँ ना तुमने सुना उन्होंने अभी अभी क्या कहा मानते हो ना मुझसे अच्छा कोई नहीं है ओ, बस करो नन्ही कारों की नसर में सबसे अच्छी रेल है डीजल बदाई हो डीजल ट्रेन वाश खराब हुआ आज बर्नी की छुट्टी है कमाल का दिन है चलो नहा लूँ मज़ा आ गया शुक्र है चल गया मैं तो डर ही गया था चलो यहां से चलता हूँ अरे अब यह दर्वाश ग्यों नहीं खुल रहा है अरे नहीं, लगता है ट्रेन वाश में कोई खराब ही आ गई है कोई सुनो, बाहर कोई सुन रहा है तो दर्वाश खोलो प्लीज मदद करो खोलो क्या कोई है बाहर आखिर खोली गया यह तो बहुत ही डरावना था कैसे है मिस्टर हर्ब ओ बर्नी तुम जल्दी जाग गए आज तो तुमारी चुट्टी है हाँ, मैं वो स्टेशन के फेस्टिवल में जा रहा हूँ अच्छी बात है, जा खुब मज़े करना शुक्रिया क्या मैं मिस्टर हर्ब को ट्रेन वाश के बारे में बता दूँ मिस्टर हर्ब, ट्रेन वाश में कुछ खराबी हो गई है ओ, अच्छा, चलो अभी देख लेते हैं अभी? जी सर, ऐसा हुआ तो मैं फेस्टिवल नहीं जा पाऊँगा तुम कुछ सोच रहे हो क्या नहीं, सर मैं कुछ भी नहीं सोच रहा, मैं आपसे बाद में मिलता हूँ सर अच्छा ठीक है बर्नी, बर्नी जी कही है, मिस्टर हर्ब माफी चाहता हूँ, लेकिन क्या तुम शेहर वापस आ सकते हो? लेकिन क्यों? डीजल को काम पर जाना था, लेकिन एक ट्रेन वाश खराब हो गया है और वो अंदर फस गया है क्या? डीजल फस गया है? हाँ, मुझे उसकी जगे किसी और को भेजना होगा क्या तुम जा सकते हो, बर्नी? जी, जी हाँ, जरूर, मैं अभी पहुँचता हूँ क्योंकि डीजल फस गया है, इसलिए उसका काम बर्नी कर रहा है डीजल नहाते हुए फस गया क्योंकि मैंने किसी को कुछ नहीं बताया था हेलो, बर्नी टीटी पो काम क्यों कर रहे हो, आज तो तुम्हारी छुट्टी है डीजल को कुछ काम आ गया है, इसलिए मैं उसकी जगा पे जा रहा हूँ अच्छा, लेकिन बर्नी, तुम तो वेस्टेशन फेस्टिवल में जा रहे थे ना बहुत बुरा हुआ, तुम नहीं जा सके कोई बात नहीं, हो जाता है कभी-कभी मेरी नजर में तुम सबसे अच्छी रेल-गाडी हो अच्छा तो मैं भी काम पर निकलता हूँ, बाद में मिलते हैं मिलते हैं, ये मैंने अच्छा काम नहीं किया अगर सबको पता चल गया कि मैं चुप रहा था तो ट्रेन वाश में खराबी हो रही थी और तुमने बताया भी नहीं ये अच्छी बात नहीं है मुझे तुमसे ऐसी उमीद नहीं थी, बर्नी तुमने हमें बताया क्यों नहीं हमारी चिंता ही नहीं बिलकल काम के बाद बर्नी वापस चुचु शहर आ गया उमीद है डीजल की तब्यट ठीक ही होगी हाई बर्नी डीजल पता चला तुमने मेरी जगा ड्यूटी की शुक्रिया दोस्त प्लीज, शुक्रिया कहने की ज़रूरत नहीं मैं अब जाकर आराम कर लेता हूँ ठीक है, गुडबाई लगता है बढ़ने का मुख ठीक नहीं है अरे उसे तो आज फेस्टिवल में जाना था मेरी वज़े से वो जा नहीं पाया असलिए परिशान होगा मुझे बहुत बुरा लग रहा है डीजल जल्दी जाक गया हलांकि आज उसकी छुट्टी है उमीद है मुझे देर नहीं हुई मैं बर्णी के डिबबे पहले से तयार करके रख देता हूँ ये लग गए हाई सेटर डीजल बर्णी को जो डिबबे लेकर जाने है वो कहां पर है क्यों क्या हुआ मैं उसके लिए पहले से तयार करके रखूँगा वाव वो वहाँ पर है बहुत बहुत शुक्रिया सेटर मिल गए बर्णी आज बहुत ही खुश हो जाएगा बर्णी डीपो की तरफ जा रहा है गुड मॉर्निंग बर्णी डीजल तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तड़ा मैंने तुम्हारी ले डिप में निकाल कर रखे है तुमने निकाले बहुत बहुत शुक्रिया डीजल कोई बात नहीं बर्णी अच्छा बाद में मिलता हूँ अब बाई तुम्हारा दिन अच्छा हो सब कुछ ठीक चल रहा है यह क्या तुको बर्णी बताओ क्या बात है सेटर तुम बंदर का जा रहे हो तो फिर डिब्बे ख़दान वाले क्यों ले जा रहे हो अच्छा हाँ डिब्बे बदल लो शायद मुझसे गडबड हो गई बर्णी ने माल बोगी बदल ले माफी चाहता हूँ मुझसे गलती हो गई होगी कोई बात नहीं हो जाता है बर्णी जी कहिए तुम्हें अब तक रास्ते में होना चाहिए था यहां क्यों रुके हुए हो माफी चाहता हूँ मैं बस अभी निकलता हूँ जल्दी मिलेंगे दोस्तों यह क्या हुआ अब मैंने बर्णी को देर भी करवा दी डीजल कितना काम कर रहा है मेरे लिए अब तो मुझे बहुत दुख हो रहा है कितना बुरा हुआ टिटीपो टिटीपो टीजल हाई जीनी तुम्हारी तो आज छुट्टी है किस्मत अच्छी है अगर आज मेरी छुट्टी होती तो मैं वे स्टेशन फेस्टिवल में जाती अरे क्या बात कर रही हो वो स्टेशन फेस्टिवल कल खत्म हो गया नहीं एक दूसरी जगे पर चल रहा है क्या? सच? पताने के लिए शुक्रिया जीनी मुझे अभी जाना है, बाई हाँ, डीजल कितना खुश है काम करने के बाद बर्नी वापस शहर आ रहा है बस बहुत हुआ अब मुझे डीजल को सब कुछ सच बता देना चाहिए बर्नी को अब तक वापस आ जाना चाहिए वो आ गया डीजल बर्नी डीजल, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहिए मैं तुम्हें कहीं ले जाना चाहता हूँ वेव फेस्टिवल एक दूसरी जिगाँ पर चल रहा है फेस्टिवल? हाँ, कल तुम मेरी बज़स से नहीं जा पाए थे तो आज हम दोनों चलते हैं चलो ना चलते हैं, प्लीज हाँ, ठीक है, चलो, चलते हैं तो फिर चलो दोड लगाएं बर्नी, तुम ठक गए होगे ना मैं तुम्हें खीच कर ले जाता हूँ तुम आराम कर लो नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है तुम भी तो ठके वे होगे ना नहीं, आज मैंने कोई भी काम नहीं किया चलो, बहाँ पहुँशने तक तुम एक जबकी ले लो नहीं, जरूरत नहीं आज आओ सुनो, डीजल, कल जब तुम नहाते हुए ट्रेन वाश में फस गए थे तब तुम ठीक तो थे ना नहाते हुए ओ, ये क्या हो रहा है मशीन बंद नहीं हुई, चलती ही रही इतना जाग बनने के वज़े से मैं बाहर नहीं आ सका तो मैं टीयो के आने तक नहाता ही रहा इतनी देर नहाया, इसलिए मैं अब तक चमक रहा हुँ तो ये हुआ था हम पहुच गए, यही वो जगए है अजीब बात है, इतना सन्नाटा क्यों है यहाँ हाँ, कहे तो सही रहे हो स्टेशन मास्टर से पूछते है माव किजेगा, वो फेस्टिवल कब शुरू होने वाला है फेस्टिवल? यहाँ कोई फेस्टिवल नहीं है तो क्या आपको पता है कि वो स्टेशन फेस्टिवल कहाँ पर हो रहा है सॉरी, मुझे इसका नहीं पता बर्नी, मुझे माफ करना, मैंने फिर से गलती कर दी कोई बात नहीं डीजल, फेस्टिवल इतना भी जरूरी नहीं है कह भी दो, सच-सच बोलो ना मैं जानता हूँ तो मुझसे नाराज हो नाराज? कैसी बात कर रहे हो दोस्त? मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ लेकिन तुम कल से मुझसे ज्यादा बात ही नहीं कर रहे हो ओ, वो इसलिए क्योंकि डीजल, मैंना कल जब तुम नहाते हुए ट्रेन वाश में फस गए थे न, वो सब मेरी वज़े से हुआ था क्या बात कर रहे हो तुम? मुझे पता था ट्रेन वाश खराब हो रहा है, लेकिन मैं घूमना चाहता था इसलिए मैंने मिस्टर हर्ब को कुछ नहीं बताया माफी चाहता हो डीजल सच में इसलिए तुम परिशान थे मैं तुम्हारी वज़े से तो बिल्कुल नहीं भसा था क्या? वो कल देर से जागा था तो इसलिए जल्दबाजी में था मैं तेर हो गई जल्दे करो मुझे वो अलग पलाई यह खराब है? अरे छोड़ो क्या फर्क पड़ता है? सिर्फ लाइट्स खराब होंगी लाइट्स बता रही थी कि वो खराब है लेकिन मैं फिर भी अंदर गया, इसलिए फस गया क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है अगर मैंने तुम्हें खराबी के बारे में बता दिया होता हाँ शायद तुम बिल्कुल सही कह रहे हो पर हम फेस्टिवल नहीं देख पाए कम से कम हमने कोशिश तो की ना वो देखो उपर आतिश बाजी शायद उसी जगा फेस्टिवल हो रहा होगा चलना चाते हो? हाँ बिल्कुल तो चलो फिर अपने बीच की गलत फिहमिया मिटाने के बाद बर्णी और डीजल मज़े करने के लिए फेस्टिवल जा रहे है डीजल की पुरानी मालगाड़ी सुभा हो चुकी है और डीजल काम पर जाने की तयारी कर रहा है हाई लोको हेलो गुड मॉर्निंग तुम भी काम पर जाने की तयारी कर रहे हो हाँ क्या बात है बहुत ही खुश नजर आ रहे हो तुम मैं हूँ असल में लोको मैं तुम्हारी माल भोगियां ले आया वाँ नई चमकती माल भोगी अच्छी लगी ना ओ हाँ इसलिए तुम इतने खुश हो तुम कहां से मिली तुम ही ये माल भोगी असल में मेरे पास जो पहले भोगियां थी वो तूट रही थी तो मुझे नई वाली मिल गई मिस्टर हर्ब ने दिलवाई ये मुझे ये अब मैं काम पर निकलता हूं यह भाई फिर मिलेंगे रीजल बोलो आज के लिए तुम्हारी माल भोगियां तैयार है शुक्रिया सेटर हाँ मेरी कितनी पुरानी है तुम्हारा दिन अच्छा बीते डीजल ठीक है लोको कितना किस्मत वाला है मुझे भी नई माल भोगी की जरूरत है हाई मिस्टर हर्ब ओ डीजल ठीक समय पर पहुँच गए मिस्टर हर्ब आपको नहीं लगता कि मेरी माल भोगी टूट फूट गई है टूट फूट लोको को नई माल भोगियां मिल गई है अब मुझे भी चाहिए सर डीजल पिछली बार तुम्हारी भोगियों की जांच करने पर हमें उनमें कोई कमी नहीं लगी कि मुझे नहीं लगता फिल्हाल उन्हें बदलने की जरूरत है नहीं जरूरत तो है आप ज़र ध्यास से देखेए ना हम Garage देखता हूँ इन्हें बदलने के बजाए इन्हें सफाई की जरूरत है नई बोगियां लेने के बजाए तुम्हें इनी का अच्छे से ध्यान दखना चाहिए कितनी बार मैंने तुमसे कहा कि इने साफ रखो सोने जाने से पहले तुम्हें इने धोना चाहिए लेकिन तुम भूर जाते हो नई माल बोग्यों के लिए कहा तो इतना सारा भाशन सुना दिया उस रात नई माल बोग्यों के बारे में सोचकर डीजल को नीद ही नहीं आई मुझे भी नई माल बोग्यां चाहिए कोई ना कोई तरीका तो होगा ही असल में मेरे पास जो पहले बोगियां थी वो टूट रही थी तो मुझे नई वाली मिल गई मिस्टर हर्व ने दिलवाई ये मुझे ये अगर मेरी माल बोगी टूट जाए तो मुझे नई मिल जाएगी डीजल मैंने देखा तुम्हेरी बोगियां खराब हो गई है अगले दिन डीजल अपनी माल बोगियों को लेकर निकल पड़ा ठीक है अब मैं प्लान शुरू करता हूँ मोला गया तेस्ट को बस थोड़ी दिर और अब छूँपा हो हो गया इस तरह से इन्हें तोड़ना असान नहीं होगा अगर मैं कहूं कि मेरी माल बोगी खो गई तो कोई बात नहीं डीजल मेरे पास बहुत बढ़िया माल बोगी है जो तुम्हारे साथ बहुत अच्छी लगेंगी वाह बढ़ी आइडिया है है एक तीडिपो खड़ा है ओ डीजल है हलो कैसे हो तुम पेडिया ओ तुम जरूर डीजल होगे मैंने तुम्हे बहुत याद किया डीजल ओ एक दूसरे कौ कैसे जानते हो हौ बहुत समय पहले डीजल ने मेरी मदद की थी डीजल ने? हाँ, मेरी मम्मी और मैं ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन गए थे क्या हुआ, रो क्यों रहे हो? मेरी मम्मी खो गए चिंता मत करो, मैं तुम्हारी मम्मी को ढूंद दूँगा आप ढूंदोगे? हाँ, आओ बैठ जाओ ठीक है, तब मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया डीजल अरे कोई नहीं वाँ, सुनकर अच्छा लगा डीजल अरे हाँ, डीजल, मैंने तुम्हारी बोगी पर जो स्टिकर लगाया था, वो अब भी है स्टिकर? ओ, क्या ये है? अरे वाँ बहुत प्यारा है तुम्हें अब तक लगाया है क्योंकि ये तुम्हारी तरफ से एक तुफ़ा था ओ, दोस्ती का स्टिकर, किस्मत वाले हो तो तुम्हें जलन हो रही है, ये स्टिकर बहुत प्यारा है और मेरे पास है मैं अब चलता हूँ, मैं तुम्हें जल्दी मिलूंगा डीजल आओ चले बाई, फिर मिलेंगे हमें भी चलना चाहिए ठीक है मुझे अभी याद आया, एक बार तुमने भी मुझे बचाया था वो निशान, क्या भी तुम पर है निशान? कौन सा निशान? मैं देखता हूँ यह रहा, मिल गया मुझे क्या मिल गया तुम्हे? जिस जगे तुम पर चटान गिरी थी वो निशान लालालालाला ओ? यहां से तुम ठीक पहो टीटीपर उस दिन तुम मुझे नहीं बचाते तो मुझे कुछ भी हो सकता था अरे हां, याद आया शायद मैंने तुम्हारी जान बचाई थी टीटीपर तुमने नहीं डीजिल, तुम्हारी मालगाडी ने बचाई थी शुक्रिया मालगाडी यह क्या कह रहे हो, यह तो कोई बात नहीं हुई मजाग कर रहा हूँ जो तुमने किया वो कभी नहीं भूल सकता भूलना चाहिए भी नहीं टीटीपो, टीटीपो टीटीपो से अलग होने के बाद डीजल सामान लेने के लिए बंदरगाह आया और क्या हाल है डीजल मैं बढ़िया हूँ क्रेनी क्या हुआ, उदास क्यूं हो क्रेनी, मेरी माल बोग्यां पुरानी हो गई है न देखता हूँ, वो निशान क्या चीज वाँ, देखो वो निशान अब भी है मुझ पर निशान है हाँ, जब तुमने काम करना शुरू किया था तब लगे थे ये निशान याद है तो मैं, ये निशान पहली बार काम करते हुए लगे थे हाँ, बेलकुल सही रख रहा हूँ, रख रहा हूँ रख दिया और ये और रख रहा हूँ वाँ, नहीं हिलोबत अरे नहीं, मेरी माल भोगी जब तक मैं सामान न रख दू, तुम्हें नहीं चलना चाहिए माफी चाहता हूँ मैं तब के मुकाबले, तुम अब बहुत ही अच्छा काम करते हो डीजल पर मेरी बहुत कम तारीफ की तुमने तो काम के बाद, डीजल अपनी माल भोगियां छोड़ने के लिए एक सुमसान जगह पर आये ये जगह बिल्कुल ठीक रहेगी अब तुमसे फिर नहीं मिलूँगा पुराने दोस्तो अपनी माल भोगियां छोड़ने के बाद, डीजल कुछ उदास सा होगा हुआ है तुम्हार शुक्रिया डीजल, तुम्हारे लिए कोई बात नहीं प्यारे दोस्त धीजल तुम ठीक हो ना हा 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 मैं बीलुकल ठीक हूं मैं बिलकुल नहीं जैसा हूं बहुत बहुत शुक्रिया डीजल चिंता मत करो, जल्दी सब सीख जाओगे तुम, शुक्रिया, ठीक है, मैं अपने कीमती माल बोगियों को नहीं छोड़ सकता, इनसे मेरी यादे जुड़ी है, ओ, लोको, डीजल, तुम यहाँ? तुम उदास लग रहे हो, हाँ, काम करते हुए, मेरी बोगियों में स्क्राच पड़ गया, ओ, अरे, कोई बात नहीं, इतना ज्यादा परिशान मतो, लोको, क्योंकि ये सभी निशान बाद में तुम्हारे लिए यादे बन जाएंगे, विश्वास करो मेरा, कुछ गड़बड है, ओ, डीजल, तुम्हारे एक बोगी तूट गई है, क्या, तूट गई, तूट गई, तुम्हें अभी टीयों के पास जाना चाहिए, डीजल और लोको, डीजल की माल बोगी ठीक करवाने के लिए टेयों के पास गई, शायद मैंने पहले इन्हें तोड़ने की कोशिश की थी, डीजल, मैंने अच्छी तरह से जांच की है, तुम्हारी माल बोगियां ठीक हो जाएंगी, सच कह रहे हो, यह तो अच्छी बात है, लेकिन तुम्हारी बोगियां बहुत पुरानी हो गई है, तुम चाहो तो मैं इन्हें बदल दू, नहीं ऐसा मत करना, मैं इन्हें कभी भ नहीं बदलवाऊंगा, डीजल, सुबह तो तुम कह रहे थे, तुम्हें नहीं बोगियां चाहिए, ना, अभी नहीं चाहिए मुझे, मेरे लिए, मेरी पुरानी माल बोगी दुनिया में सब से अच्छी है, हाँ, डीजल, मैंने सब ठीक कर दिया है, इन्हें छोड़ कर दे मैं जानता था, मेरी पुरानी माल बोगी मेरे लिए सब से अच्छी है, अपनी माल बोगियां ठीक करवाने के बाद, डीजल फिर से पठली पर दोड़ रहा है, मज़े करो डीजल